हेलो दोस्तों कैसे आप लो मेरा नाम विशाल सिंग है आप सभी का हमारे चैनल study for judicial services में स्वागत है ठीक है आज जो है एक्चुली मैं टी-पी ए transfer of properties हमने पहले ही अपने चैनल में पढ़ा दिया था ठीक है लेकिन लोगों की इसको compile कर दीजिए ठीक है कि विशाल भाई उसको compile कर दीजिए तो compile में भी कुछ बहुत फायदा होता है न एक बार में आदमी continuously ज्यादा ज्यादा देख लेता है ठीक है जैसे 8 गंटे का यह लगों अब लेक्षार को compile कर दिया है जो मैं और लेडी पहले ही record कर चुका था कर यकीन मानिए उसमें पिक्चर क्वालिटी में दिक्कत हो सकती है साउंड में भी दिक्कत हो सकती है लेकिन यकीन मानिए content बहुत अच्छा है उसका ठीक है यह मैंने यह बाकी लोगों जिन्हों ने साल दो साल में वो वीडियो देखी थी, सबसे पहले मैंने TPA ही अपने चैनल पर रिकॉर्ड किया था, तो उसमें आपको मज़ा आ जाएगा, अगर आपने देखा है तो अच्छी बात है, तो उसको रिवाइस कर दीजेगा, अगर न जाके चेक करिए, नहीं तो कोई भी सब्जेक्ट है, अगर आपको डाउट है कि मैंने पढ़ाये की नहीं पढ़ाया है, तो YouTube के सर्च इंजन में, YouTube में सर्च इंजन में वो सब्जेक्ट का नाम और चैनल का नाम एकसाथ सर्च कर आएगा, ठीक है, जैसे मान लो यह देखन कोई भी सब्जेक्ट ठीक है या तो फिर या बाई विसाल सिंग कर दें तो भी मिल जाएगा ठीक है चलिए तो सी आर्पीसी है सी पीसी है और और कौन सा है टॉर्ट भी पड़ा हुआ है सी आर्पीसी सी पीसी टॉट एविडेंस नौ गंटे का दस गंटे का है आई पीसी नौ दस गंटे की पूरी एक वीडियो पड़ी हुई है ठीक है लिमिटेशन सारे ये सारे सब्जेक्ट हमाये चैनल पर अल्लेडी पड़े हुए है ठीक है और कोई रह गया और भी है देख ठीक है इतने सारे पड़े हुए हैं टी पीए मैं यह कंपाली लिस्ट में भी है कंपाईल कर दे रहा हुँ ठीक है तो पूरी देखिए आरहम से और देखने कजरों बताएगा कैसा लगा ठीक है देखते देखते लीग कमेंट कर दीजेगा और दोस्तों साथ शेयर भी किया करेंगे जब तक मेरा भी मन नहीं होता है कि कुछ मैं भी देखूंके ग्रोथ हो रही है तब कुछ काम कर पाऊँगा तो आप सेयल करेंगे तो फिर मैं और भी सब्जग जालता रहूंगा थीक है थैंक यू तो टीपीए स्टार्ट करते हैं जैसे कि हम लोग कोई वियक्त स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले क्या देखते हैं उसकी इंफोस्मेंट डेड़ वो फोस्में कवायदा सारे एक्ट का आपको यह तो मालब होना ही चाहिए एक जुलाई 1882 में ठीक है और इसमें क्या देखना है जब यह एक्टी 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 तुम्हां बना दाना तो उस समय जिसने इनको साइन किया था वाइस रॉय ऑफ इंडिया वो कौन थे वो थे लौड रिपन ठीक है यह जिपेंस भी लिख देखना है लौड रिपेंस ठीक है इन और एक कब इसको आई सेंट दी थी 17 परवरी 1882 को एक इसनी बात हो गई इंफोस्मेंट डेट जिलाई 1882 इसने साइन किया इसको लौड जिपेंस आपने साइन किया था उस समय यह बॉइस रॉय ऑफ इंडिया थे कब साइन किया था 17 परवरी 1882 को इसके इलावा क्या याद रखने वाली चीज़ है इसमें इसमें दो चीज़ें और याद रखना है कि यह एंट्री 6 और कंकरेंट लिस्ट लिस्ट जानते हैं आप लोग गिल्कुल जानते होंगे आप लोग सब लोग कमेंट करके मुझे यह बताईए कि लिस्ट कौन से सिडूर में दी हुई है और एंट्री 18 और इस पेट्री चलिए क्या आई है कि मलग क्रांसफर और प्रॉपर्टी एक किसका सब्जेक्ट है यह एंट्री 6 कंकर्ड लिस्ट और एंट्री 18 और इस्टेट लिस्ट में आता है ठीक है यह इतनी बाते हैं आपने पहले जानने एक जुलाई 1882 को इंपोस्मेंट डेट है लॉड जिपन उसमें वाइस लॉय कौन से चीडूल में दी हुई है कॉंस्ट्विशन और इंडिया के में ठीक इतनी वास्वाज में आगई चलिए अब हम लोग यह देखते हैं कि ट्रांसफर और प्रॉपर्टी मेरा आप से कॉस्चन है आप लांप ग्रांप और प्रॉपर्टी कितने तरीके जो सकता है ठीक है बाइट है किसी एक आप्मी से दूसरे आपके जा सकती है यह दो तरीके से पहले इसको भॉपार्ठ मेरा करते हैं क्या क्या या तो by act of parties होगा by act of parties मतलब parties आपस में करें एक आदमी दूसरे आपनी को बेच रहा है या by effect of law या law का effect जब होगा या operation of law फीज़ यह दो तरीके सोचता है या चलिए पहरे effect of law दिखते है effect of law क्या है इसके example देखे for example in the case of land acquisition act land acquisition act succession act succession act और क्या क्या है UP ZALR UP जमचारी evolution act ZALR evolution land reform act यूपी जड़े अलार एक ये एक्जाम्पिल है भाई effect of law की transfer of property by effect of law कैसे होती है land acquisition act Indian succession act succession act क्या कहता है section act में क्या होता है अगर एक आदमी है तो अगर वो डैट होती है उसकी तो अपने आप हर को जानता है कि उसकी प्रॉपर्टी उसके बेटों को मिल जाएगी ठीक है उसके संस के पास जाएगी तो कैसे कैसे ही पहुंच जाती है यहीं है effect of law है भाई वो अपने आप आप प्रॉपर्टी जो है ट्रांफर हो जाएगी यूपी जड़े लिया यह सब एक्जाम्पिल है effect of law कि transfer of property by effect of law कैसे होता है ठीक समझ में आइतनी बाद चलिए तो आगे बढ़ते हैं एक्ट ओफ पार्टी कैसे होता है एक्ट ओफ पार्टी वी दो तरीके से हैं फस्ट वर्ण कि भाई कि टेस्टामेंट्री अब यह क्या होता है अभी देखते हैं और नॉन टेस्टामेंट्री कि यह क्या होता है टेस्टामेंट्री वाई एक्ट ओफ पार्टी दो तरीके से होगा या तो वह टेस्टामेंट्री होगा या नॉन टेस्टामेंट्री होगा टेस्टामेंट्री क्या होता है भाई तेस्टामेंट्री का एक्ञाम्टला है मतलब यह जिसे दिन कहते हैं वसी पीजों अब है यह एकजामपिल वाध है डेस्ट्राव disciplines स्कॉस cervical ऑफ में टेस्टामेंटरी डिStar केंखनें फिरन टेस्टामेंटरी करें होता है प conservatives में जिन लीग पशंड आगर कोई एक दूसरे आदमी को अगर एक आदमी दूसरे आदमी को सेल के थुरू एक्सचेंज के थुरू क्या है सेल हो एक्सचेंज हो मॉटगे जो कि यह सब्सक्राइब और बहुत साइब सकता कि यह था यह यह नॉन टेस्टामेंटरी होते हैं अब ट्रांसफर और प्रॉपर्टी एक जो वह एक्टीन एक्टी टू तो क्या वह इंसारी चीजिएंगों पे अपलाई होता है बताएए नहीं वह सिर्फ नॉन टेस्टामेंट कि आप्लाई होता है थीकत ट्रांसफर और प्रॉपर्टी बहुत तरीके से होते हैं अफ्ट आफ में अफ्ट ऑफ लोगय में सक्सेशन एक्ट यूपी जडिय एला रहा एक लैंड एक्विशन एक्जांपिल ऑफ एक्ट आफ ऑफ लो एक्ट आफ पार्टी में प्याता है और नोन टेस्टामेंट्री क्या होते हैं वो उस चाइप के ट्रांसफर जो आदि के मलने के बाद में आते हैं for example in the गौन से होते हैं नौन टेस्टामेंट्री होते हैं जो एक लिविंग पर्शन दुसे लिविंग क्यों क् titre आ replaced होता है क्योंकि यह सख्सेशन एक से डीं होगा लेकि नौन टेस्टामेंटरी जो है वह टिप्टी सटील होगा सेक्ष्यन थी का बहुत IMPORTANT Section 3 में क्या दिया हुए definition बहुत IMPORTANT object 3 का question है क्या है इस से according to section 3 इंस्टुमेंड Mmm कि नौन टेस्टा मेंटरी इंस्टुमेंट बहुत बार बहुत बार पूंचा गया है ठीक है आप जब अब्जेक्टिव टाइम लगाएंगे तो खूब यह पुश्चन देखेंगे जो सेक्शन 3 में डेफिनीशन दी हुई है उसी में इस्टुमेंट की डेफिनीशन दी गई भी है उसमें क्या बोला गया है कि इस्टुमेंट अंडर प्रांस्पर आपरेटी एक इस्टुमेंट नीस नॉन टेस्टामेंटरी इस्टुमेंट यहां तक बात इलियर हुई चेलिए आब आंगे बर्दक यह सबनोट कर लिए अब लोग है आव आगे देखते हैं क्या है इसमें ते तीन-चार कॉस्चन बनेंगे ठीक है और इस टाइप के कॉस्चन है जो खूब पूचह जाते हैं कि पीए में में मालूम होता है कि इस सब्सक्राइब यह टॉपिक से में के कुश्चन आएंगे ठीक है पिरी में थोड़ा मैनत करनी पड़ती है लेकिन आसानी से हो भी जाता है घबाने वाली कोई बात नहीं है चलिए अब हम देख रहे हैं इसमें कि ओवर्व्यू ऑप दिय है वही अपना पुराना फंडा ठीक सारे एक्ट हम लोग ऐसे ही देखते हैं कैसे देखते हैं अब ओवर्व्यू क्या है कि इस एक्ट का ओवर्व्यू क्या है इंपोस्मेंट डेट आपने देख ली तीक उसके बाद में यह एंट्री लिस्ट में कहां दिया हुए यह भी लिए किस टाइब के ट्रांफर में अपलाई होगा यह भी देख लिए अब इसमें है क्या क्या यह देखते हैं ओवर्व्यू जब हम देखेंगे तो हम देखेंगे ट्रांफर और प्रॉपर्टी है 137 सेक्शन जो की एट फाल एट चैफ्टश एट चैफ्टर में डिवाइड US ओओ आप इसमें क्या करना है में अब आमें देखना आए उन चैप्टर में क्या है डुम्ट 3, 4, 5, 6, 7, 8, पहरा तो टीर में भी है, टीक, दूसरा क्या है, चैप्टर 2, चैप्टर 2 है, प्रांस्पर ओफ प्रॉपर्टी, बाइ एक्ट ओप पार्टी, यह हम लोग गिटेल में आंके वाले लक्चरस में पढ़ेंगे, अभी हम लोग इसका ओवर्वीू देख रहे हैं कि क्या क्या इसमें दिया हुआ है, ठीक है, तीन में क्या है, सेल है, चार में क्या है, मौट ग एक्षचेंज में, साथ में गिफ्ट है, आठ में इसमें है। कि इतने चेप्टर में यह डिवाइड़ है कि यह चेप्टर वन टू थी चेप्टर फाइव चेप्टर शिक्स चेप्टर सैवें और यह चेप्टर एट पिक चलिए अब क्या है वाई यह जो दिया हुआ है से लेके फोल तक इसकी बात की गई है यह आपको याद करने पड़ेंगे किस चेप्टर आठ ही तो है आसानी से याद हो जाएंगे ठीक है अब इसमें क्या है चेप्टर टू जो है वह सबसे बड़ा है इसको उन्होंने दो पार्ट में बात रखता है कैसे भाई पहला उन्होंने क्या रखा है कि मूवेवल और इम्मूवेवल दोनों ही टाइप की प्रॉपर्टी में यह सेक्शन्स एप्लाई होंगे यह दिया हुआ है सेक्शन 5 से और 37 तक इसका जो पार्ट इसको ए में बाटा गया है इसको बी में बाटा गया है यह केवल इम्मूवेवल प्रॉपर्टी में अप्लाई होगा इसमें कहां से सेक्शन 38 से 53 ए तक दिया हुआ है क्या है चैक्टर टू में दिया हुआ है ट्रांसफर बाइक्ट ओफ पार्टी ठीक ट्रांसफर और प्रॉपर्टी बाइक्ट ओफ पार्टी तो उसको जो है इन्हों ने कि दो पार्ट में बाठ रखा है पहले पार्ट में उन्होंने क्या कहा है कि यह जो सेक्शन होंगे सेक्षन 5 से लेकर 37 तक वह दोनों टाइक प्रॉपर्टी में अप्लाई होंगे चाहिए वह मुवेबल ओ लेकिन जो पार्ट वी में दिया हो जो बीप जो बाटा गया है उ तक इसमें दिया हुआ है अब मॉड गेज में इन्होंने चलिए मॉड गेज कहां से कहां तक है तक है लेकिन इसमें चार्ज भी है चार्ज कहां पर दिया हुआ है मॉड गेज में ही उन्होंने चार्ज भी दिया हुआ है ठीक है चार्ज कहां है अन्ड़ से बंदेट पोर तक फिक लीज सेक्शन वन अन्ड़ फाइ बंदेट पोर पर खतम हुआ 117 एक्सचेंज 118 से 121 एक्सचेंज 118 से 121 एक्सचेंज 122 से 129 और एक्सचेंबल क्लेम 136 अब क्या इसमें यही देखने वाली बात थी इसी यह मैंने लिफा गया वाइसाब पहली बात तो यह कोशन आ जाता है कि बताइए एक्सचेंज जो है transfer of प्रॉपर्टी एक्सचेंज कहां पर दिया हुआ है transfer of property एक में एक्षेंग चैप्टर 6 में सेक्षन 118 से 121 तक गिया हुआ है कि ट्रांस्फर और प्रॉपर्टी एक जो है 70% केसिस इसका जो एक जितना बड़ा है ना 70% पार्ट उसका इम्मोवल प्रॉपर्टी में अप्लाई होता है और 30% प्रॉपर्टी में अप्लाई होता है तो चैप्टर 3,4 और 5 यह तीनों ही यह तीनों ही चैप्टर 3,4 और 5 तिक चैप्टर 3,4 और 5 यह तीनों चैप्टर मतलब सेल, मॉट्गेज और लीज यह तीनों सिर्फ इम्मोवल प्रॉपर्टी में अप्लाई होंगे तिक इम्मोवल प्रॉपर्टी में अप्लाई होंगे फ चेप्टर 3, 4 और 5 यह more property में अप्लाई होंगे एक्सचेंज और gift जो चेप्टर 6 और 7 में दिये हुआ है यह बोथ movable हो या immovable हो दोनों पर अप्लाई होंगे ठीक और actionable claim सिर्फ movable में अप्लाई होगा ठीक है चलिए फिल से देखते हैं इसको अभी तक क्या देखा हम लोग ने हम लोग transfer of property एक का overview कर रहे हैं overview में हमें पता चला इतमे 37 sections हैं जो की 8 chapters में divided हैं तो हम लोग ने 8 chapters लिख लिए हैं ठीक है उसमें लिखते हैं हम लोगों क्या क्या जाना कि पहला प्रीमिरी है जिसमें section 1 से 4 तक है दूसरा transfer of property by act of parties है कि act of parties से transfer कैसे होगा उसको दो पार्ट में पाटा गया ए और बी में पहला ए जो पार्ट है वो दोनों type की property पे apply होता है चाहे movable हो चाहे immovable हो जो की section 5 से लेकर 37 तक दिया हुआ है बी जो पार्ट है वो immovable property पे ही cable apply होता है जो की section 38 से 53 A तक दिया हुआ है थी chapter 3 में sale है जो की 47 से 57 तक है chapter 4 में mortgage है mortgage के अंदर ही चार्ज भी दिया हुआ है mortgage कहां तक चलता है 58 से 104 कहने का मतलब है इस पर हम लोग 99 तक भी ले सकते हम लोग 58 से 99 और 100 से 104 तक चार्ज दिया हुआ है ठीक लेकिन वह chapter 4 में ही दिया हुआ है चलिए यहां तक क्लियर हुआ chapter 5 में lease है lease 105 से 117 तक दी हुई है chapter 6 में exchange है जो 118 से 121 तक और यह सब देग लिए ठीक है 122 से 129 गिफ्ट है actionable claim 130 से 137 या रखने वाली बात क्या है केस में इन तीनों की चीजों में सिर्फ यह इमोवल प्रॉपर्टी बात करता है मुवल प्रॉपर्टी की सेल करनी है तो टीपीए में नहीं होगी कहां होगी वो सेल्स ऑफ गुर्स में जाईए आप ठीक है तो चैप्टर 3,4 और 5 इसमें केवल इमोवल प्रॉपर्टी की बात करता है एक्सचेंज और गिस्ट के केस में करना हो यह दोनों में दोनों प्रॉपर्टी आ जाती है बहुत ठीक एक्स नेवल क्लेम में सिर्फ मुवल प्रॉपर्टी आएगी चलिए इतना जाने आप लोग आप ऐसा करिए आप अपना अपना बेरेक निकालिए ठीक ब क्यूंकि के कॉस्टन जिसमें काफी आते हैं यूपी यूडिसरी ओ चाहें आपका व्याज जूडिसरी हो जाहें आपका तो लोग यह लिखेंगे कि कौन सी डॉक्ट्राइन के नाम से जाना जाता है तो सबसे पहले आप नोट करिए सेक्शन ट्वंटी सिक्स क्या है कशन फॉल्फिलमेंट औप कट्रेशन campe किछ फॉल्फिल्मेंट ऑफ कंडिशन के इस रूथ जिसको बोलते हैं डॉक्त्राइन ऑफ साइप्रस करें सब लोगत शयक्राइब रॉफिल्मेंट औवक डालिवर्ण और साइप्राइन को हम लोग आध्विन का था हैं गेर कि डॉक्त्राइन और दिस्पोजीशन इसको आप लिए डॉक्त्राइन और एक्सेलेरशन अगर प्री में कोश्चन आता है कि डॉक्त्राइन और एक्सेलेरशन कौन से सेक्षन को कहते हैं तो उसमें 25, 26, 28, 28 दिया हुआ है तो आप सेक्षन 27 टिक मार के आएगा ठीक है 28 लिए 28 को क्या कहते हैं 28 को हम लोग कहते हैं डॉक्त्राइन और कंडिशनल लिमिटेशन 28 को डॉक्त्राइन और कंडिशनल लिमिटेशन चलिए सेक्षन 36 को हम लोग बोलते हैं Doctrine of Apportionment वह उसकी है और सेक्षन 37 को सेक्षन 37 को हम लोग बोलते हैं Doctrine of Substitute Security अपने बेरएक में नोट करते चलिए कि इंडेक्स में ही जहां पर कंटेंट दिया हुआ है कि सेक्शन 37 क्या लिखा आपने डॉक्ट्राइन ऑफ सब्ट्यूटिट सिक्यॉर्टी सेक्शन 41 क्या करते हैं डॉक्ट्राइन ऑफ लिखेंगे लेकिन अभी आप लिख लीजिए ठीक है कि कभी भी आप ब्यारक खोले तो आप यह सब चीज़ें पहले ही देख लें यह लास्ट टाइम बली चीज़ें होती हैं ठीक है सेक्शन 41 को के लिखा है आपने है क्या ओडिंग आउट सेक्शन 43 क्या राख के लिख लिखाबवर के लाउट सेक्शन 43 डोक्ट्राइन ओफ रीडिंग देगरांडotal होंने Section 48 Doctrine of Priority, इसकी heading भी है Priority of Right created by Transfer इसको बोलते है, Doctrine of Priority, Section 52 Doctrine of Lispendency, बहुत पूछा जाता है बहुत पूछे जाते हैं ठीक है इसको detail में पढ़ाएंगे हम लोग, अभी लिग लिग लिजे 52 में Doctrine of Lispendency, इसमें आप एकेंग भी डाल लिजे कि वह सिच्सा न बहुत कूछा जाता है पिरि में व्यामे सेवाइन 52 सेक्ट फिटी डू का रम डाविश की सह्थ अगश्ट्रकरल मशनग स्पेंडकर इंफ्गराईस ए Κशल सेबी करिए रोकटराइन अफ इंकंबरैंस Section 57, Doctrine of Incumbrance चलिए, अब कौन सा रह गया, Section 61 पर आजाईए Section 61, Doctrine of Consolidation Note करते चलिए, Section 61, Doctrine of Consolidation और कौन सा रह गया, अब चलिए, Section 71 Doctrine of Substitute Security Section 71, Doctrine of Substitute Security Section 81, Doctrine of Massling on Mortgage यह बहुत पूछा जाता है, ठीकर Section 81, Doctrine of Massling on Mortgage Section 82, Doctrine of Contribution Section 82, Doctrine of Contribution 91 पर आजाईए, Redeem, 91 पर लिखे, Redeem of Foreclosed Down रवाने वाली बात नहीं है, यह सब डीटेल में पढ़ेंगे अभी सिर्फ आप लिख लिजिए, क्योंकि यह लास्ट टाइम बाली चीज़े होती है, लास्ट टाइम लिखवा नहीं पाते हैं, भूल जाते हैं, तो इसको पहले ही लिख लिजिए, कि कभी भी आप बेरेक खोलें तो इन पर नजर पड़ें और जब तक आपका पूरा टीपीए खतम हो, तब तक आपको यह सब आसानी से याद हो लिख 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 लोग यह तीनों ही इंपॉर्टेंट है, 91, 92, 93, काफी कोशल पूछे जाते हैं, तीक है, उसके बाद में सेक्शन 126, 126, 127, 128 बाहर पूछे जाते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट 126 में आप लिख लिए, इसको हम कंडिशनल गिफ्ट बोलते हैं, ठीक है, तो नेस्ट लेक्शर में हम लोग क्रिम ली देखना स्टार्ट करेंगे, ठीक है, जसमें सेक्शन 3 में डेपिनिसन क्लाउज ह है टाइम भी उसमें थोड़ा लग जाएगा एक दू लग जाएंगे चलिए ठेंक्यों कि है अलो दोस्तों ऐसे आप लोग जलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं आज हमाई टीपी पी दूसरा लेक्षर है ठीक है अगर आपनों में फॉस्ट लेक्षर ना देखा हो तो देग ल लाइब होता है ठीक है इस चैटर टू है उसमें दिया हुआ है कि मोवल इंपर परपर्टी कर दूस्ट दिये हुए हैं हमने सब लोग जाना था ठीक है आप देख लिए उसको चलिए तो आज हम लोग से स्टार्ट करने वाले हैं कि हुआ है सेख्षर वन क्या रहता है इसका सौर्ट टाइटल कमिस्मेंट ऐसे ठीक तो सौर्ट टाइटल क्या है इसको हम ट्रांस्ट परपर्टी एक कहेंगे 1882 ठीक क्या है कमिस्मेंट डेट हम लोग ने इंडिक्टी पार्ट में देख गा था फर्स आप जुलाइट एक इस एक्सेंट बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें दिये हुए उसको सब भूल जाई है जो लिखा है वह पार्ट भी स्टेट्स जब हुआ करते थे जब सब्सक्राइब और जो ऐसे लिए उसको कभ रिपील करके बताईए तो इसमें आप लिए इस एक एक स्टेंट में आप यह लिए एक लिए एक इस एक और विए एक एक सब्सक्राइब पंजाब नहीं होता है और डॉक्मेंट एपलाइए नहीं होता है वैसे तो कोड मापक को पंजाब में जब प्रॉपर्टी का कोई को इस देखते और तो टीपीं अप्लाइए करते हैं ऑन लिए प्रॉटिक्न रौवन पर जीक है तो इसन में इसन सिर्फ पितना लिए इस दो इसमें भी आपको कुछ नहीं देखना है कुछ भी काम का नहीं है आपके लिए क्योंकि ऐसे तो हम लोग अगर एक एक लाइन से पढ़ेंगे फिर कैसे लिवा सब्सक्राइगा आपको हम लोग को देना है कि कौन सी चीज इसमें आप जैसे की टांफर वान परसन और यह सब चीज़ें तो हम लोग देखेंगे तो डीटेल में पढ़ी जाएंगी चलिए सेक्शन टू में आप लास्ट में आईए सेक्शन टू सिर्फ इतना आपको याद रखना है कि चैप्शन टू यह कहता है कि चैप्टर सेकिंड मुस्लिम लाप पे मौंडन लाप अपलाई नहीं महता हूं चैक्टर सेक्ड जो की सेक्शन फाइट से लिएकी 53A तक है कि नहीं होता है इतनी बस काम की बात है स्व长 मैं प्रिब्र इंटरपरेशन क्लाउज में इंटरपरेशन क्लाउज में है इंस्ट्रूमें की दिए एक जिस्टर्ड की दीए एकनेबल क्लेम की दी दी वी और यह सब हैं नहीं तो उसमें आपको दिया थी है तो उसमें आपको मालूम होना चाहिए कहां तो ऐसे भी याद होना चाहिए आपको तो इंस्टुमेंट हम लोग ने पहले बात की तिन टोटकरी पार्ट में इंस्टुमेंट में इंस्टुमेंट में और कुछ देखने को है नहीं बस आप ध्यान रखेंगे बहुत पूछा जाता है फिरी में यह तो मतलब यह समझेगी बहुत चल आगर 10 कोश्चन आते हैं तो तो इसके डिए चैनल डोग इसमें आपके लिए अप सात में इनवर्ट श्राइब यह तो इस सफिरेंगे डिखता है आपके लिए आप साथ में नोर्स बनाते चलें तो इमोल प्रोपर्टी अटेस्टिड और एक्स लेवल क्लेम और नोटिस यह चीजे अम लोग डीटेल में पढ़ेंगे इसमें इंस्टुमेंट अभी मैंने आपको बताई दिए इंस्टुमेंट में कोई काम की जिर नहीं से वितना याद यह एकि इंस्टुमेंट का मतलब है कि वो चाहिए कहां अब अभी हम लोग में उहिए प्रॉपर्टी में इसक्स़ेंगों कि निगेटिब और यह क्य horse इस पैसे उन्हों उन्हें इह नहीं बताया गिए कि मोई ने है सिर्फ यह बताया है कि इंब१ोल प्रोपर्टी क्या नहीं है इसमें इंध। हमगी स्टेंडिं टिंबर ग्रोइंघ और ग्रास यह पेडिन धू और मुझाओ कि पर बंद गता है कि नहीं है लेकिन यह तो नहीं बताया कि प्रोपर्टी क्या है तो इसकी वजा से हम लोग को क्या करना पड़ा अब यह कंप्लीट तो डेप्टीशन नहीं है तो भाई अब इससे काम चलने रहा तो पुछ ना कुछ तो हम लोगों को कही नहीं देखना पड़ेगा को हम लोगों ने जन्रल क्लाउज के देखा हम लोगों कि अ कि आतिकल 67 हाँ नहीं है का मुझे करके के बाताईएगा कि Constitution में definition clause मतलब Constitution में भी तो टर्म इस्तमाल हुए हैं तो उनकी definition कहीं नहीं दी होगी तो कहां दी हुई है आप मुझे कमेंट करके बताईए चलिए जन्रल क्लाउस एक्ट हम लोग ने क्यों देगा यह मैं बताने वाला था कि अगर कोई भी definition कहीं पर ना मिले तो आप जन्रल क्लाउस एक्ट देख लिएगा तो यहां पर भी लोग ने भी अप्लाई गिया अब भाई मोल प्रॉपर्ट यहां नहीं दिया हुआ था तो हम लोग चलो जन्रल क्लाउस एक्ट देखा तो उसमें हमने जाना कि सेक्शन 3 सब्सक्राइब याद करने जरूरत नहीं है यह चलिए मेंस में लिखेगा इसको भी शेक्शन 3 विख्शन 26 में यह दिया हुआ है कि इमोन प्रॉपर्टयि इंक्लूट आब इन्होंने कई तरहा बोट्सक्राइब कैया है यह इंहों प्रॉपर्टय ज्क्राइब कहा थे शरुपर्पर्टेट प्लें लिक कि इमोलड प्रॉपर्ट प्लेंट benefit to arise out of land things attached with the earth and the things permanently first end with the things so attached with the earth तीक है इन्होंने चार चीजें General Clouds Act में जोड़ दी एक, दो, तीन, चार, पांच पांच चीजे इन्होंने जोड़ दी कि ये ये चीजे इन्मोर प्रोपर्टी में आएंगी तीक है अब ये भी तीक है अब ये भी अपने आप में complete नहीं थी तो उनने क्या किया registration देखा उठा के ठीक है भाई EPA में बहुत छोड़ी definition दी दी, definition ही नहीं दी है उन्होंने तो ये कहा कि standing timber growing cross across इमोर प्रोपर्टी नहीं है इमोर प्रोपर्टी क्या है ये जानने के लिए जनल्राउज एक में गया है जनल्राउज एक में क्या दिया हुए था कि land benefit or out of land thing attached with the earth and thing permanently first and with the thing so attached with the earth ये चीज़े इमोर प्रोपर्टी है लेकिन ये भी complete नहीं दी तो हमने क्या किया तो हम चलेगा प्रोपर्टी इसके इलावा भी और आ रहे है तो हमने क्या किया चलिए जोगिए इसको थोड़ा डीटेल में और देखते हैं अब हम लोग इसमें देखते हैं land में क्या क्या इंक्लूड होगा benefit to arise out of land में क्या क्या इंक्लूड होगा thing attached with the earth में क्या क्या इंक्लूड होगा इधर और things permanently first and with इन चार चीज़ों में क्या क्या चीज़ें और आजाती है कि अरे सिर्फ लेंड कह देने से सब कुछ थोड़े हो जाएगा आपको में डीटेल में बताना पड़ेगा क्या और क्या क्या इसमें आ जाता है Kis outro कि इसको साह कर्ते हैं फिर आप के लिए भी फिर अंगे स्टाट कर द म nella za कि अ मगमार कि इसमंद्वा और आपके कि कर निये समद्वें तो आज बगां और कमंडमेंट नहीं कर रहे हैं का मतलबम में बगभा के इस आतागा तो हम लोग क्या क्या देखने वाले हैं लोग देखते हैं लैंड चैक अग्यूप करता है कि पैने से पुराइब आइब आप लैंड जब आप और जब आप जब आप जब आप जब आप जब आप जब आपके जो सेक्शन स्थी में जो दिया हुआ है जब आप अटेस को दिया हुआ अटेस्थ विद आप जब आप जब आप जब आप जब आप अब राइये मां समझने साब आएगा ठीक है डीक है लैंड में क्या क्या जाएगा बाई नताईए आप लोग सुचिए क्या क्या जाएगा अब लैंड में वो सारी चीजें ठीक है चाहें कि इनल कि एंड और सर्फेश ऑफ लेंड अब चाहें अब माले कोई लैंड है तो उसकी स्वाइल ठीक है उसके उपर अगर वाटर है तो वह वाटर ठीक है कोई लेक है तो लेक उसके अंडर मिन्रल्स हैं कुछ भी है वो सारी चीजें इम्मोल प्रॉपर्टी में आ जाएंगी क्योंकि वो लैंड इंक्लूज और होगते ना कि फिर्व भी वी इम्मोल प्रॉपर्टी में अगर वाटर ठीक है बंबिंग जाहें लैंड डीज में करें आवड है छीज़एं ओडर सफेस इनव्डूज ब्सकेति फिरी वाटर, स्वाइल, मिन्रल्स, लेव, एक्सक्राइब नहीं आपको यह एक्सली में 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 पूंस भी दिया जाता है, इमोल प्रोपर्टिक, इपाइन इमोल प्रोपर्टिक अंगर TTA तो आपको लिखना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा तो मैं सुन चाहिए ठोड़ा डीटेल में लिखने है इसमें benefit to arise out of land benefit to arise out of जैसा यह लिखा हुआ है वैसा ही बोलना चाहता है अब land अगर इमोल प्रोपर्टिक है तो उससे benefit जो आ रहे हैं ठीक है benefit to arise out of land कहीना मतलब है कि हरिडिटरी अगर कोई बिल्डिंग है उसका जो रेंट आ रहा है प тु पाएंगी थो उसमें से जो उसका राइट होगा ना वह अच्रेशन ऋिकल मेंगा आजा hold property में आएगा , थीक है क्योंकि वह land include landield also leave आथ और ले भी करा हैं, जारि वन बर परपर्टी ये लिख लिखते हैं क्या है Fris Moe Plum Land of Building और राइट पूप पहले एक कितरी अब लोग देखेंगे इसको प्रेंशन मत लीजे आपका प्रीक आतो एक कोस्टन नहीं छूटने दूँगा चलिए कोस्टन तो नाइंटी परसेंट तो आपको करवा के होंगा ठीक है आप फिन अठीक परसेंट में दूप गीधी कोस्टन लीजन कोस्टन बना करते हैं अब तिंग अटेष्olly ंध रख हांछेंग देखी स्क्शंट री में क्या दिया हुआ है Attested to the earth means A. Rooted in-the earth As In the case of trees and kryes अब क्या है रूटिट इन दा हर्स एंग केश और प्रीज की केश में एक अब्जेक्टिब में कुश्चन आ जाता है जेके ट्रीज में दो कंशेप्ट है जिक नहीं है क्या है पहला यह है अगर कि प्रूट और कि प्रीज है उनको दो पाट में बाटा गया है अगर ऐसे ट्रीज है जो फ्रूट्स देते हैं ठीक है जिसमें से फ्रूट्स ग्रोइबर्ड प्रॉइब्र상ड जाएंगे और फ्रूट्स दमीति घ्र ऑल्ड उनको चाने हैँने अगर यस्ट्बन माने अगर बार क्योछ söz पड़ी थी कि more property does not include standing timber तो वो मुवेवल हो जाएंगे एक्जाम्पिल मीम का पेड़ बबूल का पेड़ और सीसम का पेड़ यह सब क्या है यह सब मुवेवल है औप्जेक्टिब में कई वा फूस दिया जाता है चारपाज पेड़ के नाम दे दिये जाएंगे कि इसमें बताइए कौन सा मुवेवल है या कौन सा इम्मॉवेवल है तो आप कहेंगे यह कैसा question आ गया मैं पहले से ही बता दे रहा हूं आपको क्या है कि अगर fruit growing tree है जिसमें से fruits निकल ले हैं तो फिर वो इम्मॉवेवल माना जाएगा अगर वो ऐसा पेड़ है जिसकी लग पूल सीसम तो वो मुवेवल है ठीक है एक question हो जाता है mango mango tree क्या है इसकी लगड़ी भी इस्तमाल होती है और mango तो खाये जाते हैं ठीक है अब मैंगो ट्री के केस में इंटेंशन ऑफ दी पार्टी इंटेंशन ऑफ दी पार्टी डिपेंड करती है अगर जिसके पेड़ है अगर उसने fruits बेचने के लिए अगर वो पेड़ लगाया है ठीक है तो फिर वो इम्मॉवेल में आएगा ठीक लगड़ी बेचने के लिए लगाया है तो वो standing timber में आप किस साथ से जुड़ी हुए है रूटे इंदा जो जमीन से होगे है जैसे कि ट्रीज और सब्सक्राइब होगा तो इसको इम्मॉवल प्रॉपर्टी काएंगे अगर standing timber होगा just standing timber बोंगे जो जिसकी लगड़ी सिर्फ manufacturing के इस्तमाल में आपको चाहे हाउस के लिए चाहे पर नीचा के लिए जैसे की नीम बभूल और सीसम मैंगो के case में इंटेंशन डिपैंड करता है ठीक है क्योंकि इसकी लगड़ी दोनों के काम आती है ठीक अब अचनल में उसको मेटा लिए इंबड़िए इंबड़ी दिव इंबड़ी इन होगा ईशन है चाहिए आपको सब्सक्राइब के लिए तो हाप ज़से है वहाई पर आदे मांटे और फॉलें तो फाइदा थोड़े होसे इंग फर्मार्टिली फर्स्टाइड इंग दिचिए इंबडेट इंद आर्थ में कोई ची जगा पर्मानेंटली जोड़ दी जाती है तो वह प्रोपर्टी में आ जाएगा जैसे की और एक्जामपिल रहा है विंडो और रहा है प्रमानेंटली तो पिट की जाती है तीक है गेट अब यह गेट लगा हुआ है यह पर्मनेटली तो है इसको यह तोड़े गया लगा रहे हैं का लटा देंगे मूव होता है लेकिन यह मूवेबल में नहीं आएगा यह इम्मोवल है क्यों क्योंकि यह पर्मनेटली फास्टेंड विद्ध थिंग्स इंबडीड इंद अब जड़ा इसमें अब डेखते हैं लोग मार और क्या किदश आए है कि कुछ कोश्चंस आते हैं इससे कि इसमें प्रोपर्टी चलिए हम लोग लिख लेते हैं आप अब इसमें क्या है आता है क्यों देखना तो इम्वसमें seconds है। क्या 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 कि अता है अगर इसको इम्वस प्रोपर्टी उसчески माणेंगे। क्योंगों the link кноп क्लेंघ डिक औप के सासा क्या का चीजा जाती charges को चैँ cham उपर हम तो गॉल्ड और मिनरेब पाइज आएंगे लेंगे नीचे ना तो यह जो प्रोपर्टी में आएगा राइट टुपिश्री और फैरी राइट टुप रेंट फ्रॉम बिल्डिंग यह देखा दम लोगने राइट टूपर प्रीदूस राइट टूप क्लेक्ट लैक्ट फ्रॉम इस ट्रीज मॉट्गे याद रखना इक्रिटी ओफ रेंट बहुत पूछा जाता है अब आपको पता चल गया होगा कि यह इम्मोवेबल है लाइट ओफ वे इसमेंड काफी पूछा जाता है ठीक है इसको लिग लिजेगा और याद भी कर लिजेगा अब प्रोपर्टी में क्या क्या आता है गाइ सब्सक्राइब नहीं क्या है मैंटेणस अंच्सित जाता है टीक है자리 लगास क्या मूवेबल प्रोपर्टी है क्कृआइट मॉवेबल रैट्टिक्रीभ ऑरा इस अफ्लने जेक्क्र यह सारी चीज़ बुवेबल है इसके इलाव और मुवेबल क्या है जो तीन चीज़ें वहां दी वहीं दी क्या क्या इस्टेंडिंग टिंबर ठीक है बताइए और ग्रास ग्रोइंग क्रॉप रखते हैं तो आज के लिए नहीं रखते हैं जाले ठीक है तैंक यूझ कि अगर दोस्तों कैसे आप लोग चलिए तो इस्टार्ट करते हैं आज हमारे टीपीए भी तीस्रा लेक्चर है ठीक है हम लोगों ने क्या देखा था हम लोगों ने देखा था सेक्शन 3 में मोवेबल प्रापर्टी इमोवेबल प्रापर्टी क्या होती हैं दोनों ही चिज़ा देख रहिए तो यह बताइएगा कि मैंटेनें चल्ष कुमेंट करके बताईएगा सब्मु चलिए तो आज लोग क्या पढ़ने वाले हैं वे अब लोग पढ़ेंगे कि इंस्टुमेंट चलिट को पोड़ लोग ट्विपई इंस्ट्रूमेंट मीज यस नॉन टेस्टमेंटरी इंस इस्टूमेंट है very गोड तो हम लोग आउवत पढ़ेंगे अटेस्टिड था क्या होता है बताईए इसंगत आप कि अपक्रनाट है कि ने है कि आपक्रनाट है चाहंगे मतर् verdict है कि उस्ट implication मतलब वो डॉकुमेंट जिसमें दो विटनेसेज ने या टेस्टिंग विटनेसेज भी कह सकते हैं वो डॉकुमेंट जिसमें दो विटनेसेज ने साइन किये हो इसलिए कि एक एविडेंस त्यार हो जाए कि यह जो इसका एक्जिक्यूशन हुआ है वो ड्यू जिससे यह पता चल जाए यह वो विटनेशन उसको एकनॉलेज कर सकें कि वह जो हुआ है उसमें मतलब कोई जो लोल नहीं है किसी टाइप का फोर्स अंड्यू इंफ्लेंस प्रॉड का इस्तमाल नहीं हुआ बस इतनी छोड़ी बात है ठीक है चलिए हम देखते हैं किसी कब ज आता तो एक करना पड़ेगा है कि एक हुआ है हुआ है कि क्या मैं यह कि गे डीड क्या अगर फियर कि सुधिए मैंने आपको समझाने के लिए अगर एक बी को वाइट हाउस लिप करना चाहेगा आप आँए पड़ेंगे कि कोई भी इम्मोल प्रापर्टी जिसकी वैल्यू 100 रुपय से जादा होती है, तो उसका रजिस्ट्रेशन जरूरी है, आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, अब गिफ्ट का केस है, इसलिए इसमें आटेस्टिट भी कराना पड़ेगा, यह दो चीजें आपको इसमें करानी पड़ेंगी क्या क्या सब्सक्राइब किस द्र도 आगर धिस्नί रेफ्र जाएगा तो जब भी को जब करना जाएगा नोगों गीड में जोड़े तो ए को हम लोग यहां पर क्या कहेंगे वैसे तो यह ट्रांस्परी है कौन है इसको एक्जिक्यूटंट कहेंगे क्या कहेंगे एक्जिक्यूटेंड चलिए ठीक है इसको एक्जिक्यूटेंड कहेंगे ये को जो प्रॉपर्टी दे रहा है ट्रांसफर कर रहा है ठीक है उसको एक्जिक्यूटेंड कहेंगे तो अब जब ए जब बी को गिफ करना चाहेगा तो गिफ दीट के लिए उसे कितने लोग चाहिए पहला तो एक्जिक्यूटेंड यह तो वो खुद जाए एंड इसको प्रॉपर्डी देना है कि और कौन चाहिए और हमारा चाहिए हाँ तू बिटनेसे एड लीस्ट तू बिटनेसे दो से ज्यादा भी हो सकते हैं हाँ ड्लाइटनेसीं अदर या तो टाइपिस्ट हो या डाय्टर जो भाइ अगके प्यूट बनाएगा वह वह तो चाहिए टाइपिस्ट या राइटर इतने लोग चाहिए इतने लोग हमें चाहिए इसके लिए तो देखना क्या है हमें देखना हमें यह है कि इसमें किसके साइन होते हैं यहां पर सबसे पहले साइन करेगा फिर कौन करेगा ट्रांप्री जिसके पास प्रॉपर्टी जा रही है और विड्नेश वन विड्नेश नमब्ड वन विड्नेश नमबर तूर जो विड्नेश चाहिए न जो से ज्यादा वे वह लगते हैं तीन हो तो तीन करने हो नुग हम आप यह राइटर यां काईपिस जिसने इस गिफ्टीर दयार कीए उसके भी साइन होंगे और सबसें काफी जगार साइन होते हैं यहां पर हम लोग एक सेंपल के तौर पर याद रखने के लिए यह सारी चीज़ें काम आएंगी ठीक है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं एक गिफ डीट पे कितने लोगों के साइन होते हैं एक ट्राजफरी के विटनेस के दो दो विटनेस होंगे ठीक तर इन सब लोगों के साइन होते हैं चालिये और पुछ है और तो कुछ नहीं है और हमें यह देखना है अब आंगे बढ़ते हैं अत्यक्तार आप समझ में आया था कि पताईए वाई अतश्यस्टेंस क्या होता देस्टेंस मीन तू कि है जो विए अभिदेंग कर दो दो नहीं गरए कि अधिविंग को तो आप मुदा है प्रणी डेफिनेशन होगी पढ़िए आप लोग बताईए भाई अगर आप से कोई पूछे अट्रेस्टेशन क्या होता है तो अट्रेस्टेशन मीज्टू साइड डॉक्मेंट एड़ेटेंस ऑफिट्स दिव एक्जिक्यूशन एक एड़ेटेंस तैयार हो जाए कि इसका ए चीज समझ में आएगी क्या मतलब इसका एविडएंस में बहुत अच्छा खासा रोल होगा हां बिल्कुल सही आप लोग सोचे स्का एविडेंस में बहुत अच्छा खासा रोल है section आप लिग लिजेगा read with section 68 से 71 Indian Evidence Act क्या बोलता है यह बोलता है वो cases बताते हैं यह कि अगर हमें कोई भी attested document प्रूफ करना है कोई भी attested document प्रूफ करना है तो आप उसके attesting witnesses को ले आईए ठीक है तो 68 में यह दिया हुआ है आप लोग चेक करिएगा उसमें यह भी दिया हुआ अगर attested witness मल जाएं 69 में 70 में सब में यह सब चीज़ें कर्डिशन दी हुए है अटेस्टिंग बिटनेस जिनाए कर दे अटेस्टिंग विटनेस आया ना इन जब चीजों में कैसे कैसे वह पूप अटेस्टिट डॉक्मेंट प्रूफ होगा ठीक है तो एक एविडेंस के लिए इसका हुआ है कि नहीं हुआ है अब क्या इस स्रीट के बाद हम लोग क्या देखें अब देखते हैं इसका परपस क्या है क्या देखते हैं परपस देखिए एक लीडिंग केस है है नोड कर लिएगा कुमार हरीश चंद्र वर्सिस पंसी धर मोहंति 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 टिक यह लीडिंग केस है इसमें क्या हुआ था 1965 में सुप्रीम कोर्ड में क्या बताया था परपस बताया था कि अटेश्टेशन का परपस क्या है परपस क्या बताया था उन्होंने कहा था Attestation का Main Purpose है To Protect The Executant To Protect The Executant किस चीज़ से Protect करना है इस चीज़ से To Ensure That क्या Ensure करें That The Execution Not Done By Any Force Undue Influence Or Force Undue Influence Of Rod समझ में आ रा है कि नहीं Supreme Court ने जब इसका Purpose बताये था To Case का नाम है Kumar Haris Chant Vs. Banshida Mohanty जिसमें क्या बोला था 1965 में Supreme Court ने इस केस में इसका Purpose बताया था कि Attestation का Purpose क्या है Purpose क्या है पहला To Protect The Executant To Protect The Executant To Protect कर सकें इस चीज़ से कि जो Execution है कहीं Force कहीं Force Undue Influence या Fraud के द्वारा तो नहीं हो रहा है Free Will है ना उसकी समझे की नहीं अपनी इच्छा सही कर रहा है कि नहीं कर रहा है आप इस केस में देखिए अब यहां पर क्या हुआ A B को Property Gift करना चाहता है तो हमें कैसे पता चलेगा कि कहीं यह B Force के साथ तो नहीं या Indie Influence का इस्तमाल करते हुए तो नहीं या Fraud करते हुए तो नहीं यह सिफ Property Gift करा रहा है इसलिए हम लोगों ने दो बिटनिसेस को ले लिया ठीक है जो यह बात ऐसे ओर करेंगे कि यह अपनी इच्छा से ही Property दे रहा है कि नहीं ठीक है आई बात सोंच में चलिए अब क्या आप लोग रह जाता है आप इसके अजेंशियल्स भी देखने पड़ेंगे यह सब हम लोग क्यों देख रहे हैं क्योंकि यह Mains में भी आता है और अजेंशियल्स में भी आता है और इसके अंदर से Objective टाइप भी आते हैं ठीक है Objective टाइप कैसे आएंगे वो आपको अभी बताएंगे तो अजेंशियल्स क्या है अजेंशियल्स ऑफ अटेस्टेशन क्या है पहला और सबसे जरूरी ठीक है Attestation of document Attestation of document require Attestation of document require Only in 3 cases In 3 cases में ही Attestation of document जरूरी होता है कौन से 3 cases पहले तो Gift ठीक है B आपका Mortgage ज्यान रखिएगा C Will सिफ इन तीन टाइप के transaction में किसी को property gift करनी हो या किसी को Mortgage करनी हो या किसी को Will लिखना हो इन 3 में ही Attestation Require होता है Position objective में आएगा कि इसमें से Attestation of document Require किसमें नहीं होता है या किसमें होता है उसमें Sale भी लिखा होगा लेकिन Sale में Attestation of document Require नहीं है ठीक है आपने घर पे property document देखे होंगे ठीक है Registry देखी होगी उसमें Witnesses के Sign होते हैं लेकिन TPA में Sale में Attestation of document Require नहीं है ठीक है क्या है Sale में Attestation of document Require नहीं है Confuse मत होगीएगा Last year ही उत्तरागंड Judiciary में ये question आये था Paper उठाके देखिएगा क्या आये था Attestation of document किसकिसमें Require होता है तो Gift, Mortgage और Bill ज्यान रखिएगा सिर्फ इन तीन में Attestation of document Require होता है पहली condition ये है Essential condition अब जब भी Attestation of document की बात हो तो At least Sign by Two Witnesses जब भी Attestation की बात होगी कम से कम दो विटनेस होने चाहिए दो से ज़्यादा भी हो सकते है लेकिन अगर एक हुआ तो Attestation नहीं माना जाएगा कम से कम जो लोग चाहिए चलिए अब आमें बड़े हम लोग ये पहली Essential condition हो गई और भी लिखनी पढ़ेंगी हमें इसको मिटा देते हैं सब्सक्राइब करेंगे जिसमें प्री या मेंस के कोश्चन आते हैं ठीक है कम से कम 90% DPA पढ़ना है हम लोग को और अच्छे ते तयार करना है चलो देखते हैं भाई दूसरी अजेंटियल कंडिशन क्या है निकालें इसी में से पीट आउप बिटने से पीटेंट आउप अजेते में लिठिप संगे बिटक reg कि अभी देख लेंगे पहले टिक लेते हैं सब समझादू मठी कोई दिक्तद नहीं है आराम समझ में आएगा और ऐसा समझ में आएगा कि कभी आप कन्फ्यूज भी नहीं होंगे कभी भूलेंगे भी नहीं चु Dad पर दो तो समुंट से आएगा तो कि नहीं होस्त्य है एंटे रहां होस्त भी फेस ख्रम्ष दोप्योच yellowachi में दिक वितन है झालें पिए प्र issue प्र भी दित आएगा है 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 अगर किसी में भी कोई दिखकत आए तो फिर आप वो देख लीजेगा सेक्शन 3 से ही मैं यह एजेंशल कंडिशन लिख रहा हूँ आपको समझ में आ जाएगा उसे देखके रॉसीव प्रॉम दी एक्डिटूटेंट यह पस्नल अग्डॉलिजमेंट अजिए अग्डॉलिजमेंट आफिस सिगनेटर गवराने की जरूवत नहीं अभी सब समझा दूगा ठीक और अधिक अधिक ते लास्ट रह गया इस तिक्या है अधिए अग्टॉलिजमेंट फ्लिएंड प्लिएंड नहीं आगिक अग्ष बास्ट रह रहीं अग्ष कर दूग के यूँन की इस सब्सक्षमेंट अग्ष बास्ट कर जगक के अधिक कि आप कि देश्टिंग विट्नेस मस्ट इंस्टुमेंट इन प्रिजन सॉफ एक्जिकूट्राइब आप लोग इसका देखते हैं जली जली पहला एक अटेस्टेशन ऑफ दॉक्मेंट सिर्फ तीन चीजों में रिक्वाइर होता है कौन से दॉक्मेंट में बताइए यह से तरह दॉक्मेंट की बात होगी तो उसका मतलब आप समझ जाएए एट लीस्ट साइन वाइट टू विटनेसे कम से कम दो लोगों के साइन हो दो से ज्यादा हो सकते लेकिन दो से कम नहीं हो सकते पहली बात इतनी बास में आ गई दूसरी बात क्या है की चॉफ बिटनेसे दोनों विटनेसेज अगर दो हैं तो दोनों ही विटनेसेज सीधा एग्जीकूटेंट साइन और थम इंप्रेसर टू था इंस्ट्यूमेंट विटनेस देखे क्या देखे एग्जीकूटेंट को साइन करते हुए ही है यह विटनेस एग्जीकूटेंट को साइन करते हुए देखें दोनों ही फीख है जलिए यही तो बोला है ना सी दा एक्जिकूटेंट साइन और थम इंप्रेशन लगाए तो थम इंप्रेशन लगाते हुए देखें to the instrument be see some other person sign the instrument in prison and direction by the एक्जीकूटेंट दूसरे जो ट्रांसफरी है उसको भी विटनेश्स देखें क्या साइन करते हुए जैसा जी एक्जीकूटेंट उसे बता रहा हो जीक है दोनों ही विटनेश्स थीसरी बात रिशीप फ्रॉम एक पर्सनल अप्लोजिमेंट ओफिस सिगनेचर और थाम इंप चलिए इतनी बात होगी अब तीसरा क्या है लेक अटेस्टिड विटनेश्स बीजो साइन करें वह एक्जीकूटेंट के सामने करें तीक है विटनेश्स भी साइन करें लेकिन यहां पर ये टहीं भी दिया हुआ है कि दोनों विटनेस एक साथ साइन करें कहने का मतलब है एकाथ घंटे का गैप या एकाथ दिन का भी गैप हो रखता है विटनेस का दोनों का एक साथ साइन करना ज़रूरी नहीं है माल लिए मैं डॉक्मेंट तयार करा रहा था मैंने दो विटनेस को बुलाया एक विटनेस आ गया है तो मैंने का ठीक है मैं तुम आए सामने साइन कर रहा हूँ और तुम मेरे सामने साइन कर दो अब जरूरी नहीं है कि दोनों विटनेस एक साथ आके ही साइन करें ठीक है लेकिन दोनों विटनेस को एक साथ sign करना जरूरी नहीं है, यह कहां दिया हुआ है, यह section में ही दिया हुआ है, इसी के आंगे पढ़िए आप, इसके आंगे, but, each of whom has signed the instrument in the presence of the executant, यह हो गही बाद, उसके आंगे, but, it shall not be necessary that, more than one of such witnesses, shall have been present at the same time, इस पे underline कर लिएगा, but, यह जरूरी नहीं है, कि दोनों witnesses एक साथ present हो, इतनी बास समझ में आई, और instrument से witnesses का यह जो होगा, no particular form of attestation shall be required, कोई particular form भी नहीं, जैसे आपको ठीक लगे, उसे साफ से आप अपना attestation कर लिए, इतनी बास समझ में आई आई आपको, चलिए, कोई दिक्कत तो नहीं है, समझ में आ जाना चाहिए भाई, अ आप क्या रहे गया, अब एक चीज़ और पूर दी जाती है, इसको मिटा देते हैं, क्या पूर दी जाती है, कि विट्नेस कौन बन सकता है, ठीक है, तो आप ध्यान दखिये, accept accept the parties, parties का मतलब क्या हो गया, यहाँ पे, executant और transferi, इनको छोड़ के, executant and transferi, इन दोनों को छोड़ के, any person who is major and sound mind, जो भी आदमी major or sound mind होगा, वो witness बन सकता है, ठीक है, कौन नहीं बन सकता, executant नहीं बन सकता, transferi नहीं बन सकता, क्यों, common sense दी बात है, अरे भाई, executant को protect करने के लिए तो यह attestation लाए हैं, अब अगर B, आप से forcefully, B, as a executant sign करा लेगा, तो तो वो as a witness भी sign करा लेगा आप से, इसलिए, आपके sign नहीं माने जाएंगे, as a witness, और B, तो forcefully काम करा ही रहा है, तो इसे भी हम witness नहीं मानेंगे, इन नों को छोड़के, कोई भी witness बन सकता है, तो क्या typeist भी बन सकता है, तो क्या sub-register भी बन सकता है, question यह आता है, क्या typeist या writer, जिसने यह gift deed तयार की है, क्या writer, जिसने यह gift deed तयार की है, क्या वो as a witness sign कर सकता है, या sub-register जिसने इसका registration किया है, है किया है चैसा का सकता है wa a witnes to sign कर सकता है चुकुर्ट रें संटा ये अगर टाइपिस्ट आर्षा बिप्टनेस करें करें और अजक्ष आपर व ciao about division करें ठीक है अगर चिरस इस हमें साइन करें आए तो एसे करें भीजिस्ट्रार बैसाइं करें धोब्र गरें करेंगे यह सब्सक्राइब और राइटर या टाइपिस्ट भी विटनेस का काम कर सकते हैं लेकिन उन्हें डुएल रोल प्ले करना पड़ेगा ठीक है दोनों जगां साइन करने पड़ेंगे बस इतनी सी बात है अटेस्टेशन आपका कम्प्लीट हो गया मेरे साफ से आपको समझ में तो आई गया होगा इससे आसान और क्या करेंगे बाई चलिए अब हम लोग इसके बाद पढ़ेंगे एक्स नेवल क्लेम रजिस्टर में तो कुछ है नहीं रजिस्टर का मतलब क्या है कोई भी डॉकुमेंट अगर इंडियन रजिस्टेशन अटेश्टिव तू दाथ हम लोग पहले पढ़ चुके हैं सेक्ट सेगेंट लेक्चर में एक्स नेवल क्लेम या तो हम लोग यहां पढ़ लें यहां लोग चैक्टर 8 में पढ़ लें ठीक है देखते हैं दोनों जगा देख लेंगे और एक परसंट टूस हैब नोटिस मतल हेलो दोस्तों कैसे आप लोग चलिए तो इसमें लोग क्या पढ़ने वाले हैं पहले यह लास लेक्चर में क्या पढ़ा था हम लोगों ने अटेस्टेशन अच्छा आप लोगों ने यह नहीं बताया अटेस्टेशन मुझसे छोटी जिगलती हो गई थी आप किसी ने भी क गैसी तो पांटेस्टेकर में थीच्वान था स्वाइट बताट तो मिसमें भी क्लाउस बेड़ेयं था सीन समफा मौन यह बेडों ऑर परस रषब करी या उसके रिफिजेनटेटेव को मैं क्या बोल गया था क्यों देखेगा भाई ठीक है तो ट्रांसपरी नहीं है वहां पर इसको ठीक कर लिजेगा चलिए तो आज क्या पढ़ेंग हम लोग एकशनेवल क्लेम है ऐसा गते हैं आपल क्लेम जब चैप्टर रेट में पढमेंगे जहां पर ट्रांस्फर आफ एक्सेल क्लेम है उसी एक्सेल क्लेम को पढ़ लेंगे इंपॉर्टेंट चोड़ना नहीं है तो अभी प्रम लोग इसको देखेंगे तो अभी पड़ें अभी देखते हैं लोग रही परसंट टुए बता है यह रहुक्त का मतलब क्या होता है और उटेस हमें जानना कि हुआ है दोटेस का मतलब होता है किसी ठाइप की जानकारी होना कोई कि नौलेज होना ठीक है क्या होना किसी टाइप की जानकारी होना या नौलेज होना अब देखिए कुछ प्रॉब्लम्स देखते हैं उससे हमें समझ में आएगा कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है और नोटिस किस नोटिस की हम बात कर रहे हैं मालेजी ए ने बी के साथ पहले क्न्ट्रेकट किया था अपना हाउस बेचने का ठीक ए ने पहले बी के साथ क्ne www.b8.com गुड फेट और कंसीड्रेशन से लिया है तो भाई ये घर सी से कोई नहीं ले सकता क्यों कि प्रिंस्पल ओफ एक्टिटी प्रोटेक्ट करती है इसे और यहां पर गुड फेट का मदलब क्या होता है नौलेज होना नोटिस की इसे इस बारे में नौलेज नहीं थी कि ए ने पहले मकान के लिए बी से कांट्रेक्ट किया है अगर इसको इस बात की जानकारी होती तो यह गुड फेट नहीं माना जाता जानकारी होना ही यह बताता है कि इसने गुड फेट में लिया है कि नहीं ठीक है एक और प्रोब्लम देखिए अब मान लीजे अग्याit विए भी एक इस हाऊस का ऑस्टेंसिबल ऑनर समझते हैं आप से कि अस्टेंसिबल ऑनर होता है जो लुक लाइक ऑनर आफ जैसा दिखता है लेकिन ऊणर नहीं होता इस एक हाऊस था जिसका रियल ऑनर एए है रियल ऑनर कौन है ए बी जो इसका ऑस्टेंस वलम नसहीं जो एक यह मकान सी को बेज़ देता अगर सी ने वितोट नोटेश बिना जानकारी के और कंसी Jameson के साथ अगर यह हव權ひठा है तो इसके पास ही रहेगा विदावड नोटेश कैसा कि सी को कि दो यहीं जानकारी नहीं थे यहीं है तो इसी बात की जानकारी होना कि एक और प्रॉब्लम देखिए यह मालिए ए है ठीक है वो अपनी वाइफ और नियुक्त को जो इसकी वाइफ है उसको इसी house से maintenance देता है इस house से जो profit आता है उसी से बी का maintenance दिया जाता है तो यह ने सोचा कि अगर मैं इस house को बेच दूँ तो हमें maintenance नहीं देना पड़ेगा तो यह क्या गरता है सी को बेच देता है यहाँ पर भी अगर इसने without notice बिना किसी जानकारी के और consideration के साथ अगर यह मकान लिया है तो यह प्रोटेक्ट है तो यह मकान इसे मिलेगा अगर इसे इस बात की जानकारी थी अगर इसकी notice में था अगर इसकी knowledge में था कि इस मकान से बी का maintenance जाता है उसकी wife का तो यह सी को मकान बापस करना पड़ेगा तो समझ रहे हैं कितना इंपॉर्टेंट है notice होने के बाप जूद knowledge होने के बाप जूद यह मकान खरीदा है अगर वो court में यह प्रूफ कर देता है जस्साप के सामने कि C को notice था जानकारी थी knowledge थी कि A ने मेरे साथ पहले contract किया फिर भी यह मकान खरीद लिया तो court C से मकान बापस ले लेगी इस case में भी यही है अगर A court कोड में यह प्रूफ कर देता है कि C ने जानकारी होने के बाप जूद notice होने के बाप जूद कि B ostensible honor है फिर भी इससे मकान खरीद लिया तो C से मकान बापस ले लिया जाएगा यह transfer invalid बता दिया जाएगा यहां पर भी अगर B यह प्रूफ कर देती है court में उसकी wife कि C ने notice ज बहुत important है सिस्फ पार्टी को यह प्रूफ करना होगा कि उसके notice में था उसकी knowledge में था उसे बात की information थी फिर भी उसने मकान खरीद लिया अगर वो प्रूफ कर देता है तो वह transfer invalid हो जाएगा court उससे मकान बापस ले लेगी ठीक है क्यूंकि अब यह good faith में नहीं रहा तो one of the the essential condition हो गया है क्या हो गया है एजेंशियल कंडीशन है वन अब दी एजेंशियल कंडीशन हो गया है इनोटेज ठीक है कंडीशन होना चाहिए दूसरी कंडीशन यह है विदाउट कंडीशन है तो भी यह transfer नहीं माना जाएगा यह जो और कहां दिया हुआ है 41 में यह maintenance of wife maintenance of 5% 39 में तो इस तरीके से section 39 40 41 43 53 53 और 53 यह 53 क्या है इन सब टाइप के ट्रांसफर में इन सारे cases में जहां जहां टीपीम दिया हुआ है और टैंसरल ओनर feeding the grant by stopel 43 इस टाइप के ट्रांसफर होंगे अगर तो उसमें क्या होगा उसमें notice देखा जाएगा कि उसे जानकारी थी कि नहीं थी अगर जानकारी होने के बाद दूद ले लिया तो फिर यह ट्रांसफर invalid मान लिया जाएगा ठीक है तो यह आपको देखना पड़ेगा तो इसलिए यह notice important है तो notice का मतलब क्या हो गया means notice means knowledge और information अबाउट fact इसी fact के बारे में knowledge या जानकारी होना information होना यह बोलते हैं notice तो आप कहेंगे मिशाल भाई यह बताइए सी तो हमेशा ही यह कहेगा थैड़ पार्टी हमेशा यह कहेगी कि सर मेरे तो knowledge में था ही नहीं my lord मुझे तो इस परन जानकारी थी नहीं मुझे तो पता ही नहीं है ऐसे ही कहेगा ना तो इसके लिए law में एक चीज है ऐसे तुम थोड़े बच जाओगे क्या होता है समझिएगा notice दो type के हैं पहला actual और express notice पहला क्या है actual और express notice यह क्या होता है direct knowledge होना direct knowledge कैसे मान लिए मान लिए कि A ने पहले से ही C से कह दिया मैं यह तुम्हें मकान डेज तो रहा हूं लेकिन मैं पहले B के साथ contract कर चुका हूं ठीक है एक पार्टी खुदी बता दे तो इसको हम बोलते है direct knowledge यह आपको खुदी direct जनकारी थी इस बारे में फिर आपने क्यों खीक है यह होता है actual notice की आपको direct जानकारी है की नहीं है तो इसको प्रूफ करने के लिए इसके लिए कुछ conditions भी है क्या condition है कि यह देखना पड़ेगा आना कि direct जानकारी है की नहीं है उसे तो पहली condition क्या है कि knowledge must be definite होनी चाहिए एक मतलब जानकारी होनी चाहिए किसी टाइप का रियूमर रियूमर या कोई हरसे नहीं होना चाहिए किसी थैर्ड परसंद से सुना हुआ है वो नहीं तीक है पार्टी खुद बताए अगर कोई और ये बोल ला है कोई थैर्ड परसंद कि यार ये तुम मालूम कर ले ना यार ऐसा तो नहीं किसी और से contract का रखा हो ये ने वो नहीं चलेगा पार्टी खुद बताए तो उसको हम actual notice मानेगे दूसरा दूसरा है कि knowledge जो है knowledge किसको होनी चाहिए जानकारी या information किस किसी और दुनिया भर को पता हो कि मकान में drama है या इस जमीन में drama है लेकिन अगर पार्टी को नहीं पता तो फिर हम उसको actual notice में नहीं मानेंगे थीक है तीसरा point क्या है तीसरा point है कि same transaction related to the transaction in question the knowledge or information must be related to the transaction in question इस transaction को जिस बारे में question उठ रहा है ठीक है अगर इस मकान के बारे इस मकान को खरीद रहा है तो वह knowledge information इस मकान के बारे में होना चाहिए मान लीजिए एक और मकान था अब कोई कहें कि उसका वाले मकान में drama है ठीक है कोई और बजड़ है तो फिर क्या उससे कोई मतलब नहीं है जिस बारे में बात चल नहीं उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए किसी और कोई और नोटिस में नहीं आएगा तीसरा तीसरा क्या है तीसरा यह है कि जिस ट्रांजक्शन की बात हो रही है उसी के बारे में हो किसी और के बारे में उससे कोई मतलब नहीं है इसलिए आपने देखा होगा क्या कि अगर किसी भी मकान में drama होता है कोई लौज़र होती है तो उसके देखने के बोर्ड को देखने के बाद भी अगर आप खरीद रहे हो तो फिर इसका मतलब आप गुड फेद में नहीं ले रहे हो ठीक है तो उसको हम एक्चुल नोटिस में डाल देंगे जो घर के बाद देखा होगा आपने और कहिए तो रोजमद्रा की चीज़ है ठीक है तो अब जाना आपके दिमाग में आया होगा यह बताई जो थैड़ परसन है सी जो मकान खरीद रहा है वह तो कभी यह नहीं मानेगा क्या नहीं मानेगा वह तो अमेशा यही कहेगा कोड जाके कि मुझे जानकारी नहीं थी हमेशा बोलेगा जाके ना तो कुछ ऐसी सरक्म्टा नहीं म HU्कान में इसने पहले से कॉंट्रैक्ट करतगा है और चॉल करन के सब्सक्राइब है यह होगा कि आपको नोटिस था जानकारी थी इस बारे में कि इस मकान में इसने पहले से कॉंट्रेक्ट कर रखा है या वी ऑफ सेंसिवल ओनर है या ए यह जो है इस हाउस से मेंटेनेंस दे रहा है अब किस कंडिसें में पास सकम टांसिस में जुखिए पहले इसमें एक लीडिंग केस है केस का नाम क्या है प्लंग वसिस लोगे कया हुआ ता इसमें इसमें फोल्ट में यह कहा था कि जो इसमें होगा वह क्या होगा वह इस रिपो टेबल आपके कॉंच्पोर और उधिस्प्रूव बूलोगा जिसका मजलब कि अगर constructive notice में fall हो रहा है तो court evidence, even evidence भी नहीं लेगी कि आपको जानकारी है कि नहीं है, आप चिलाते रहें कि my lord मुझे सच में पता नहीं था, मैं बच्चों की कसम खा के कह रहा हूं मुझे नहीं पता था, court नहीं मानेगी, court क्या कहेगी, कि भाईया constructive notice में fall हो रहा है, यह आपको जानकारी है, तो कौन सी 5 circumstances हैं, दियान रखिएगा, चलिए लिखते हैं भाई, उसको साफ करने पहले, समझ में तो आ रहा है ना, कOR करके बताया कर ये, ना, समझ में आए करे तो मैं next lecture में उसको समझा रहा हूं, अभी तो मैं daily lecture बना रहा हूं जब तक बना रहा हैं तबग आप लोग, कि बता दिया कि निसाल भाई यह नहीं सौंच में आ रहा है तो मैं उसको एवले लक्षर में बता दिया करूंगा अब कोई गलती हो जाती है वह भी मुझे खुझी देखना पड़ता है वह तो अपलोड होने के बाद मैंने कल देखा अब मुझे पता चला गलती हो गई नहीं है तो आप सरकंटांसिफ देखते हैं पहला क्या है पहला है दिल्फुल अफ्टेक्शन विल्फुल इसमें क्या है पहली सरकम कांसे भी ही है जब तुम अपनी इच्छा से ही नॉलेज नहीं जानकारी लेना नहीं चाहते ठीक है आप खुदी नोटिस लेना नहीं चाहते खुद जानकारी आप नोटिस लेने से बच रहे हैं क्योंकि आप जानते हैं कि जब तक मुझे जानकारी नहीं होगी तब तक मैं सेफ हूं जिस दिन जानकारी हो गई अगर ट्रांजक्शन होने से पहले तो फिर मैं सेफ नहीं रहूंगा इसलिए आप खुद बचोगे बचोगे की नहीं बचोगे या जानकारी नहीं हो पाएगी तो मैं बच जाओंगा ऐसा थोड़े है इसको किसमें फॉल हो यह चाहें आपको जानकारी हो ना हो उससे कोई मदलब नहीं है कोड यह मांगे चलेगी आपको जानकारी है उसका पहली कंडिशन है पहली सर्कम टांजिद है विल्फुल अश्रेक्शन फ्रॉमन इंक्वाइरी और सर्च पॉर एक्जाम्पिल बहुत अच्छा इलस्ट्रे इसमें यह दिया हुआ है इसका एक इलस्ट्रेशन में बताने वाला था कि माल लीजिए कोई एक आपको लेटर बेज रहा है भाइपोस्ट ठीक है उसमें वह जानकारी लिखती हो अब आप जानते हो इसमें जो लिखा होगा वह मेरे फेवर में नहीं होगा ठीक है तो आप किया कर रहे हो रिसी वी नहीं कर रहे हो है की नहीं है वहीं नहीं कर रहा है आप सोज्वेगा और इसीיל के लिए कि दो लिखा है यह चलिए दूसरा क्या हैक शर्णι चराओं कि अपनी बासा में कहें कि आपने ब्लंडर मिस्टेक कर दी कैसी ब्लंडर मिस्टेक अब वो कैसे अब माल लेजिए कि आपने ऐसी कोई गलती कर दी जो कोई नॉर्मल आदमी नहीं करता एक प्रुडेंट मैं नहीं करता जैसे कि आप कोई प्रॉपर्टी खरीद ने गए उसने कहा कि आपने उससे पूछा कि भाई साफ इसकी टाइटल डीड का है तो उसने का वह टाइटल डीड यार मैंने बै बैंक गए तो आपने देखा कि भाई वह तो मॉट्गेज पर रखी हुई है मॉट्गेज भाई टाइटल डीड अब आपको इसमें क्या करेगी कोट यह मान के चलेगी कि आपको मालुम था अब आपको भाई मॉट्गेज मनी बलनी पड़ेगी फद गए आप तो यह द्या इसमें एक लीडिंग केस है क्या है लॉइड अरे लॉइड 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 वाला लॉइड नहीं भाई क्या है लॉइड बैंक लिमिटेड लॉइड बैंक लिमिटेड वर्सिस पी-ई गुस्दद और और गुष्टर और पुछ अधिया नहीं एंड चलिया क्या हुआ था भाई इसमें लॉइड बैंक लिंटेड वसेज पी गुर्जर क्या हुआ था इसमें इसमें एक आदमी था जी उसने क्या किया एक बैंक थी एन उसको उसने मॉट गेज बाइड डिपॉसित ऑफ टा था होता है इसमें आप अपने डिवारं को वेंग में जमा करके उससे मॉट द cheapन ही जमा करके वहां से मॉट भी अब क्या हुआ जी ने बैंक ऑन से कहा कि देखिये मैं अपना यह प्रपर्टाप्रिंट जो आपको जो मैरे टाइटल डीट दिये है उसको मैं बेच रहूं तो जो पर्चेजर है जो बायर है वो टाइटल डीड देखना चाहता है तो आप थोड़ी दे के लिए मुझे दे दो मैं उसे दिखा के वापस लियाओंगा बैंक एन ने क्या किया दे दिया उसे जी को दे दिया तो जी क्या हुआ जी दूसरी बैंक में चला गया किस बैंक में एल बैंक में और उसने वहां जाके जमा कर दिया और वहां से भी मॉट गेज भाई टाइकन टीड ले लिया वहां से भी पैसा उठा लिया ठीक है घर के काल जब कि उसने किया क्या अब आई साथ कोड में केस गया अब कोड ने कहा एंसे देखो भाई या तुमने जो है ग्रॉस निगलीजेंस की है तुमने उसकी बात मानी कियों है कि नहीं ब्लंडर मिस्टेक कर दी इसमें हम कुछ नहीं कर सकते पहले एल का पैसा दिया जाएगा उस जो टाइटल डीड है वही बैंक पहले पैसा लेगी चलिए अच्छा के इस्थाना तीसरा है कि इसरा क्या है उटाना पड़ेगा वाई कि रजिस्ट्रेशन ऑफ बीड़ कि पूप की जबाएगा कि रजिस्ट्रेशन ऑफ यह क्या है वाई यह बताता है कि जहां पर भी रजिस्ट्रेशन कंपल्सरी है जहां पर भी रजिस्ट्रेशन कंपल्सरी है वहां पर रजिस्ट्रेशन की जानकारी होना यह तीसरी कंडिशन है जैसे कि आप जानते हैं कोई भी मोल प्रॉपर्टी तो आपको तो आपको जानकारी होगा तो आप जानते हैं जैसे ही किसी से बात होती है ना तो जो बाइर होता है है जो परफ किसन हो परोपरटी किसके नाम पसीक नम आ जाता है कि इसको लेने के बाद क्यों क्यों कि वो जानता है जानकारी लेना आपटी की जिम्मेदारी है तो इसमें क्या होता है है इसके क्या कैंदेखना पड़ता इसकी कुछ कंडिशन को सकते हैं वे जो है कमपल सरी ऑगा प्सीज का ऐसा है जिसका रेश्टे ही नहीं है तो उसमें रेश्टेसेनता टीसरी kण्डीशन नहीं रहेगी यह तीजी कंडीशन है ऐसी कंडीशन कि माने लेगे कि आपको जानकारी है थी कि immigrant our entry to the school district से नहीं हुआ है उसरी तीसरी कंडीशन है यार अगर में कोई property अगर मैं कोई a लखनों में लूँगा तो मैं लखनों की तेहसील में देखूंँ को जाके। अगर मान लो लखनों के तेहसील में वह सई से नहीं लिख़्ी हुई है तो फिर वो थोड़े मानी जाएगी ठीक और कुछ नहीं बस यह दो चीजे ध्यान गत्री पढ़ेंगी जिसमें कोड मान लेगा अब मान लिए आपने किसी से प्रॉपर्टी खरीद लिए प्रॉपर्टी खरीद लिए आप जब बात तैसील आप गए आपने जब देखा तो यह तो इसके नाम पर ही नहीं तो अब क्या कर सकते हो आपको यह नहीं पता था कि आगर इस मकान का जाई स्टेशन ऑफ डीट चेक करना ज्यादा जरूरी था आपने च्यूं नहीं किया तो कोड इसमें अब कुछ नहीं का सकती है ठीक है चलिए अब क्या है चौता है क्योंज का प्रेसिन थां चलिए लिएप है गएपकर डाला गया था घ्यकिसा फट्रीज इसमान सब्सक्राइब को लाइश चेशन बी दूसरा एक्ट्वर पैसन ये किसके बाद से जुड़ा गया था इसके बाद से जुड़ा गया था ये अगर आप कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं और उसके अगर उस समय किसी और का पैसन है तो यह आपकी जिम्मेदारी यह जानना है कि उसका पैसन क् नहीं उसको लीस पर दे रखा है उसके मॉट्गेज तो नहीं है मॉट्गेज बाई ट्रांसफर तो नहीं है कुछ भी चीज है वह आपको जानकारी करनी पड़ेगी जिस समय आप कोई मकान कोई प्लॉट कुछ भी खरीद रहे हैं और अगर उस समय उसके किसी और का एक्ट अब मान लिए पर इसलिए हो कि उसने उससे दो लाग रुपे उधाल लिए हो अब अगर खरीज लेंगे तो फिर दो लाग रुपे किसको देने पड़ेंगे आपको ठीक है वह मकान खाली नहीं करेंगा यह आपकी जिम्मिदारी है कि अगर किसी पार एक्टुल पजिशन ह जो हैं यह सेक्षं में ही दी हुई है उसी मेहीं ग्राउद नगली जाएंस यह दो नोटिस लिखा हुआ है द्ध्वान लखिएगा वणत कह सब्सक्तने ना होता है हमां समय को अधमें सब्सक्राइब अधमी है यह कि मैंने जांकारी दे यहां को आपका तो यही माना जाएगा कि आपको ही जानकारी दिये हैं तीक लिखते हैं कि इंप्लाइट नोटिस पार्टमा इंप्लाइट नोटिस प्राइट्स क्या होता है notice to agent अगर agent को जानकारी मैंने देदी यह क्या है, यह एफिलेंशन 3 है अगर मैंने agent को जानकारी देदी तो यही माना जाएगा कि principal को हो गई जानकारी main आदमी को ठीक है लेकिन इसकी कुछ condition है क्या condition है पहली condition कि the agent must be in the course of business ठीक है वह उसी एजेंट जो है उसी कोर्स ऑफ बिजनिस से जलेटेड होना चाहिए अब दूसरी कंडिशन यह है अब जिस जिस टांजक्शन की बात हो रही है वह एजेंट माल लिए कोई बड़ा आदमी है उसके पाच्छे एजेंट हैं एक काम कुछ और देखता है एक काम कुछ और देख रहा है तो जिस टांजक्शन की बात हो रही है उसी की एजेंट को वह जानकारी दी गई हो और सबसे इंपॉर्टेंट एजेंट ने अगर वह एजेंट को अपने साथ कर लिया कि मैं तुम मत बताना प्रिंस्पल को ठीक है अगर उसने प्रोडुलेंट किया है तो फिर भाई प्रिंस्पल बाउंड नहीं होगा ठीक है बस यहीं चीज़ें हैं आभी आगवा नोटेस और नोटेस की इंपोर्टेंस इन सारे चीजों में बस नोटेसी प्रूफ करना होता है नोटेस प्रूफ कर दिया बस खेल खतम हो गया चलिए मेरे साब से आपको समझ में तो आ गया होगा चलिए ठीक है थैंक्योट दोस्तों कैसे हैं आप लोग चेल यह तो सुझ नहीं होती है आपको यह तो अच्छी बात है नहीं दिक्कत होती है तो आज हम लोग पनेंगे क्या पनेंगे ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी डिफाइन हाँ जी अरे सेक्शन फॉर भी है चलिए सेक्शन फॉर पहले देखते हैं क्या है बाई क्या मतलब है। इसका is简शन मतलब है की जहाँ जहाँ पे कॉंट्रेक्ट की बाथ होगी रैंसफर में जहाँ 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 पे कॉंट्रेक्ट की बाथ होगी वहाँ पर यह.. Indian Contract Act का एक पार्ड माना जाएगा ठीक है कि Indian Contract Act भी साथ में देखना पड़ेगा और TPA भी साथ में देखना पड़ेगा दूसरी बात जहां जहां पर कि बात होगी तो वहाँ वहाँ पर ही Indian Registration Act का सम्प्लिमेट माना जाएगा ठीक है क्या बोलता है पुरी रीडिंग करते हैं अगया थैप्टर एंड शेक्शन और इस एक्ट विच्छ रिलेट टु रिलेट कॉण्ट्रेक्ट विच रिलेट वान जाएगा तो वह इंडियन कॉंट्रेक्ट की बात होगी तो मतलब उसके साथ ही रीडिट किया जाएगा ठीक है बूसरा क्या बोलता है एंड सेक्शन 52 परग्राफ 2 & 3 एंड सेक्शन 59 107 & 123 सेल वी रीड़ सप्लिमेंट तूदा इंडियन रेइस्टेशन एक 1908 मतलब इन सब चीजों में क्या है इन सब चीजों में रेइस्टेशन है कि कहां कहां रेइस्टेशन कंपल्सरी है ठीक है सेक्शन 54 क्लाउस 2 सेल में कब तो जहां जहां पर रेइस्टेशन कंपल्सरी है वहां वहां पर इंडियन रेइस्टेशन एक 1908 का सप्लिमेंट माना जाएगा ज़्याइख सेक्शन 5 पर नाते हैं क्या बोलता है सक्शन 5 ट्रांसफर और प्रॉपर्टी डिफाइन आप लोग के लिए सेक्शन पूरा in present or in future to one or more other living person or to himself or to himself and one or more other living person क्या है वाई है यह section है और क्या है ठीक है थोड़ा और भी दा लेकिन वह मैंने नहीं लिखता है इसके साथ साथ यह और दे दिया है कि living person includes corporation association or body of individual whether incorporated or not क्या है वाई है यह बताता है यह transfer of property हम किसे कहेंगे ठीक है अगर introductory आपने लेक्टर ना देखा हो तो वह भी देख लेना वह यहां पर बहुत useful होगा कि किस टाइप के transfer transfer of property में माने जाएंगे हम लोगों ने देखा था इंटर भी वोस बाई लंग बाई बन living person to another living person ठीक है जो non testamentary document होंगे वह वाले माने जाएंगे चलिए अब इसमें क्या है बहुत सिंपल है यह क्या होता है जिसमें प्री के तो दो से तीनी question बनते हैं लेकिन में में किसी ना किसी साथ जोड़ के पूंच लिया जता है खाली यह नहीं पुझा जाएगा transfer of property यह नहीं पुझा जाएगा यह साथ में यह पोस्ट देंगे कि विच प्रॉपर्टी कैन नौट बी ट्रांसफर मतलब section 5 के साथ section 6 भी जोड़ देंगे में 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 ठीक है अब प्री में इसके दो तीन प्रॉपर्टी को कर में उगला कि मैं तीन हो गया प्रॉपर्टी साथ Porsche अब प्रॉपर्टी चार हो गया कि फ्यूचर पांच हो गया दो बहुनह और मोर अदर लिविंए m hedgelier डूंट को मैं आटर्ट कूला कार दोट दींगव न क्योंट इन साथ पॉइंट को में देगना पड़ेगा मतलब सेक्शन 5 के ट्रांसफर और प्रॉपर्टी डिफाइन से हमें इसके एजेंशियल निकालने पड़ेंगे यह इजेंशियल निकल गए अभी हम इनको डीटेल में बात करते हैं कि एक्ट क्या होगा लिविंग पर्सन क्या हो और अब लिविंग पर्सन नीचे बता दिया सेक्शल में लिविंग पर्सन और अशुट्टेशन बॉड्य ऑफ इंडिविजल वैदर इंकोर्पोरेटिट और नौर्ट कभी कभार यह पूंच दिया जाता है पिक है कि इंकोर्पोरेटिट्ट क्या टीपीय में केवल इंको तो दोनों ही होते हैं आप यह ध्यान रखिए कभी कभा मुझ दिया जाता चलिए अब एक्ट क्या है वही देखें एक्ट क्या है अरे भाईया अगर आपने इंटोड़क्ट्री अगर इसका वह देखा होगा ट्रांसपर और प्रॉपर्टी का पहला लेक्चर तो मैंने आपक अगर तो और भी तरीके होता है ना बताया था कि नहीं बताया था बाई ऑपरेशन ऑफ लौब ही होता है उसमें एक आदमी दूसरे आदमी थोड़े ट्रांसफर करता है टीपीए में ट्रांसफर आप परपर्टी में किसी एक्ट के थ्रू होना चाहिए ठीक है अगर हो रहा है जैसे की ऑपरेशन ऑफ लौ सक्सेशन एक बाई विल ठीक है तो वो इसमें नहीं आएगा एक्ट के साथ ही अगर कोई एक्ट कुछ ऐसा होना चाहिए ना यह ट्रांसफर भी ठीक है तभी माना जाएगा अगर ऑपरेशन ऑफ लौब हो रहा है आदमी मर जाता है कोई सकेशने शौप बच्चों के पास चली जाती है तो किसी करने ठरले जाती है वह आटमैटिक जाती ऐसमें थरूब कोई न कोई आएगा ठीक है कुछ ना पुछ एक्ट होना चाहिए टांसफर भी कैसे गिप्सट करके हो रहा है सेल हो रहा है मॉल्डड गैज हो रहा है क लिए इत्ती आसान में आई अगर समझाने में आ जाओ और लेक्सर देने में आ जाओ बहुत कुछ उससे कोई फाइदा दो है हमें यह देखना है कि अप्ड़ने के लिए पड़ने के लिए बहुत कुछ है अब living person living person क्या है अरे भी या एक living person जो पहला वारे living person उसे हमने मान लिया है मैं नोग Τौप कोई करता है जो प्रोपर्टी ट्राइट् dove करता है How old is क्यों कि अभर कई चलिए तो क्या Elder क्राइबhing पर्षान के साथ है कुछ चीजें में देखनी इंवी पड़ेंगी एक में जब इन्ट वह आना चाहिए बनाड़ы प्लिविंग परसंग को यह लोग टांपरर कहेंगे वो कंपेटेंट भी होना चाहिए अरे भाई मेजर होना चाहिए माइनर थोड़े किसी को बेज देगा और और क्या होना चाहिए और कि अगर साउंड माइन नहीं तो भी नहीं बेच पाएगा ठीक है और क्या नॉट बार्ड भाई लॉफ अरे भाई लॉफ में वो बार्ड नहीं होना चाहिए और क्या होना चाहिए और भाई जो property देच रहा है उसका honor वो होना चाहिए ठीक है real honor होना चाहिए वो भाई अपनी तो property बेच पाओगे या gift कर पाओगे या mortgage कर पाओगे किसी और की थोड़े कर दोगे तो transfer में transfer पहला transfer पहला living person वो है जो property दे रहा है जिसकी property है वो किसी और को दे रहा है चाहे सेल के थुरूँ चाहे mortgage के थुरूँ चाहे किसी के भी थुरूँ ठीक है तो उसकी क्या है वो complaint भी होना चाहिए बिल्कुल भाई बेचने वाला complaint होना चाहिए अगर sound mind है उससे तो तुम ऐसे ही उसे एक चार्ट खिला के उससे ले लोगे major major होना चाहिए minor नहीं होना चाहिए minor से तो लई नहीं सकते और barbed by law नहीं होना चाहिए real honor होना चाहिए और क्या living person कौन हो सकता है living person जूरिस्टिक परसन भी हो सकता है जूरिस्टिक कौन होते है आपने पढ़ा आया भाई क्या जूरिस्पुडेंस लीगल परसनलिटी ठीक है जूरिस्टिक परसन भी हो सकता है law में जिसकी लीगल परसनलिटी हो लीगल परसनलिटी क्या होती है company corporation और बताइए भाई company है कॉर्परेशन है और क्या क्या होते हैं इसके अग्राम हाँ कोई भी चीध फैर्म है क्योग फाल यूदिजिश्टी कि ये सब क्या होते हैं यह आदू ये टरो आई लीगार परसटाल टी नहीं होते ये लेकिन लाउट इन्में गें यह सकते हैं है कॉंट्रेक में एंटर हो सकते हैं इनके यह प्रॉपर्टी ओन कर सकते हैं प्रॉपर्टी सेल कर सकते हैं अब क्या है भाई कि चलिए इतना ही है इसमें लिविंग पर्सन हो गया दूसरा पॉइंट अपक्या है कनवे ट्रांसफर करना कि का मतलब होता है अब कैसे मिन्स एनी एक और विच ट्रांसफरर वाई इस सबसे इस सब्सक्राइब करने से कोई नया टाइटल या कोई इंट्रस क्रियेट हो रहा है दूसरी पार्टी को पर ठीक है अगर कनवेंस से यह नहीं हो रहा है तो फिर वो भाई चारे डुमार थीक है कि तो उसी में कर्के में यह और आता है अभिसके साथ-चाथ हमें सब्सक्राइब कर ले यह यह कर सकते हो फ्यूचर में वह सकते हो एप सब्सक्राइब तो इसका मतलब ही हो जाएगा कि अगर कुछ नहीं लिखा है तो भी आगर प्रिजेंट की डेट डाल दी तो प्रिजेंट है और अगर कुछ नहीं डाला, सिर्फ ट्रांसफर कर रहे हैं, तो भी वो प्रिजेंट ही माना जाएगा, ठीक है, और अगर कोई future डाल देते हैं, for example, मैंने कहा कि जनवरी 2020 से ये मकान B का हो जाएगा, तो भाई वो future ही है, उस ठीक, कोई भी condition जोड़ दिये, तो मैंने ऐसे ही बता दिया, हम लोग आँगे, पढ़ेंगे भी, चलिए, अब इसमें क्या है, इन present or future में कुछ चीजें हमें जियान रखनी पढ़ेंगी, अब जैसे की ये है, means and act by which living person convey property in present or future, अब इस पे बड़ी भायस होती थी, कि convey property in present or future, तो in present or future, क्या मतलब क्या property है, क्या आप, property के बारे में बात कर रहे हैं, कि property चाहे present में हो, चाहे future में हो, ठीक है, मतलब, यहाँ पर, यह तो मैंने पहले आपको बता दिया, कि भाई, जो convey कर रहे हैं, जो transfer करने की बात कर रहे हैं, वो हम present or future में कर रहे हैं, ना कि property की, property जिस दिन आप紧ोव कर रहे हो फींदिन एग्जिस्टंस में होनी चाहिए मैंने का ख sus यह कमाऊंगा तब मैं तुम्हें घर बनाके दूँगा नहीं इसा थोड़े होता है क्या एक प्राइटी प्रिजेंट में ही चाहिए लेकिन ट्रानसफर नवे होसकता है तो इतनी सी चीज समझने के लिए एक केश करना पड़ा केश का नाम क्या है जुगल किसूर जुगल किसूर वर्सिस रौ कॉर्टन कंपनी लिंटेट जुगल किसूर वर्सिस रौ कॉर्टन कंपनी लिंटेट इसमें क्या हुआ सुप्रिम कोड है यह बात करता है ठीक है कि कट ट्रांफर होगा नाकी प्रॉपर्टी की इसी लिए मैंने तीन के साथ पांच को लिया चार को बात मिलेंगे ठीक है इसी बात को समझाने के लिए अब आप कहेंगे विशाल बाई तो यह जो बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनती हैं जिसमें पहले से ही वो लोग लिख देते हैं कि आप पहले से ही आईए बुक कर लीजिए समझे की नहीं कि बिल्डिंग तो बात में बनेगी आप पहले ही बुक कर लीजिए आदा पैसा दे के रजिस्ट्री करवा लीजिए तो यह कैसे होता है अरे भाई वो simply एक agreement होता है ठीक है agreement तो कर सकते हो एक contract तो कर सकते हो कोई future property है अब वहाँ पे काम चलना start हो गया है तो आप contract कर सकते हो जैसे ही वो existence में आएगी जैसे ही वो building बन जाएगी तब ही हम आपको sale कर देंगे तो आप contract कर सकते हो और वो contract in force में भी हो जाएगा जब वो property existence में आ जाएगी ठीक है तो वो उस समय जब तक property नहीं बनी तब तक वो cable contract माना जाएगा ठीक transfer नहीं माना जाएगा under TPA समझेगी नहीं ठीक है चलिए और कुछ है और तो कुछ नहीं है इसमें तो कितने point हो गए एक दो तीन चार इतने से साथ थे ना अदर लिविक मसन पर आते हैं चलिए मिटाते हैं इसको सवाज में आए कि नहीं इतना अरे बहुत ही आसान topic है और अभी तो आप इतना पढ़ेंगे ट्रांसफर में इतना पढ़ेंगे कि यह तो चीज़ें आपको ऐसे ही केलियर हो जाएंगे इतनी बार यह चीज़ें आएंगी कि आपको सब ऐसे ही क्लियर हो जाएंगे कौन सा रहएगे आप तो अदर अदर लिविंग परसन पहले प्रॉपर्टी देखें अओर प्रॉपर्टी क्या है और भाई प्रॉपर्टी तो कुछ भी हो सकती है तो ग्रॉपेवल अप्रॉपर्टी आप जानते ही हैं प्रॉपेंग जो पर इंटेंगेबल अद पता कौन जी होती है अदे बाही वह होती है जिसकी जैसे ठीक है और यह आपके कॉपी राइट यह सब चीज़ें जो होती है इंटेंजिबल प्रॉपर्टी होती है तो इसमें और कुछ है और तो देखने के रहुत है नहीं आप उस पर आईए इस पर अधर लेविंग परसंट अधर लेविंग परसंट क्या है अधर लेविंग परसंट वही हो गया ट्रांफरी जिसको प्रॉपर्टी आ रही है ठीक ट्रांफरी जिसके पास प्रॉपर्टी आ रही है अगर एने बी को बेचा तो ए था ट्रांफरर बी था ट्रांफरी तो इसमें क्या है इसमें इसकी बा इसका मतलब क्या हुआ कोई माइनर भी हो सकता है इंसेन भी हो सकता है इविन चाइल्ड इन मदर वॉम अरे अगर मा की पेड में बच्चा है ना तो इसको भी हम प्रोपर्टी टाफर कर सकते हैं तो आप कहेंगे विशाल भाई तो सेक्शन थर्टीन क्या बोलता है मतलब कहने मतलब है कि कोई भी लिविंग पर्सन हो रा चाहिए जिसको ट्रांफर हम कर सके हैं और लिविंग पर्सन का यहां पर भी मतलब वही थे क्या कंपनी एसोसियेशन बॉड़ी ओफ प्रांफर होगी शीख अब इसमें एक चीज और देखनी पड़ेगी लिविंग पर्सन तो हैं लेकिन आइडल को हम प्रॉपर्टी ट्रांफर नहीं कर सकते अंदर सेक्शन फाइव नहीं कर सकते हैं ठीक ट्रांफर नहीं माना जाएगा क्यों एन आइडल जूरिस्टिक प पर्सन विजिन दा मीनिंग ओफ सेक्शन फाइव सेक्शन फाइव आइडल को लिविंग पर्सन नहीं मानता है यह बात ध्यान लखिएगा अगर जूर्स्पुर्टेंस की पॉइंट और व्यू से देखें आइडल लीगल पर्सनलिटी लीगल पर्सनलिटी है लेकिन जूर स्टाइब अपने आपको जनल रूल यह है कि कोई बी अपने आपको प्राइब यह सकता अब मेरी में डुवार 50 को कैसे पिश सकता हूं लेकिन अगर मैं capacity देखूं अगर मैं दूसरी capacity में अपने आपको transfer कर रहा हूं तो हो सकता है for example कोई एक property मेरी है ठीक अब मैं अपनी firm के नाम करना चाहता हूं firm का director भी मैं ही हूं तो वो transfer हो सकती है है की नहीं है मैं अलग-अलग capacity में काम कर रहा हूं मैं एक तो individual हूं और दूसरा किसी firm का director हूं तो भाई उसके साथ से तो काम करूँगा है की नहीं तो मेरे नाम से अटके वो firm के director के नाम पे हो जाएगी तो capacity अगर वो some other capacity में कर रहा है ठीक है some other capacity तो फिर वो transfer कर सकता है जंजलू लिए है कि एक आदनी अपने आपको property नहीं टांकर कर सकता है कैसे कर सकता है है कि नहीं अब इसमें क्या रह गया इतने में आप एक चीज़ और देग लिए कि यह जो तो तू हिंसेल्फ है यह एड हुआ था 1929 एक पूछ दिया जाए पूछ भी सकते हैं बाई द्यान रखेरा यह अलग से एड हुआ था तो इंसेल्फ है 1929 में हां और क्या और प्रॉपर्टी मानी जाएंगी सेट्शन फाइब के अंडर और कौन कौन सी चीजें नहीं मानी जाएंगी अब क्या है भाई really persecute क्या है क्या है 20 click क्या हरा प्रॉपर्टी है कि नहीं है नहीं है लिक्ट में कि इसमें कोई डाइट्अे या प्रॉपर्टी इंट्रस्थ टांसफर नहीं हो रहा है फैमिली सेटलमेंट क्या होता है यह हाउस है इसमें तीन लोग रहते हैं ठीक है इसमें अभी तीन लोग रहते हैं अब क्या हुआ अब इन्होंने फैमिली सेटलमेंट करना चाहते हैं तो पहले से भी यह तीनों ही ओना थे इस हाउस के ठीक है ऐसे तीन लोग रहते थे अब ऐसे तीन लोग रहने लगें तो इसमें Change क्या हुआ? कुछ भी Change नहीं हुआ? किस बात का Transfer हुआ? कुछ नहीं तो इसलिए ये Family Settlement चो रहे, वो ट्राउसफर नहीं माना जाएगा Family Settlement या Family Arrangement कुछ भी कहे दो दूसरा Compromise Compromise क्या माना जाएगा? transfer माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा नहीं, मान लिए तीन आदमी की कोई firm है, ठीक, आप कंपरमाइज करके उसके तीन हिस्से किये ले रहे हैं तो ये भी, अरे भाई, पहले से भी तो उन्हीं के ownership थी, अब भी उन्हीं के ownership है, तो compromise परेंटर भी नहीं माना जाएगा चार्ड चार्ज भी नहीं माना जाएगा ये कुछ भी transfer of property नहीं है relinquishment relinquishment ये भी transfer of property नहीं माना जाएगा ठीक है, release जो होता है release ये माना जाता है रिलीज जो है वो ट्रांफर और प्रॉपर्टी माना जाता है और वो सारी चीजें जो टीपीए में चैप्टर्स में दी हुई है ठीक है वो सब ट्रांफर और प्रॉपर्टी माने जाते हैं तो चार्ज मॉन्धेश के अंदर दिया हुआ है लेकिन चार्ज अलग चीज होती है चार्ज क्या होता है कि अगर ऐसी प्रॉपर टी को वहशे चार्ज रख लो लेकिन आपको उसकी यह जाता है धिक और वो सारी चीजे जो टीपिए में दी हुई यह सब सेल है इसी लिए तो टीपिए में पूचेंच दिया जाता है चाइज बहुत जी जादा पूचा जाता है कि चार्ज इसब ट्रांफर ओपर्पर्टी और नौर आपको माल काना है नहीं यह कोई विच्षर ड्रांफर ओपर्पर्टी नहीं है सेशन 5 के अंडर ठीक है और कुछ रए गया और यह कोस्टन ओर रहता है क्या का चारानफर प्रॉपर्टि टीपिये सिबाइड ऐंडिया मालेओ कोई प्राफटी आउट साइड इंडिया है तो क्या टीपिये उस पर अपलाई होगा हां अगर मान लिए कैसे अप्लाई होगा अभान लिए दो आदमी हैं ठीकrator उनहों ने इंडियन ठेटरी एक एक हमारी प्रॉपर्टिंग लेंड मंने औसको सेल करने का यहां पर तो भय उसी खस्यांद के हिसाफ शाफ से 20b अप्लाई हो जाएगा तक है कि आप जántे हैं जिस जहां पर होता हैं वहीं का लोश दिलंस अप्लाई होता है और प्रांसर के लिए हमारा क्या है लौ तो आउर साइट इंडिया भी अगर कोई प्रोपर्टी है तो इस पर भी टीप है एपलाई होता है चलिए तो कल हम लोग पढ़ेंगे वाट प्रोपर्टी कैन नौट भी ट्रांसफर्ड ठीक है क्या का चीजे नौन ट्रांसरेबल हैं सेक्शन सेक्स बहुत इंपॉर्टेंट इससे तो आपने देगी लिया क्या कुश्चन बंदशता है चलिए ठीक थेंक यू हेलो दोस्तों कैसे आप लोग चलिए तो आठीक हम लोग को क्या पढ़ना है पहले यह बता है लास्ट लेक्चर में क्या देगा तम लोग ने सेक्शन फाइब क्या था ट्रांसफर आप प्रोपर्टी डिफाइन सौंज में आया था कि नहीं चलिए तो आठ सेक्शन 6 देख यह और भी आंवाप मतलब अभ याइब क्ली ढट द्रांसफर और प्रोपर्टी डिफाइन को हो गया त्रांसफर और प्रोपर्टी कैसे होगा ग्लश क्या क्या ट्रांसौन 0-0 सकता है ठीक है तो सब्सक्राइब बताये इसकि हैदिंग यह है कि वाट में बी ट्रांसपर अ कि बहुत important section है इसमें प्री में एक दो कुश्चन आने ही आने होते हैं और में में या तो यह पूंच लिए जाता है या लॉंग में पूंच लिए जाता है section 5 और 6 एक साथ पूंच दिये जाते हैं तो ध्यान जिर्फ पढ़िएगा क्या होता है वार में बीफ में प्रांसफ इसलदड़ बार में प्रांस फेसमीश प्रांस 6 तु यह दो सन्व खर्ड़ेशन इसलद टम्राइब धिश्ट अध्यां प्रोवाइड एक्षेप्ट प्रोवाइड अन्डिसेप्ट और एनी अधरलो पॉर टाइमिंग इंपोर्ज एनी अधरलो पॉर टाइमिंग ठीक है क्या मतलब है कि सब चीजें ट्रांस्पर हो सकती है बस बोट चीजे छोड़के जो इस एक्ट में मना की गई है या किसी और एक्ट में मना की गई है तो इस एक्ट में मना की गई है इसका मतलब जो चीजे सेक्शन 6 में मना की गई है अधर लॉज में जो जो मना किया गया हो और एक्जाम्पिल हिंदू लौ में क्या मना किया गया है प्रॉपर्टी डेडिकेटिट टू आइडल समझे की नहीं अगर किसी मूर्टी को या किसी मंदिल को तुमने कोई प्रॉपर्टी डेडिकेट कर दी अब वो ट्रांफर नहीं हो सकती मुस्लिम लौ में क्या है वक्स प्रॉपर्टी ट्रांफर नहीं हो सकती प्रॉपर्टी ओवक्स ठीक है और कहीं दिया हुआ है सीपीसी में सीपीसी में सेक्शन सिक्स्टी ये बताता है कि किस किस चीजों का अटेच्शमेंट नहीं हो सकता CPC का section 6 यह बताता है किस-किस चीजों का attachment नहीं हो सकता इसका मदलब वो चीजें transfer भी नहीं हो सकती ठीक अब यह तो other law हो गया अब section 6 में क्या दिया हुआ है section 6 में clause A से लेके clause A से लेकर और I तक है बीच में DD भी है तो total मिलाके 10 है दस ऐसी चीजें दी हुई है section 6 में जिसको हम transfer नहीं कर सकते चलिए एक एकर करके detail में देखते है पहला क्या है clause है इसको ऐसे ही याद भी करिएगा ठीक है जैसे ये clause में दिये हुए है बहुत पूचा जाता है ऐसे ही कि clause D में क्या दिया हुआ है उत्राखंड में तो काफी बार पूचा गया है चलिए expect successness क्या है भाई ये expect successness ये clause A बताता है ठीक है जब आप clause A को read मारेंगे तो उसमें क्या दिया हुआ है इसमें clause A को तीन पार्ट में बाटा गया रहा है ठीक है लिख लीजेगा इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है मेर चांस ओप सक्सेशन ठीक है बस चांस है आपका कि आप उसका सक्सेशन कर सकते है मतलब सक्सीड कर सकते है expect successness का मतलब इतना है ठीक आप जैसा कि expect successness को तीन पार्ट में बाटा गया तो देखते हैं एक एक करके इसका और ये इसका मतलब होता है यह मान लीजिए ए है ठीक है उसका एक सन है ठीक सन माले भी है अब एक हाउस है तो भाई हर कोई जानता है कि एक मरने के बाद यह घर भी के पास आजाएगा अरे अंसेस्टर प्रोपर्टी उनके बच्छों को ही तो जाती है तो यह यह बताता है सेक्षन सिक्स का क्लाउज है क्या एक जीते जी क्या एक जीते जी भी यह प्रोपर्टी किसी और को ट्रांफर कर सकता है नहीं कर सकता क्यों क्यों क्योंकि पहली बात तो सेक्षन सिक्स के क्लाउज गे में यह चीज मना की गई है अब क्यों मना की गई है इसके पीछे दो पहले मरन जाए कि नहीं? we will survive स्मझे की माल लिजये अज़े भी एक चलते अगर बी प्रापर्टी ट्रांसफर कर देता है किसी और को तो वो ट्रांसफर वाइड होगा जीजन हम लोग देख रहे हैं कि क्यों ऐसा मना क्यों किया गया है क्योंकि दो चीज़ी हैं पहला तो हुबिल सर्वाइब और बगवान जाने कौन जीएगा वाई ए जीएगा जाय जादा कि जीएगा दूसरी बाट क्या पता ये जो है वसियत में वो किसी और को लिख दे थीक है, ये डाइď विदावड मेकिंग बिल जरूरी थोड़े है, कि वो विदावड मेकिंग बिल मरे, मान लीजिए वो किसी और के नाम Toronto कर जाए है की नहीं किसी और के नाम कर सकता है कि नहीं कर सकता बिल्कुल कर सकता है, ये दो condition है जिसकी वज़ा से यह कभी कभा में में पूची गई है और प्री में भी अब्जक्टिव में आ जाती है क्या प्रॉब्लम ए था उसकी वाइफ थी डबलू ठीट है और उसकी डॉटर थी दी अब क्या होता है उसकी डॉटर जो है अपने फादर से कहती है आप मुझे एक हजार रुपए दे दी अपना अपकी प्रॉपार्टी में आधू जोथा इसका सेयर ऐस्फ प्रॉपार्टी में कि दाभिलीस कर दो थी कि मैं आपकी प्रोपर्टी में छोड़ देती हूं आप मुझे एक हजार रुपए अभी दे दीजिए क्या होता है ए अपनी डॉटर गो हजार रुपए दे लोग मैंने इनकी और प्रापर्टी में से अपना से चोड़ दिया आप क्या हुआ एक ए मलने के बाद ये के मलने के वार वह अपने क्लेम करती है अपने पादर की प्रपरटी में तो ईसकी वाई पे कहती है कि तुम अपना सेहर पहले सेही दिलीग कर चुकी हो तो तुम्हें और किस बात का चाहिए उसको दो मिलेगा यह बताय यह मिलेगा क्यों क्यों कि द्धी जो समय उसने साइन की ती वह वाइड है जब यहाँ पर वी अगर कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफर नहीं कर सकता यह के जीते जी तो डी भी कैसे कर सकती है अपना से कैसे कर सकती है नहीं कर सकती ठीक है क्या पता डी को से मिले ही ना कभी भी पहले मल जाए ठीक है तो यह जीत वाइड होगी और डी को अपन मिलेगा रही बाद हजार रुपए की डवलू जो है वाइफ जो किये वह हजार रुपए अलग से उससे क्लेम कर सकती है लेकिन उसको स्यर तो मिलेगा ही चलिए इत्याइज सहुन में आई ठीक है अब दूसा क्या है अधित जाए चांस और अफ लीगेशी चांस ऑफ लीगेशी क्या है अरे भाई वही है जो उपर है अब यह थे मिलेशन होता है वो थोड़ा लोग होते हैं उनके जिलेशन में कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके कोई नहीं होता मतलब कोई भी आउलाद नहीं होती बच्चे नहीं होते तो वो क्या करते हैं व मैं सारी प्रम्पर्ट। उम्हें देखे जाओंगी है अध्यषय वह पास अपने आपा आप ये नहींगा हैं तो इसमें क्या ओभाई उन्होंने अपनी बसीव प्रापर्टी मेरे नाम करें तो क्या वह ट्रांसर कर सकता है और इसमें कैसे कर लेगा isn't कि यम्यद्त देख रहे हैं यह भी ट्रांफर नहीं कर सकते क्यों इसमें भी पता तुम जादा तर्जी और दूसरी वास कि आपके नाम पर वसीयत की है वह लाक वसीयत है नहीं है अब माल निये पहले तो इसमें आपके नाम पे बसीयत कर दी कि यह बेटा मैं सारी प्रॉपर्टी तुम्हें दे के जाओंगी और वो मरने से पहले अपनी बसीयत चेंज कर सकती है ना अब उसने चेंज कर दिया तो भी तो आपके पास नहीं आएगी इन दोनों पाँदि अध्या आपके सब्सक्राइब कर दोना जाता है इसको भी आप ट्रांसफर नहीं देज़ा हैं तीसरा क्या है कि अधर पास्षी ऑफ लाइग नेचल कि अधर पॉसीलिटी और लाइग नेचल जिसमें क्या है तुम भी यहीं है बस चांसे हैं कि ढुब जी सकते हो या पा सकते हो चांस ऑफ़ और गिफ्ट तुम कहोंकि मुझे गिफ्ट में वहां इतना मिलने वाला वह तुम्हें देदूंगा या छांस टु बिन यह लौटरी कि भाई मैं लॉट्री जीत जाओंगा उसमें से तुम्हें दे दूँगा ठीक है चांस तु विन रिवार्ड ठीक है अब भाई साथ बहुत अच्छे एक स्पीकर साव है वह स्पीकर है आपके मतलब law college में अब उन्होंने क्या का कि देखो तुम तो बहुत अच्छे मूटर हो ही तुम तो मूट कोट में जीती जाओंगे तो वह पहले से ही कॉंट्रेक्ट कर लेते हैं कि मैं मूट कोट में जब 10,000 रुपए ज क्या सकते को से बना प्यक्रादद अच्छे में अध海। इसम्हें क्या इसमें कर दोटेशे सरी दो सश् करें जीज़िए वा है। armpitty जाएं मैं वैसे बहुत सब्सक्राइटि पर्डिनाद दिखरा एक नहीं पुन्ना बगद्रीनाथ प्रसिस पुन्ना पहला के लिखिए इसमें क्या लिखना है आपको देखिए फ्यूचर ओफरिंग इन टैंपिल इस ट्रांस्परेवल प्रोपर्टी बिकॉस इट इस सर्टें डैट ओफरिंग इन फ्यूचर विल कॉंटिनुड दो इस कॉंटिनी मे क्यां इसमें आए कि नहीं है कि फ्यूचर ओफरिंग जो होगा वोतों फ्यूचर ओफरिंग इने मंदिर में चड़ावाय आता ही रहेगा आप चाहें पम आए यह बात अलग है कम जादा हो सकता है लिकिन आएगा जबूर्योफ है वाद्री बद्रीनात बश्रित पुन्ना अग्दुल गफूर बसे अग्दुल रजाग क्या हुआ इसमें यह अभी लास्ट यह हिमाच्चा पूछा गया तो 2018 या 2019 में ठीक है अब्दुल गफूर बसे अब्दुल रज्याग बस आपको यह द्यान रखना है यह स्पेक सक्षेशन का केस है और इसमें यह बोला गया था इस्पेक सक्षेशन जो है वो मुस्लिम लौपे भी अपलाई होता है ठीक है कि यह समझ में तो आ रहा है कि आहीं रहा ह अगर यह राइट ओजी एंट्री लाओद भी अगर आपको अगर मान लीजिए उसमें आता क्री में आता है तो ऐसे लिखके आएगा इस्पेक सक्षेशन कहां दिया हुआ है 6A में 6B में 6C में के 6D में ठीक है तो क्योंकि पूरा सब्क्लाउट को लिखके आएगा नहीं है कि नहीं तो आप ऐसे ही याद कर लिजिएगा अब मेर राइट ओफ ली एंट्री क्या होता है यह भी आप ट्रांफर नहीं कह सकते है अब मान लीजिए A ने कोई प्रॉपर्टी B को दी लीज पर ठीक है तीन साल के लिए और साथ में एक कंडिशन लगाई ति अगर तुमने इसमें कोई भी कुवा हुआ खोदा ठीक है कोई भी लैंड में उस जमीन में अगर तुमनें कुवा हुआ खोदा तो मैं तुमसें ग्वाइश ले लूंगा ऐसा उसने विछ मैं कंडिशन लगा के बी को दे अब क्या हुआ बी ने उसमें पूहां कोद दिया कंडिशन का वालेशन किया अब क्या होगा यह ूच्छक्च ता है को तुम के सकता है कि कि ईलच के लाई आउफ आप दुबारा पजेशन ले सकते ना यह राइट सिर्फ आपके पास है ठीक है यह राइट आप किसी और को सी को ट्रांफर नहीं कर सकते इतनी सी बात कहना चाहता है मैं राइट ओफ दी अगर है कोई कंडिशन है तो आप खुद लीजीए किसी हैड परसंसे नहीं कर सकते कि तुम पजजिशन राइट ओफ री आट इंट्री तुम इस्तमाल कर लो और कुछ है इसमें होद तो कुछ है नहीं लाउशी क्लासी क्या है इसमेंट इसमेंट एपार्ट प्रॉम डामीनेंट अरेटेज क्या वाई मतलब राइश यह एक फेमस लाइन है वो याग दरती है आएगा इसमेंट आलवेज गो विद डामीनेंट हरेटेज इसमेंट राइड आल्वेज गो विद डॉमिनेंट हरिटेज क्या मतलब है इसका कि आप किसी को खाली इसमेंट राइड खाली इसमेंट ट्रांक्पर नहीं कर सकते कैसे समझेंगे देखते हैं पहले ये समझिए माल लिए ये ये का हाउस है ठीक है ये इस हाउस क्या है ये एका हाउस है और एके हाउस से रोड तक जाने के लिए ठीक है एके हाउस से रोड तक जाने के लिए जो रास्ता है वो बी की प्रापर्टी से जाता है ठीक है समयारी बात की नहीं ये एका हाउस है और इसके हाउस से रोड तक जाने के लिए रास्ता जो है वो बी की प्रॉपर्टी होते हुए जाता है तो यहां पर इसका जो इस यहां जाने का जो राइट है उसको राइट आफ वे कहेंगे है की नहीं राइट आफ वे कहेंगे यही राइट आफ वे इसका इसमेंटरी राइट हो जाएगा इसमेंटरी राइट हो जाएगा ठीक है इसी को हम इसमेंटरी राइट कहेंगे इस राइट आफ वे से जो की इसका बी की प्रॉपर्टी में है और एक हाउस को इसको हम डॉमि कितनी वात सम्झ में आ रही है आपको अब फिर से समझिए यह एक हाउस से जो में जोर तक जाने की रास्ता थी वह बीगी प्रापरटी होते हुए चाहिए धीक है तो जो बीगी प्रापरटी में इसका डाइट ऑफ वे हो गया दिए वहां से जाने का राइट हो गया अब क्य और जो यह इसको डॉमिनेंट हरिटेज कहेंगे तो अब यह क्लाउस यह कहना चाहता है इस सिर्फ आप राइट ऑफ वे यह राइट ऑफ वे किसी और को ट्रांफर नहीं कर सकते कि तुम सी से कह दो कि देखो यहाँ जाने का मेरा अधिकार है वो तुम ले लो नहीं कर सकते ठीक है लेकिन अगर तुम किसी को पूरा हाउस ही बेज देते हो डॉमिनेंट हरिटेज बेज देते हो यह पूरा हाउस बी को बेज देते हो तो बी के पास यह भी राइट आ जाएगा राइट ऑफ वे ली तौन में आरी बात की नहीं क्या है इसमेंट एपार्ट प्रॉम घ्रीटेज चैंशा चरकी ने पास एह और रहा है मोज़ को भी आप पने में इसमेंट अपने ये आप उसके पास पहुंच जाएगा मुझा ही बस Muk और यह यह प्रोपरिटी दिए गई आपको कोई चीज दिए गई जिसमें आपका इंट्रेस्ट जो रिस्टिक्टिड है ठीक है यह नहीं कि आप कुछ भी करो कहने कौन कौन सी चीज़े होती है एक्जामपिल इसके देखिए बहुत सारी चीज़े जो क्लाउज में भी दी हुई है अलग से वो भी इस डिस्टिक्टिड इंटरस्ट में आ जाएंगी देखो जैसे की राइट ओफ प्रियम्शन राइट ओफ प्रियम्शन इसी का एक्जामपिल है इसको आप ट्रांस्फर नहीं कर सकते दूसरा सर्विस टैनियोर ठीक है जिलीजियस ओफिसेज ये सब इसके एक्जामपिल है जो डिस्टिक्टिड इंटरस्ट में आते हैं ठीक है और इसके लावा क्या है ओफिस ओफ मुतावली ठीक है महन्त ओफ मठ किसी मठ का महन्त ठीक है और क्या हो सकता है और बताइए और आपका मेंटेनेंस मेंटेनेंस अलग से भी दिया हुआ है लेकिन इसमें भी आता है मेंटेनेंस ठीक है यह सब चीज़ें हैं जो restricted interest में आ जाती हैं जिने आप transfer नहीं कर सकते किसी और को अब माल वीजे कोई university मुझसे अगर contract करती है कि आप मेरी university में पढ़ाईए ठीक है तो क्या मैं वो किसी और को दे सकता हूं क्या मैं यह कह सकता हूं कि नहीं यार तुम पढ़ाओ यार मेरी प्रोफेशनल स्किल पर इन सब चीज़ों पर दी गई है ना ऐसे थोड़े तुम किसी को ट्रांसर कर सकते हो और एक सिंपल इसका एक्जामपिल समझी है ठीक है मान लीजिए एक पास एक लैंड थी ठीक है उसने क्या किया वह लैंड बी को वन वीक के लिए दी है कि वह वह लिए तुम यह लैंड इस्तमाल कर लो मैं तो किसी होटल में अपनी बेटी की साधी करूंगा ठीक है नहीं कर सकता क्यों कि पर्टिकुलर परपस के लिए आपको दी गई है ठीक है आप किसी और को ट्रांसर थोड़े कर सकते हो अगर आप इस लैंड का सकते हो तो सिर्फ अ राइट टूफ्यूचर मेंटेन्स दी डी क्या है यह राइट टूफ्यूचर मेंटेन्स ये तो आकर देखा ही होगा लाउस दी डी राइट तो फीचर मेंटेन्स क्या होता है बाई साब ये राइट टो फ्यूचर मेंटेनेंस क्या है एक बार ये पूचा गया उत्तराखंड में कि ये कब जोड़ा गया 1929 में जोड़ा गया ठीक है कब जोड़ा गया 1929 में लाइट टो फ्यूचर मेंटेनेंस भी ट्रांसफर नहीं हो सकता है जब यहां पर फ्यूचर इस्तमाल किया गया है इसका मदलब पार्ट मेंटेनेंस अलाऊड ठीक है रूट मेंटेनेंस अलाओ लगंगे मैंटेनेंस सब्सक्राइब नहीं कि यहां तो पार्टी आति मिल अक्षिश्चर कर ले तो क्या होता था किसमें हाइठिकोट के लग अलग वी थे एक कईता देखो पार्टी इस ने खुद मेंटेनेंस किया है वह ट्रांसफर हो सकता है दूसरा हिप इसने मेंटेनस करने के लिए क्लावोश डीडी जोड सब्सक्राइण जिसमें यह बोला गया कि future maintenance चाहे वह और द्वारा हो चाहे खुड डिसाइड किया हो ट्रांसफर नहीं हो सकता लेकिन पास maintenance है पहले से मेर राइट तूशू क्या है कि अगर आपके पास मेर राइट तूशू है अब क्या होता है इसमें दो टाइप के होते हैं क्या अगर कोई भी uncertain और indefinite अमांट का कोई भी आपको राइट तूशू है इन दोनों केसिस में क्या होता है जो डैमेजल होता है वो अंसर्टेन होता है और इन डैपनेट होता है यह नौट ट्रांस्वेगल इनको आप ट्रांस्वर नहीं कर सकते ठीछ है लेकिन अगर सब्सक्राइबबी में एक्सक्राइब लोग क्या एनने अगर कोई आपके पास राहट है करने का किसी को पर केस करने का और वो अंसर्टेन या इंडेपनेट अमाउंट पर है जैसे ब्लीच और कॉंट्रेक्ट और टॉट में होता है तो उसको आप ट्रांफर नहीं कर सकते कि तुम केस करो किसी ने आपके ओपर डिफेमेशन किया है ठीक है तो आप उसे पचाहजार मांगते हों तो यह पचाहजार रुपए और डिफेमेशन का केस आप भी को करना पड़ेगा यह नहीं किसी थ्याट पर देखो उसने मेरे पर डिफेमेशन किया है एक डिफेमेशन आर्टिकल छापा है तुम केस करो और तुम पैसे उससे ले लो ठीक है ऐसा नहीं हो सकता क आएगा इसने घुर्ट हो जाएगा कि और कुछ है अब क्या होता है एक यह जोड़िस में पूंच जाती है उप मैसने प्रॉफिट क्या होता है मालूम है बताईए भाई मैं सुने प्रॉफिट CPC में भी दिया हुआ है बताईएगा मैं सने प्रॉफिट CPC में Defination clause में कहां पर दिया हुआ है मैं ते प्रॉफिट क्या होता है माल लिए किसी ने एक आदमी पर जो किये इसको अगे ने एक हाउस था जिसमें बी का पजेशन था था फिक पजेशन किसका था बी का तो क्या किया एने इस हाउस में अपनी ओनर्शिप क्लेम की फिक अब तीन साल बार वो केश जीद गया फिक तीन साल बार यह केश जीद गया और यह हाउस उसने ले लिया अब जो तीन साल में बी ने इस प्रॉपर्टी से जितनी भी इंकम हुई होगी उसे ठीक है तीन साल के अंदर इस प्रॉपर्टी से बी को जितनी भी इंकम हुई होगी उसको हम मैसने प्रॉफिट कहींगे ठीक अब क्या यह यह वाला कि लाउसरी की क्या बोलना चाहता है यह जो जाइट ओफ मैसने प्रॉफिट है इसको क्लेम करने का वह किसी थैट परसन को नहीं दे सकता किसी से कहे दे कि देखो पजेशन तो मैंने और सिप तो इसके ले लिए अब मैसने प्रॉफिट जो है वो तुम ले लो इससे ऐसा नहीं हो सकता अगर मैसने प्रॉफिट चाहिए एक खुदी क्लेम कर सकता है किसी और को ट्रांसफर नहीं कर सकता तो क्लेम आप मैसने प्रॉफिट भी नौट ट्रांस प्रेबल यह भी ट्रांसफर नहीं हो सकता अदिशन बियार चलिए अब क्या है अंग है कि लाउस बीर पबलिक और नीस बबीर दुटर्पी तो कि अपक्या यह क्या अपक्या फॉब्लिक ऑफिसर चैलरीर पबलिक ऑफिसर टास्ट्रेवल है नहीं अरे भाइक कला आप जज बन जाओ ए तो कि आप यह कह सकते हो यार ज में मजा नहीं आ रहा मैं तो लिटिकेशन करूंगा ज़स्ट की नौकरी जो है पोस्ट जो है आपने छोटे भाई को देता हूं नहीं कर सकते आप है कि नहीं क्यों आप भी जानते हैं कि वह किस पे आपकी क्वालिफिकेशन पे नौलिज पे आप इन सब चीज़ों पे डिप अब कर देखो मैंने बार तक मैं पोड जाता हूं लेकिन मुझे तो मिलेगी नहीं किसी और को जाती है तो आप मन से काम नहीं करोगे बिल्कुल नहीं करोगे और क्या तो इसलिए वह आप ट्रांसफर नहीं कर सकते हो तो अच्छा एक प्रॉब्लम बताईए माल लीजिए आपके अपके बड़े भाई ने आपके ओपर इसमें बहुत खर्चा किया अब क्या हुआ आपने अपने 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 प्रॉब्लम बताईए कि जब मैं जजबन जाओंगा तो मैं अपनी सेल्दी में से कुछ अमाउंट आपको दिया करूंगा तो क्या यह अनंधाया वर्शिस सुफबाराव इसमें यह कीचीज हेल्ड हुई थी कि अगर वो सटेन अमाउंट देना चाहता है अपने सेल्दी में से तो वो दे सकता है क्यों अरे बाइव जरूरी थोड़ी वो अपने सेल्दी पूरी सेल्दी थोड़े दे रहा है अपनी सेविंग म क्लाउस एप को एफेक्ट नहीं करेगा एक सब्सक्राइब बात की नहीं चलिए अब आगे क्या है कि एक दो क्लाउद और रहे जाना जी है एच है आई हो क्लाउस जी क्या कहता है क्लाउस जी कहता है आपका पैंसर एंड स्टीपेंड आगे अब कि असी तरीके से जो पैंसर नो स्टीपेंड है जो आप मीशी के लोग मिलती है वह भी ड्रांसरेवल नहीं है ठीक ट्रांसांसरेवल होने के साथ साथ सेक्शन सिस्टी में यह भी दिया हुआ है जिसका अटेच्पैन्ञेन भी और इसका अटेच्मेंट भी नहीं हो सकता अब क्या रहे गया अब रहे गया आपका एच क्या कहता है हाँ जी एच बोलता है नो ट्रांसफर कैन वी मेड इसमें तीन चीजें दी होई है कि कब-कब ट्रांसफर नहीं हो सकता पहला इसका अगर वह नेचर आफ इंट्रेस्ट को एफेक्ट कर रहा है तो ट्रांसफर नहीं हो सकता और एक्रांपिल आप कह रहे हैं कि देखो घर को तो मैं यह घर तो तुम्हें बेच रहा हूं लेकिन इसकी जो इसके अंदर जो एर आति है इसमें जो नहीं वेस्ट उप सकता ना है यह कि नहीं यह n islands रोगया न तो इस टाइब के चाच्शेंल और और लोते हैं दूसरा और उन्लौफुल अब्जेक्ट कंसिडेशन के लिए ट्रांसफरी तो यह बोलना चाहता है यह आप ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं कि नहीं लिख लिए नहीं कर सकते लिख लीजिएगा कि यू क्याérique कि यस लिए ज्लए क्रम्राइब पर जो अब पारसी क्या क्या आइब क्या है कि वोलता है कि लिए डिस्क्वालीफइड हो गया है कि इस सेक्षन में इन लोग को क्वेड़ शहने कर सकते हैं अब आधिक तो इसमें नहीं कर सकते हैं तीन लोग दिये हुए हैं आई में कि जो जो ट्रांफर नहीं कर सकते कौन कौन टेनेंट है विन एन अनौथ्राइज राइट ऑफ अप्कुपेंसी फॉर्मर ऑफ एस्टेट इस्पेक्ट ऑफ डिफॉल्ट है इन पेइंग रेविन्यू तीसरा कौन है दा लैसी ऑफ एस्टेट ही कहिए तीनों है ऐसे आप लोग नोग प्याइब लिखा था सेक्शन से ठीक है ना देखा हो तो आप लास लेक्शर देख लिएगा चलिये तो आद देखेंगे सेक्शन 7889 देखें चैनों में अगर प्री के पॉइंट आव यू से देखें तो इसमें सिर्फ डारेक्ट पूछा जाता है तो आपको सिर्फ याद कर लिएगा ठीक है और वैसे में कभी कवार यह सौड में पूंच दिया जाता है ठीक है तो चलिए एक और हम लोग पढ़ लेते हैं देखेंगे सब चीज़ें हम लोग मतलब कुछी चीज़ें हैं जो बिल्कुली नहीं पूछे जाते हैं प्री में और मेंस में उनको नहीं देखेंगे वैसे हम लोग सब चीज़ें एक वाद देख लेंगे ठीक है चलिए 7 पर आता है 7 बोलता है person competent to transfer कहने का मतलब है कि कौन transfer क कर सकता है यह section 7 में दिया हुआ है पहले रीड मारते हैं इसको फिर आपको समझाते हैं क्या है every person competent to transfer तो every person competent to transfer है ना इस पर लाइन खींच के आप लिए section 11 of Indian contract act क्योंकि who are competent to contract कहां दिया हुआ है section 11 में तो every person competent to contract and entitled to transferable property और authorized to dispose of transferable property not his own यह authorized to dispose of transferable property not his own इस पर लाइन करके लिख लिएगा side में कहीं for example agent under power of attorney authorized to dispose of transferable property not his own इस पर लाइन करिए और इस पर लिख लिजे for example agent under power of attorney अभी आपको समझाएंगे tension मत लीजिए पहले लिख लीजिए इच कंपेंट्ट्रांफर सच प्रोपर्टी एदर wholly or in part and either absolutely or conditionally in the circumstances to the extent and in the manner allowed and prescribed by any law for the timing in force देखेंगे section 7 क्या बताता है यह वो आदमी जो content to contract हो ठीक है content to contract देखना है कहा जाना पड़ेगा section 11 of Indian contract ठीक और वो आदमी जिसकी प्रोपर्टी तो नहीं है लेकिन उसे पावर दे दी गई है कि तुम transfer कर सकते हो जैसे कि हम लोग ने लिखा for example agent under power of attorney आपने सुना होगा सुनते रहते होंगे कि कि अमिताब बच्चन ने यहां पर खेत लिया लखनू में खेत लिया ठीक है तो यह सब देखते हैं तो कि अमिताब बच्चन खुद आके जैसे कि आप जानते कोई property खरीद होगे तो आपको तैसील में ही जाके उसका स्टेशन होगा और सो भी वही के ही तैसील में जहां पर प्रॉपर्टी है तो क्या मिताब बच्चन साब लखनू जाके उसको जाजिस्ट्री करवाएंगे क्या क्या वो लाइन में लगेंगे इतना टाइम है उनके पास और पॉसिबल है वहां पर भीड लग जाएगी तो बड़े बड़े लोग क्या करते हैं अरे बाई अपना एजेंट पॉइंट कर देते हैं उसे पावर ऑफ हटोर्णी दे सकते हैं कि तुम मेरे भी आप पर खरीज सकते हो या मेरे भी आप बेश सकते हो ठीक है तो वह आके उनके भी आप पर प्रॉपर्टी खरीद लेता है चलिए तो इसे है तो इतना ठीक है और अब अधर हो ली और इन पार्ट पुरी तरीके से या पार्ट में एपसलूटली और कंडीशनली कंडीशन भी लगा लेंगे सब आंगे चीजें सब दिवी है एकदम के लिए रोती जाएग अभी आप पस इसको पढ़ लिए तो जब 11 को आप देखेंगे उसके साथ साथ सेक्शन 11 ऑफ इंडियन कॉंट्रक्ट एक और एक दो चीजे और जो चीजे इसमें मतलब टीपीए में जो जो चीजे जरूरी है उन सब को जब हम एक साथ देखेंगे तो यह पांच एजन्सियल निकल के आएंगे कि एजन्सियल ऑफ ए अधियर और टांस्फरी यह तीनों चीजें बूस्ट एग्जिस्ट ऑन दीट ऑफ टांस्फर टीक है जिस प्रॉपर्टी वो ट्रांस्फर करना चाहते हैं तो यह जो है यह आपका ट्रांस्फर हो जाएगा कि और आधिकर्स हो जाएगा जो प्रॉपर्टी खरीद रहा है या जिसे जो भी कुछ आफिप्र यह की ठीक यह की थी वह को दे रहा एत्व फॉपर्टी हो जाएगा मालुम तो आपको ट्रानस्फरर को मतें तू ट्रानस्फरर का सबस्ट कूल रिली कैस में यका की तीपी यह यह ये च्था टर तंड गूेंटN inhabit इनकंपटेंट ना हो किस सेंस में अभी बताएंगे आपको अगर अगर आप गिफ्ट कर रहे हैं तो यह सब चीजे अगर जरूरी है तो इन सब को यह भी फॉलो करना पड़ेगा चलिए अब इसमें जड़ा देखते हैं देखिये अब ट्रांस्फरर जो है वो कमटेंट होना चाहिए इसका मतलब क्या है कि ट्रांस्फरर मस्ट भी वो सेक्शन 11 को फॉलो करना चाहिए थिक क्या है कि वह मेजर हो ठीक माइनर ना हो कि हो इस चीज़े होनी चाहिए लेकिन ट्रांस्फरी के केस में ट्रांस्फरी के केस में जरूरी नहीं हैं कि वह थ겠습니다 माइनर भी हो Are प्र जसकता है अनसाउंग माइब्ग उसकता है तो आप तब कहेंगे किसका मतलब क्या है not be declared as incompetent लौ में इनकमपरटेंट उसे किया गया हो जैसे कि आप इसी का सेक्षन पीपीय का सेक्षन 166 देखें क्या दिया हुआ है उसमें उसमें यह दिया हुआ है कि एक्स नेवल क्लेम केकेसिज में जो कोर्ट ऑफ जस्टिस से जो लोग ह होंगे जैसे कि जजेज एडवोकेट यह सब लोग एक्सनेवल क्लेम में ट्रांसफरी नहीं बन सकते एक वाल देखिएगा एडिंग आप क्या दिया हुआ है क्या है इंक इन कैपेसिटी ऑफ ऑफिसर्स करेक्टेट विद्धा पॉर्ट ऑफ जस्टिस इन केस ऑफ एक्पनेवल क्लेम ठीक है क्यों क्योंकि बाई मना किया गया है तो इस टाइप के लोग हो इसमें मना किया गया अना कि यह बोला गया है कि वह कंप्टेंट परसन हो ठीक है कंप्टेंट होने कोई जरूरत नहीं है तो इसका कहने मतलब है कि माइनर अंसाउंड माइंड यह लोग क्या हो सकते हैं यह लोग पर चेसर भी हो सकते हैं ठीक है जोनी भी हो सकते हैं ठीक है मॉड गेजी भी हो स इसमें केस और था, कौन सा केस था भई, मलिका अर्जुना, मलिका अर्जुना वर्शिस मरियप्पा, इसमें क्या हुआ था, इसमें एक आदमी ने अपने बेटे के नाम से प्रॉपर्टी ली, माइनर संथा उसके नाम से प्रॉपर्टी ली, ठीक, और कुछ टाइम बाद उसने वो प्रॉपर्टी बेच दी, जैसे कि आपको पता होगा, कि अगर माइनर के नाम पर प्रॉपर्टी है, और उसका गाजियन, चाहे लीगल गाजियन और चाहे कोई भी अगर उसको बेचता है, तो उसे कोट की परमीशन लेनी पड़ती, अंडर सेक्शन 8 और माइनर्टी अंगाजियन से पैक, ठीक, लेक सेक्शन 7, चलिए तैसे सेक्शन 8 नि athletes कि अपरेजन और क्रांफर, सेक्शन 8 क्या बोलता है, कि अचलिए और क्रांफिर्ट्र करते हैं, तो उसका क्या होगा, तो आप अपको अरफ क्या होगा, effect of transfer क्या होगा चलिए इसको रीड माते हैं अलेसे डिफरेंट इंटेंशन इज एक्स्प्रेज और नेस्रेली इंप्लाइड जब तक दोनों पार्टी ने कुछ और ना लिखा हो उसमें तब तक ठीक है कुछ और उन लोग ने इंटेंशन डाल लगी कुछ और इंप्लाइड लिख रखा है तो बात अलग है उसको साइड में कर दो आप अभी यांस पढ़िए ट्रांफर ऑफ प्रॉपर्टी पासेस फोर्थ विट्टु दा सब्सक्राइड लिखा हुआ उस पर लाइन करके लिए एट प्रिजेंट नौट इन फ्यूचर मतलब उतने सारे इंट्रेंस जो समय उस प्रॉपर्टी पे हैं वह सारे इंट्रेंस उसी समय ट्रांफर हो जाएंगे उसके साथ चलिए क्या है मतलब जैसे कि आप लोग जानत सब्सक्राइब कर लोग क्या है इसन के साथ ऐसा नहीं है तो तो फिस सारे राइट ट्रांफव में रचांव हो जाएंगे P चलिए एंद दिणि लीगल ऀंसिडेंट डिरैंड चलिए पहला पड़ प्रॉट्टे इंग्ड psychologists पे-पनेटेंड टू-अब वह वह जो लीगल liंसिडेंट्व फैसे आंड ठेस्स के थ complètement पढ़ायता मैंने section 6 में section 6 का clause C देख लेना अगर मेरा lecture देखा हो तो वह देख लेना अगर कोई ट्रांसफर कर रहे हैं तो लेंड के साथ साथ उसमें जो इसमेंटरी राइट होगा वह भी ट्रांसफर हो जाएगा उसके साथ साथ रैंट प्रॉफिट देर और अक्वाइरिंग अफ्टर ट्रांसफर अगर प्रोपर्टिज लेंड वह रैंट या प्रॉफिट कोई आता है तो वह भी ट्रांसफर हो जाएगा ठीक है अगर बाई किसी को आपने अपना घर बेचा ठीक तो आप उसमें को किरायदार रहते हैं तो किसको रेंट देंगे जो नीव उनर होगा उसको देंगे आपको थोड़ी देंगे कि आपने गडर तो भेज दिया लेकिन वो जो है अगर अगर आप एक सब्सक्राइब उसमें लिख दें कि देखे वाई मैं आपको प्रॉफर्टी तो बेच रहा हूं लेकिन जो इससे तो इसके साथ साथ जो भी कुछ चीज़ें उसमें घर में अटेस्ट रहे हैं उस लेंड बहुत वह वी सारी चीज़ें एड़ अगर कोई मशीन्री है जो इसी मसीन है जो जमीन में गड़ी हुई है जमीन में असेंबल की हुई है तो उसके साथ साथ उसके movable जो parts होंगे वो भी सारी चीज़ें आपको देनी पड़ेंगे उसे ठीक है यह नहीं कि जितना उसके जमीन पर गड़ा हुए वही अरे उसके कुछ agentials part हैं जो movable होंगे माल लीजिए उसकी कोई soft copy है माल लीजिए कोई ऐसी असीन है जो किसी software से चलती है वो software तो माटेस नहीं है तो आपको software भी देना पड़ेगा उसका ठीक है एंड प्रोपरटी जो हाउस अगर कोई वो प्रोपरटी घर है अगर उसके साथ लेंड के साथ साथ इसमेंट राइट होता है और हाउस के साथ साथ भी इसमेंट राइट होता है जो उसका रेंट आएगा वो भी एंड उसके ताला चावी गेट दर्वाजा सब चीज़ा ट्रांफर हो जाएंगी है कि नहीं एक घर को अरे आप कि जित घर खरीदते हैं तो ऐसा थोड़े है कि घर बेचने क्वाद आप जो है जिसने बेचा वो गेट खोल के ले जाएगा क्या विंडो खोल के लिए जाएगा इसा आप करने देंगे नहीं अरे इंप्लाइट ली है घर खरीद है उसके साथ से यह साइट चीज़ें उसी में रहेंगी यह तुम थोड़े ले जाओ कि उसमें से ठीकर फर्नीचर के साथ प्रहाण देखके उसमें लुंगा छब्टि быстр लेकिन जितनी चिज़ें पर्मेंनट फर्म में में ऑस आपको करने पर्म में पर्मेंनट फोर्म में इस पारेगों सो सव नाना meses और घ्रव में not transfer to the transfer but not areas of interest occurred before the transfer अब क्या हुआ अगर कोई debt है या actionable claim है तो उसके बो भी सब transfer हो जाएगा उसके साथ जो चीज़ आएंगी बो भी लेकिन अगर कोई उस पे जो वो है debt पे ही कोई interest है जो transfer होने से पहले का बन जा है ठीक है अगर कोई property कोई income है या कोई money है ठीक है किसी को पैसा ब्याज पर दे रखा है ठीक है तो जिस दिन से transfer हो रहा है अगर मैंने वह पैसे कर दिया कि बाई उस पर एक लाग रुपए है और उस पर पांच परसंट ब्याज लेते हो उससे वह तुम लेगा हो ठीक है तो एक लाग रुपए है और जिस दिन से मैं transfer कर रहा हूं उस दिन से उसकी ब्याज जो नया honor होगा उसके पास जाएगी इतनी सी बात करता है तो यह ऑपरेशन और ट्रांफर अगर ट्रांफर करते तो उसका एफेक्ट क्या होगा यह बताता है चलिए section 9 section 9 देखते हैं चलिए section 9 देखते हैं क्या बोलता है देखिए section 9 बोलता है oral transfer actually में बताता है कि mode of transfer क्या होगा oral होगा कि writing में होगा भाई कोई चीछ transfer कर रहा है तो उसका mode क्या है राज writing में transfer करें कि orally बोल दें ठीक है तो section 9 की heading जरूर oral transfer है लेकिन यह mode of transfer बताता है क्या है transfer of property may be made without writing in every case in which a writing is not especially required by law section 9 simple यह बात करता है कि देखो भाई अगर कहीं पे भी उस transfer का registration नहीं दिया हुआ है कि registration of इन राइटिंग में transfer करना जरूरी है तो आप oral transfer कर सकते हो मतलब general rule यह है कि हर चीज और ट्रांसफर हो सकती है except कहीं पे इन राइटिंग दिया ना हो कि भाई यह राइटिंग में transfer करना पड़ेगा अगर expressly कहीं पे नहीं दिया हुआए कि इसका transfer । ये और ट्रांसफर होगा general rule ओर ट्रांसफर कहीं दिया हुआ है कि राइटिंग आइट इसके हिसाब आप से कहां कहां दिया हुआ है कि चांफर जो है राइटिंग में ही होगा यह हमने लिख लिया है देखिए जिस्ट पने प्रोपर्टी अगर आप किस्वी प्रोपर्टी के गिफ्ट कर रहे हैं फिर चाहें उसका वेल्यू सवह हो चैना कुछ भी हो क्छिटेशन में डिया हुआइगी इसका लिट्राइट कमपल सरी है इतनी चीजें हैं जहां में डिटीट्राइट अब प्रॉपर्टि अगर किसी खरल प्रॉपर्टि कर रहे तो सक्षा लिट्राइट क्रणा पड़ेगा अगर आप किसी भी इमोल प्रोपर्टी का सेल कर रहे हैं जिसकी वैल्यू वैल्यू जो है वह ज्यादा उसकी वैल्यू है तो सेक्शन 54 यह कहता है इसका भी रैस्टेशन कराना पड़ेगा रैस्टेशन का मतलब इन राइटिंग में ही तो हो गया अब लीज अगर कोई भी ल है एक साल से ज्यादा ठीक है एक यह टू यह है या मोर दैन वन यह है तो सेक्शन 107 यह कहता है इसका भी रैस्टेशन आपको करवाना पड़ेगा समझ में रहा है कि नहीं अरे भाई लीस क्या होता है कि भाई लीस पर तो महने वर के लिए भी दे सकते हैं छे महने के लिए ठीक है तो अगर आप 11 महने तक देंगे ठीक है शाल वर का आपने दिया तो ड्रीश्टेशन आपको करवाना पड़ेगा यह तो यह तो यहां रहाए चलके कि भई हां इसमें राश्टेशन कंपल्सरी था अजन दो other kind of mortgage जम्हां कंपल्सरी है चाहें वह वेल्यू 100 हो चाहें 100 से ज्यादा हो इसकी कि अब एक्सेप्ट मॉट्गेज बाइड डिपॉजिट ऑफ टाइटल इड में कभी रेश्टेशन नहीं होता कि सिंपल मॉट्गेज में चाहे प्रोपर्टी सौर रुपए से कमकी हो तब भी रेश्टेशन करवाना पड़ेगा आपको ठीक है अधर काइट के मॉट्गेज में हमें सौ से ज्यादा प्रोपर्टी होगी तो रेश्टेशन करवाना पड़ेगा बात समझ में आई एक्स्चेंग अगर वह सौर रुपैस ज्यादा की प्रोपर्टी को अगर हम एक्स्चेंग कर रहे हैं किसी आदमी से तो सेक्शन बन कि एकम वड़ाने पड़ेगा समयल जाएं बताएं कि में थिट्रेशन क्या होता है ठीक है चलिए अब अगर जिसमें बताये जह कहने मतलब इम्सेंटी कंपल्सरी है फिर सब्सक्राइब हम डाइटिंग में कर लेते हैं तो क्या हो गाय जाएगा ठीक है और वहाइब ममाना या आइटिंग में दिया हुआ है किसी सेक्षन में कहने मतलब है अगर मैंने किसी को गिफ्ट किया ऐसे ही ओरली ठीक है कि मैं तुम्हें यह प्रॉपर्टी अपनी किस्ट करता हूं मैंने ओरली कह दिया तो क्या माना जाएगा नहीं क्यों अरे भाई 123 बोला है रेस्ट्रेश हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग चलिए तो टीपेफ हम लोग का कहा तक हो गया था सेक्षन 9 तक हो गया था ना चलिए आज हम लोग पढ़ेंगे 10 11 12 17 ठीक है क्योंकि इनको एक साथ ही पढ़ना पढ़ेगा तभी आपके समझ में आएगा पूरा कॉंसेप्ट जो है यह इंटर इलेटेड है आपस में ठीक है तो इनको हम लोग एक साथ पढ़ेंगे समझ में तो आ रहा है ना आपके एक बात और की देखिए कुछ लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि सलेबस जल्दी कंप्लीट करा दीए भाई मेरी भी कोशिस यही है कि भाई क्योंकि सारे एक्जा लेकिन उसके लिए क्या करना पड़ेगा आप लोगों को और अपने दोस्तों से भी यह सेयर करना पड़ेगा वो क्यों देखिए हर चीज के पीछे एक रीजन होता है इसके पीछे क्या रीजन है देखिए अगर ज्यादा लोग चैनल को देखेंगे अगर ज्यादा लोगो लोग उम्मीद होंगी तो उसके साफ से मुझे अपनी समझ में आएगी मेरी रिस्पॉंसरीलिटी भी जादा होगी कि नहीं भाई दत्वारा लोग जो है वो इसी उम्मीद में कि कभी यह सारे लेक्षर अप्लोड हो और देखें तो मेरी जिम्मेदारी जादा हो जाएगी न जल्दी जल्दी अप्लोड कर पाऊं चलिए ठीक है और आप लोग का बहुत बहुत सुक्रिया कि आप लोग देख रहे हैं कमेंट कर रहे हैं ठीक है आपके कमेंट करने से ही मुझे बूस्ट अब मिलता है चलिए टाइम न भीज करते हो हम लोग इस पर आते हैं वैसे आल कंडीशन लगा देते हैं तो वह वाइड हो जाएगी ठीक तो यह चार्ट बहुत इंपर्टेंट है आपके लिए दिख रहा है ना सबस्टा इसको ऐसे ही उताल लिएगा ठीक है प्री के सारे को मनदब आंसर आपके सब इसी में ही मिल जाएंगे ठीक है प्री को लेके लेक है तो समं कंडिशन सबसिकुएंट अगर कोई कंडिशन लगा दी कि ट्रांस्पर होने के बाद कि कोई कंडिशन लघा रहे हैं तो उसका इसे क्या होगा यही यह सेक्षण बताते हैं कौन-कौन LEVN 12 और सेवन्टीन ठीक है चलिए 6100 यह बोलता है कंडिशन लिए लग्नी damn तो ट्रांफर कर रहे हैं चलिए नीचे हम लोग को थोड़ा में इसी लिए इतना इस पेस नीचे दे रख रहा है इसमें कुछ लिख नहों तो लिख पाएं देखिये अब ट्रांफर अगर होता है कुछ चीज़ें देख लेते हैं उसके बाद स्टार्ट करते हैं तो कैसे होत जानते हैं gift, sale, exchange ुन टीनों में क्या होता है? all to be honest transfer होती है honors प्रांस्फर होती है है की ने? मैंने किसी को gift कल दी कोई property आप मेरा उस property थोड़े कोई हत्राइब तो उस हीगी हो गई क्योंकि honors ट्रांस्फर होगी ऐसे ही sell में ऐसे ही exchange में आप अजो एक्षेंज ही है वो लेकिन लीस के case में क्या होता है केबल possession दिया जाता है ठीक possession दिया जाता किसके लिए कि भाई वो उस property का enjoyment कर सके कोई ownership थोड़े transfer की जाती लीस में mortgage में भी क्या होता है possession दिया जाता है या मतलब to secure depth मौटगेज में property इसलिए दिया थी कि to secure depth ना कि ownership यह चीज़ उन में आई की नहीं आई चलिए इसका काम आएगा भी यहां पर देखिए condition retaining alienation क्या रहता है कि भाई मैंने condition लगा दी मान लीजिए मैंने किसी को property gift की ठीक तो मैंने उसमें condition लगा दी देखो मैं तुम्हे property दे रहा हूं लेकिन तुम इसको किसी को बेच नहीं सकते alienate नहीं कर सकते ठीक है यह मैंने restriction लगा दी तो इस restriction क्या होगा यह valid होगी कि नहीं यहीं बात करता है section 10 section 10 यह कहता है कि conditions distraining alienation वाइड होगी ठीक है वह condition वाइड होगी लेकिन वह ट्रांसफर वैलिड होगा अब लेकिन वह condition कैसी होनी चाहिए absolute होनी चाहिए चाहिए कि नहीं रुकी अभी इस पर दीटेल में बताते हैं कि क्या होता है अगर मैंने किसी चीज पर absolute restriction लगा दिया कि मैं अपनी प्रापर्टी आपको सेल कर रहा हूं या गिफ्ट कर रहा हूं लेकिन आप वो प्रापर्टी ट्रांसफर नहीं कर सकते किसी और को नहीं बेश सकते मैंने ऐसी condition लगा दी तो यह absolute condition हो गई ठीक है और absolute है तो इसलिए यह absolute restriction है इसलिए यह वाइड माना जाएगा लेकिन सिर्फ वो condition void मानी जाएगी लेकिन जो वो है ट्रांसफर है वो वैलिड माना जाएगा वो कंडिशन को भाड़ में फेको उसे अटाओ ट्रांसफर वैलिड है आपको ट्रांसफर करना है कर दीजिए तो ऐसा क्यूं है यह बताइए पुस्चन यह उड़ता है कि ऐसा क्यूं है कि भाई ऐसी कंडिशन क्यूं नहीं हगा सकते तो इसी के लिए मैंने यहां पर ही बताया था सब्सक्रण कि इस चीज में क्या ट्रांसफर होता है और अगर हम लोग पुट सूर्ण से देखें तो tutanha सिब्सक्राइबoras कि Κाम बज़के साहाण ownership के साथ bundles of right transfer होते हैं जिसमें एक main right होता है ownership includes basic ठीक है ownership includes right to dispose of ठीक है या right to transfer ownership अगर किसी को transfer हो रही है तो उसके साथ यह तो basic right जरूर ट्रांसफर होंगे कौन-कौन सा right to dispose of the property और right to transfer the property ठीक तो फिर अगर यह कंडिशन स्टेनिंग alienation को अगर valid कर देंगे तो वो इसके basic principle का violation होगा किसका ownership का है की नहीं चलिए तो इसी लिए यह कंडिशन स्टेनिंग alienation void होता है यह वाइड होगा absolutely अगर कोई लगा दिया तो यह वाइड हो तो भाई आप absolutely अगर मैं बार बार बोल ला हूं तो इसका मतलब कुछ ऐसा भी होता है कि अगर कोई partial restriction लगाया तो partial restriction क्या होता है कि मैंने कहा कि भाई देखो तुम यह property transfer तो कर सकते हो लेकिन सिर्फ इसी आदमी को कर सकते हो सी को कर सकते हो ठीक है सिर्फ सी को कर सकते हो तो कहने मतलब यह है कि अगर partial restriction है तो वह valid हो सकता है कि अदर्वाइस अदर्वाइस इन फ्यूचर वह आपस वह absolute नहों रहा हो अब आपको विशाल भाई यह क्या है अभी समझाता हूं illustrations से आप समझिए मान लीजिए एने ट्रांसफर की property बीगो ठीक एने बीगो प्रापर्टी ट्रांसफर की इस condition के साथ कि इस partial condition के साथ कि तुम सिर्फ अगर बेचना चाहोगे तो सिर्फ C को बेच सकते हो ठीक है तो अब इन future में अगर C ने लेने से मना कर दिया property अब वो बेचना चाहता है लेकिन C खरीदना नहीं चाहता ठीक तो ये condition क्या हो जाएगी ये देखने में तो partial है कि बेच सकता है लेकिन C को बेच सकता है ठीक लेकिन अब C खरीद नहीं रहा तो ये absolute हो जाएगी और जैसे ही absolute हो जाएगी तभी वो वाइड हो जाएगा है कि नहीं चलिए एक और illustration एक और देखते हैं जैसे कि मान आदमी बहुत उसे आ रहा है ठीक है वो इसका तोल ढूंडना चाहता है कि कैसे मैं property किसी को transfer भी कर दूँ और उसके ओपर condition भी लगा दूँ तो वो क्या करता है वो कहता है देखो मैं तुम्हें ये property transfer तो कर रहा हूं बेच तो रहा हूं या आपको gift तो कर रहा हूं लेकिन अगर आप इसे बेचोगे तो आपको एक करोड़ रुपए की बेचनी पड़ेगी जबकि उसकी value कितनी है माल लिजे एक लाक तो उसने ये condition लगा दी कि ये जरूर एक लाक की है लेकिन अगर तुम बेचोगे तो कम से कम इसे एक करोड़ की बेचना उससे कम में नहीं प्रित अबतिर तो विश्चा मतलब यह 9 रोक रही है अब दूसरी से लगा ती यह मैंने dignity property owner my में करवा दूं समझ में उसे कम पी में करवा दूम समझ में आरए रा तोड़ा कंसेंट्रेटेट हो का अ वैसित सब्सक्राइब पहले देखो क्या चाहता था यह क्या चाहता है कि है प्रऌपरिक है कि प्रध荸े इसमें कंडिसर बहुत मचले बहुत हाई ऐशे अब वो इसकी जो इसाफैन पूंड हो घाएगी तो उस्ति लेकिन ऐसरिये विर हुआ इस परपर्टी बेचना चाहते हैं ठीक अब उसकी वैल्यू मान लिए 10 लाग है ठीक लेकिन उसमें कंडिशन लिखी ओ कि अगर तुम बेचना चाहते हो तो दस जार की बेचोगे तो क्या आपका भी बेचोगे उसे 10 लाग की प्रपर्टी आपका भी 10 जार में बेचोगे नहीं सब्सक्串 के नहीं हो जाएं होगा इसे होगे किया हो जाएगा यह सारी चीजह प्रामडीशन देखने में कैसे लग रहे हैं कि यह इसकंडील रिच्छान है लेकिन आग चल यह एपसिल्यूटे प्रूल्डेहा 50 होगा मैं आपका इसीशन में ब्लोर को ला guilty कि चेड़ियक वाइड है लेकिन ट्रांस्फर वैलिड है, ति म्हाइण देसे कि नहीं पेज दूंगा, इस में केस है, मुहम्मत रजाअदासOUT!!!! शल्सक्ट semic. मुहममत रजाअदास मौहम्मत हजा वर्टिस अभबास भीभी इस केसमें इस केसमेश में यह हुआ था की कोड़ रिखा था अगर कोई यह कंडीशन लगाता है कि यह प्रॉपर्टी आप ट्रांफर तो कर सकते हैं लेकिन सिर्फ फैंबली membership को ही उजया पर कर सकते हैं तो कोड ने इसमें का था देखिए यह प्रामा फेसाई तो यह क्या है पास्यल इस्टिक्षन है और यह पास्यल इस्टिक्षन ही माना जाएगा लेकिन यह कोई जंदर दूल नहीं है मतलब इन फ्यूचर अगर माले घरवाला कोई लेना नहीं चाहता ठीक तो उसके पास अधिकार है कि वह किसी और को बेश सकता है लेकिन उससे पहली पहली कंडिशन यहीं फुल्फिल करने पड़ेगी कि घरवालों को ही बेचे फैम्ली मेंबर्स को ही बेचे ठीक है उन्होंने कहा था कि देखो यह ठीक है पास्यल रिस्टिक्षन है लेकिन कोई जन चलिए समझ में आया कि नहीं है अब क्या है section 10 के मैंने दो exception यहां पर लिखे हुए है पहला lease और दूसरा where properties transfer for benefit of married woman अब पहला देखिए इसके exception क्या है lease भाई lease के case में position transfer होता है ठीक है तो इसमें कोई ownership तो transfer हो नहीं रही ownership ट्रांफर नहीं हो रही तो right to transfer का violation नहीं हो रहा तो lease का case यहां पर ठीक है ठीक है दूसरा when property is transfer for benefit of married woman इसमें क्या है यह पहले इसको आप read मारिये फिर आपको समझाते हूँ ठीक है section 10 रीड मारिये where the property is transfer subject to a condition or limitation absolutely restraining absolutely restraining पे गोला कर लीजिए the transfer or any person claiming under him from parting with or disposing of his interest in the property the condition or limitation is void white पे भी खोला कर लीजिएगा except in the case of lease पहला हो गया except पर exception डालीजिए पहला lease दूसरा provided that property may be transfer to or for the benefit of a woman not being a Hindu modern or Buddhist so that she shall not have power during her marriage to transfer देखे इसमें क्या हुआ था आप थोड़ा पीछे जाईए और यह सूचिए कि एक्ट कप का है 1882 का है ना तो उस समय अब यह बोला है कि married woman जो की हिंदू ना हो मुस्लिम ना हो बुद्धिस ना हो अरे तो भाई 1882 में हिंदू मुस्लिम बुद्धिस को छोड़के कौन था किशियन थे किशियन लोग कौन थे वो सब जो England से आये थे Englishman ठीक है तो उन्हो ने यह restriction लगा दी किसके ऊपर कि भाई English woman जो होगी जो Christian woman होगी उसके ऊपर restriction लग सकती कि जब तक वो married है तब तक वो property transfer नहीं कर सकते उसके ऊपर हम restriction लगा सकते हैं ठीक है तो यह इस intention से यह चीज जोड़ी गई थी ठीक married woman यह कोई Indian woman के लिए नहीं जोड़ी गई थी ठीक है चलिए इतनी बार सवज में आई section 10 चलिए अभ 11 देखते हैं और तो कुछ इसमें है नहीं ना सवज में आये तो एक बार lecture पीछे बैक करके फिर्सर सुन लीजेगा समझ में आ जाएगा 11 क्या बोलता है इन्ट्रेस प्रापर्टी आप यह रिख लिख लीजिए the अगर कोई भी प्रॉपर्टी यह क्या कहता है section 11 कि अगर आपने कोई भी प्रॉपर्टी absolutely transfer कर दी है ठीक है मल यह sale, gift, sale यह change की है तो आप इसमें उसके enjoyment के ऊपर कोई condition नहीं लगा सकते ठीक है enjoyment के ऊपर कोई condition नहीं लगा सकते अब for example अगर कोई condition लगाई तो क्या होगा अब कैसे वाइड होगी इस प्रॉपर्टी इस ट्रांफर्ट अगर प्रॉपर्टी इस ट्रांफर कर रहे हो तो वो condition वाइड हो जाएगी अब कैसे वाइड होगी दिए एक illustration समझी है माल लीजे कि आप आप आपने किसी से एक agriculture land खरी दी अब उसने अग्रिकल्चर लेंड बेशते समय condition लगा दी कि आप मैं आपको बेश तो रहा हूं लेकिन आप इस लैंड में सिर्फ और सिर्फ ग्यों की खेती करेंगे ठीक तो क्या यह condition condition valid होगी नहीं वाइड क्यों क्योंकि भाई मेरे enjoyment के ओपर यह restriction लगा रहा है I am the absolute owner of the property now I am the absolute owner of the property आप restriction कैसे लगा सकते हो कि मैं उसमें आनाज की खेती करूँगा कि मैं ग्यों की खेती करूँगा कि मैं गन्य की करूँगा आप कैसे बोल सकते हो है कि नहीं ऐसी condition जो है वाइड हो जाएगी ट्रांसफर तो वैलिड होता ही है है कि नहीं लेकि इसके साथ क्या होना चाहिए ट्रांसफर जो है वह absolute होना चाहिए है कि नहीं absolute transfer में ही ऐसा होगा अब मान लीजिए लीज है लीज है या mortgage है इन cases में तो वह condition लगा सकता है मान लीजे मैंने mortgage कि आपको property है कि नहीं तो उसमें वह condition लगा देखिए आपको इसमें substantial change नहीं करेंगे यह नहीं कि आप मेरी property को change कर दें तो भाई वह valid रहेगी है कि नहीं लेकिन sale कर दी उसके बाद थोड़े कह सकत है कि नहीं चलिए अब माल लीजिए इसमें एक और station देगे माल लीजिए एक आदमी ने कि इसको अटा दे आप एक मिनट कि माल लीजिए कि अधिए कि आप कि एक आदमी ने ए बी और सी को एक यह लेंड दिया ठीक है एक आदमी ने ए बी और सी को यह property दी ठीक ट्रांसफर की और उस ट्रांसफर में उसने condition लगा दी देखो कि तुम जो है तीनों लोग इसे एक साथ ही enjoy करोगे ठीक है कि तुम तीनों को jointly रहना पढ़ेगा इस प्रौपरटी में आप इसको neki कर सकते सैड़ेट नहीं कर सकते प्राटीशन नहीं कर सकते उसमें का प्राटीशन नहीं कर सकते क्या हुआ लोगढ़्य का सब आप साट नहीं परसकते हैं इसमें पụर्टीशन करना चाहते हैं तो क्याँ कर सकते हैं क्यों क्योंकि आपसल्उट ट्रांसफर हुईये यह आपकी फिस्ल्यूट और है अब यह चाहा उसमें एक साथ रहें चाहें अलग अलग रहें ऐसी कंडिशन क्या होगी वाइड हो जाएगी ट्रांफर वैलिड रहेगा चलिए अब सेक्शन 11 में मैंने इसमें दो एक्सेप्शन लिखे हैं पहला मैंने केश का नाम रखता है तुर्क वर्सेज मॉप से ठीक है दूसरा सेक्शन 17 अगर हम ल कैष लिए वेवर कि लाइन कर लिजए घर रिखे जो एवे अट्रांफरुन टामपर रहें दो टैज़ित मोज में काशीर लुदी एप्सविव माइंट कर लिग्यिख दोिधम्स oyn went to nai team and with me deaider your boat इंच्जों बॉन एंड आ ऐनफरों मानती घ्न भॉर्न इन्हें पर्टिकुलर मैनर पर लाइन कर लीजिए वह इस हिसाफ से उस प्रॉपर्टी को इंज्वाई कर सकता है जैसे उसमें कोई डारेक्शन नहीं दी हुई थी ठीक है जैसे अग्रिकल्चर लेंड में उसने का था वीट हुगा हो ऐसी तैसीम जाए वीट हम कुछ भी कर स सकते हैं कंडिशन वाइड हो गई ट्रांसफर तो वैलिड है ठीक अब इसमें कहने मतलब है जो नीचे जो दिया हुआ है उसमें आप लिख लीजिए एक्सेप्शन जो अलग से एक्ट किया गया इसमें आप देख रहे हैं वेयर एनी सच डारेक्शन हैज बीन मेड जो दिय के पास जोड़ा गया था तो तुल्क बसेज मौकसे केस में क्या हुआ था तो उसके साथ साथ उसके पास यह प्लॉट भी था घर से मिला हुआ एक लैंड भी था तो उसने एक आदमी को यह लैंड बेचा इस कंडिशन के साथ की वह यहां पर कंस्ट्रक्शन नहीं करेगा इस चक्कर में उसने बोला कि देखो मैं यह लैंड डी टुम यहां पर कंस्ट्रक्शन नहीं करोगे तो क्या यहां पर वेलिद होगी कि नहीं कोड ने एक्शेप्शन में डाला और कहा कि ऐसे कंडिशन वेलिद होगी क्यों क्यूंकि फॉर परिस्ट बेनिफिट ओफ दी आगर कोई एड्जॉइनिंग लेंड है ठीक है कोई एड्जॉइनिंग लेंड है और रट ट्राइन जो है वह अपने पास्टन बेनिफिट के लिए कोई उसमें कंडीशन लगाता है तो चान्डीशन फेलिड होगी ठीक तो इसनों ने इसके एक्सप्शन में डाल दिया दूस कैसे अभी सेक्षण 17 समझाएंगा तब मैं आपको बताऊंगा पहले हम लोग 12 देखते हैं कंडीशन मेकिंग इंटर्फ डिटर्नेवल अब क्या है यह दिखिए 12 जो है 12 के देखने से पहले हम लोग को सेक्षन ठर्टीवन दिखना पड़ेगा ऑपर लिख लिए कि सेक्षन ट्रट्वशन एक्षेप्ट्शन ऑफ सेक्षण ठर्टीवन क्या है सेक्षन 31 एक बड़ा आप जिर माल लिए गगा section 31 general rule बताता है 31 खोलिए condition that transfer cell cease to have effect in case of specified uncertain event happens or does not happen यह यह बताता है section 31 आप ऐसे लिख लिजे general rule बताता है आप लिख लिजे थोड़ा इस पर वनना आप confused हो जाएंगे पहले आप यह लिख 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 लिए section 12 is an exception of section 31 ठीक है अप लिख है general rule ठीक है section 31 बताता है general rule section 31 general rule अप उसमें लिख है there is no provision in law which restrained the transfer r to transfer his property on condition that on happening or not happening of an event that property is revert back to the transfer or sell wests in some other person such transfer are conditionally सब्सक्राइब कंडिशनल ट्रांफर एंड वैलेड लिखा इतना आपने क्या कहना चाहता है जनरल रूल यह है कि आप कंडिशनल ट्रांफर कर सकते हैं ठीक है आप कोई भी कंडिशन ऐसी लगा सकते हैं कि ओन हैपनिंग और नौन हैपनिंग ऑफ फ्यूचर इवेंट जो बे क्या करता है काता है एक दूसरे आदमी को खो पर प्रड़टी ट्रांफर करता है एक लैंड ट्रांफर करता तो जैसे इस लिखी होती उसी साथ से वो प्रॉपर्टी उसके पास बैक आ जाती है तो जन्जर जूल यह है कि कौन हैपनिंग और नौन हैपनिंग और फ्यूचर इवेंट पे आपको एक कंडिशन लगा सकते हो कोई भी कंडिशन लगा सकते हो उसका exception यह है सिर्फ दो कंडिशन नहीं लगा सकते जो की section 12 में दी हुई है उन दो कंडिशन को छोड़के according to section 31 कुछ भी कंडिशन लगा दो सब वैलिड है दो ही कंडिशन नहीं लगा सकते जो section 12 में दी गई हो उसी के आंगे जहां पर आपने लिखा है उसमें और वेगिये but if the condition fall under section 12 first one is debt on becoming insolvent second one if the transfery attempt to transfer the property such conditions are void but the transfer is valid section 31 यह बोलता है इसको लिख लिजेगा read with 31 लिखतो लिया ही आपने इतना सब ज्यान जाएगा यह बोलता है 31 बताता है जन्र दूल इसका exception है section 12 जन्र दूल यह है कि आप कोई भी condition लगा सकते हो on happening or non happening or future event अब वो condition valid होगी section 12 का बोलता है कि यह दो condition नहीं लगा सकते एक insolvency वाली और दूसरा attempted alienation A और B यह दो condition नहीं लगा सकते attempted alienation आप जानते ही है कि बाई जैसे यह था section 10 में ठीक अब बात करते हैं insolvency गी यह क्या बोलता है section 12 शिंपल सी बात यह बोलता है कि देखो अगर आपने किसी को पर कोई ऐसी condition लगाई अगर यह insolvency होता है तो यह property बापस एक के पास पहुंच जाएगी section 12 लोग देख रहे हैं चाहिए एक बी को property transfer करता है उसमें condition लगता है अगर बी insolvency हो गया तो यह property बापस एक के पास आजाएगी तो ऐसी सब चीजें वाइड होंगी क्यों दूसरी condition attempted alienation में भी void होगा सिर्फ यह दो चीजे condition void होगी क्यों इंसolvenट में क्यों void होगी क्योंकि भाईजान आप यह समझे कि अगर मान लिए यह void ना होता तो क्या problem आती problem भी आती मान लिए बी के पास यह property थी अब इस property पर मान लोन ले लेता है इसने क्या लिया लोन लिया अब लोन लेने पर अगर यह इंसolvenट होता है तो यह लोन कैसे चुकाए जाएगा इसकी property से चुकाए जाएगा लेकिन यहां पर एक condition थी कि इंसolvenट होने पर प्रॉपरडी बापस यह के पास चली जाएगी तो लोन कैसे चुकाए जाएगा तो यहां पर problem आती की नहीं आती इसलिए यह इंसolvenट वाली condition अगर आप लगाएगे तो condition क्या हो जाएगी वाइड हो जाएगी ट्रांफर वालेड हो जाएगा चली एकनी बाद समझ में आई इसका भी एक exception है लिखा हुआ है आपर exception lease क्यों क्योंकि lease में absolute transfer होता ही नहीं है है कि नहीं चली एकनी बाद समझ में आ गई होगी आपको अब आ गया section 17 17 क्या है 17 direction for accumulation क्या होता है भाई section 17 accumulation period आप कुछ time के लिए आप direction for accumulation कर सकते हैं कि for example कि किसी आप transfer तो कर रहा है लेकिन उसमें condition लगाना चाहते हैं कि देखो मैं तुम्हें ये property तो transfer कर रहा हूँ लेकिन इससे जितनी भी income आये करेगी वो मुझे मिलेगी ठीक तो क्या ऐसी condition valid होंगी general rule ये है कि valid नहीं होनी चाहिए क्यों क्योंकि कोई property के अगर आप absolute honor है ownership अगर आपके पास है तो उसमें उससे जो income आती है वो भी आप ही की होनी चाहिए होनी चाहिए की नहीं होनी चाहिए अरे भाई ownership तो मेरे पास आ गई लेकिन उसकी income नहीं आ रही अरे भाई ownership के साथ bundles of right होते हैं bundle of right क्या क्या होते हैं कि right to enjoyment right to transfer right to dispose of right to income अगर कोई income भी जन्रे टोड़ी तो भी तो मेरे पास आएगी अब क्या कहता है section 17 ये बताता है कि इसमें आप जो income वाली बात है उस पे आप कुछ condition लगा सकते हैं लेकिन कुछ ही period के लिए किस period के लिए दो condition बताता है life of the transferor जिसने property दी है उसके जीवन का पूरे जीवन भर के लिए दूसरा period of 18 years या 18 साल के लिए दोनों में से जो longer होगा whichever is longer समझ में आ रहा है कि नहीं कि 17 क्या बोलता है कि direction for accumulation आप 17 खोली है फहले उसको रीड मारियत कप समझ में आएगा 17 direction for accumulation where the terms of a transfer of property direct that the income arising from the property shall be accumulated either wholly or in part a period longer than longer than the life of the transfer और a period of 18 years from the date of transfer अब इसमें देखिए अब मान लीजिए ए बी को property transfer करदा है ठीक है अब उसमें वो यह लिख रहा है एक condition लगा रहा है कि देखो इस property में इस property में जब तक मैं जिन्दा रहूंगा जब तक मैं जिन्दा रहूंगा तब तक इससे जितनी इंकम आएगी ठीक है वो मुझे मिलेगी तो यह condition क्या होगी वैलिड होगी क्यों कि पहले में फॉल करदा है लाइफ ऑप ट्रांसफर है कि नहीं अब इसी में देखिए अभी टेटीन इसका क्या है एकि लाइफ टेटें चांट इसमें थ्टुड़ा समना पड़ेगा अब इसी में देखिए थितन Music कर भूह के उननिस वे साथ उननिस सोंटने उसने प्रवापर्टि ड्रांसर पर की ठीक है nawr उसमें क्या लिखा उसने यह लिखा को उसमें कंजिशन लगाई कब कि नैंटेंटीन नाइनटी तक जितनी इस इसकी इंकम आएगी वो मेरे पास आएगी ठीक है अब क्या होता है वो 1985 में उसकी डैथ हो जाती है कब हो जाती है 1985 में एक ही डैथ हो जाती है तो कितने साल तक रहा 25 यह अब चो यह टाइम पिरिड जो से दिया तो विच विच एवर इस लॉंगर यहां पर लॉंगर क्या था अभी एटीनियर से ज्यादा हो गया तो यह अब आप 1985 पे ही खतम हो जाएगा अगर आपके ना सौंझ में आ रही हो तो आप बुक पढ़ लिजेगा उसमें यह इलस्टेशन दिये हुए है कोई भी पढ़ लिजेगा सब में यह दिये हुए है जूसरी आप इसी में ही एक बात और मान लेते हैं तब आपके सौंझ में आ ज जाती उसकी ठीक यह सेवंटी में हो जाती है तो 1970 में उसकी डैफ हो जाती है कितने टाइम पीरिट तक उसके पास आई दस साल तर ठीक है इसमें क्या था या तो लाइफ आप दी ट्रांफरर या पीरिएड ओफ हैटीन यह तो अब उसे कब तक मिलेगी उसे मिलेगी 1978 तक द तो यह यह बताता direction for accommodation कि आप कितने पीरिएड के लिए कोई चीज की ट्रांफर में condition लगा सकते हैं उसकी income को लेके है कि नहीं अब इसके भी exception है ठीक अब मैंने section 17 को यहां पर exception क्यों बोला था अरे क्योंकि भाई यह भी enjoyment पे restriction है ना इसी लिए मैंने यहां पर इसे भी लि को लेके कोई condition है ठीक है उसने property बेची एने बीगो property बेची बेचने के साथ साथ यह बोला कि देखो भाई इस पे एक लाग रुपए depth है तो जब तक यह एक लाग रुपए depth नहीं चुकता हो जाता तब तक इसकी income C के पास जाएगी जिसका depth है तो अब इसमे life of the transferor period of 18 years न दूसरा raising portion raising portion का मतलब क्या है कि अगर मालिये किसी के benefit के लिए जा रही है कोई child है ठीक है तो जब तक जब तक यह mature नहीं हो जाता ठीक है यह कहने का मतलब है जब तक इसका fulfillment नहीं हो जाता तब तक इसके पास जाती रहेगी इसमें भी यह दोनों रूल फॉलो नहीं करेंग क्योंकि exception है भाई तीसरा preservation of property अगर मैं कह दो कि इस property का maintenance के लिए या इसके improvement के लिए जितनी इसका income आएगी उसका portion उसमें जाएगा ठीक है तो जब तक वो property existence में रहेगी तब तक उसमें जाएगा समझ में आ रहा है कि नहीं चलिए कोसिस तो मैंने बहुत की कि आपको समझ में आ जाए समझ में आभी क्या होगा आपके है कि नहीं ना समझ में आए तो कमेंट थरके बताइएगा ठीक है चलिए थैंक्यू हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लो चलिए तो आज हम लोग पढ़ेंगे election doctrine of election कहा दिया हुआ है section 35 में बहुत ही आसान है जितना important है ना उतना ही आसान है इसमें क्या होता है इसमें actually में क्या होता है एक आदमी को दो चोईसे दी जाती है ठीक है कि तुम अगर एक चीज़ इले आपको छोड़नी पड़ेगी जैसे कि आपने पुरानी बॉलीवुड मूवी देखी हो उसमें क्या होता है एक अमीर बाप होता है वह हीरो से कहता है देखो तुम 10 लाग रुपए लो या ब्लैंक चेक लो और मेरी बेटी को छोड़ दो तो हीरो के पास क्या च्वाइस होत है या तो वह पैसा ले ले या वह हीरोईन को ले ले है कि नहीं तो सेक्षेंट 35 बिल्कूल पैसे ही है और कुछ नहीं है उसमें बहुत आसान है अभी समझा दू मत पुरंद चलिए एक ग्जामपल देखते हैं एक्जामपल क्या इलस्ट्रेशन ही देखते हैं इसका सुल्टानपूर में एक फार्म है यह क्योंकि सी का है थेकि नहीं अदि फार्म अव सुल्टानपूर इस प्रॉपर्टी ओफिश एंड गड़्ट एट अनडर और उसकी वैल्यू एट हंड़्यू रूपीज है ठीक है अभी तक नहीं तो बोला सिट प्रॉपर्टी इस्टुमेन्ट औफ गिस्ट एक करता है इस्टुमेन्ट औफ गिब ए relyस्टुमेंट औफ गिव क्या करता है प्रॉफफेस्ट्रण्फर Nटusta है गिविंग बाइधा सैम एक हजा टू सी अधाय और न गरता है यह जो एक इंस्टुमेंट औफ DF करता पाले और उसी सेमें में तो एक हजार रुपए ठीक है यह जंडर रुपए है वह से प्राइब से दिखते हैं एक म的डीय सुल्तान्पुर में वह भोट छी का है जिसकी value 100 rupees है ठीक है अब A क्या करता है एक instrument of gift त्यार करता है और उसमें लिखता है कि मैं ये property B को देता हूँ और 1000 रुपए C को देता हूँ कितनी वा समझ में आई चलिए अब इसमें क्या होता है C को C के पास 24 होती है या तो वो इस instrument को accept कर ले या मना कर दे हैंगी नहीं इसको प्रैक्टिकल उसमें देखे ना तो कैसे यह है अगर मान लिए इस प्रॉपर्टी की वैल्यू 1200 होती और वो दे रहा होता 1000 रुपए तो क्या कभी सी चूज करता अरे वो तुरंती मना कर देता पागल हो गया मेरी प्रॉपर्टी बारास होगी तुम 1000 रुपए में द बात तब आती है जब आदमी को कहीं अपना फाइदा दिख रहा होता है इसमें सी को फाइदा है कि नहीं है कि भाई उसकी प्रॉपर्टी तो 800 रुपए मैं तुमें दे रहा हूं तो वह सोचने में पढ़ जाएगा कि यार चलो यार ऐसा करते हैं 1000 रुपए रख लेते हैं या अगर प्रॉपर्टी उसे नहीं बेचने हो तो मना कर देगा नहीं नहीं बेचेंगे ले जाओ अपना पैसे तो बस इसी कंडिशन में और यह ऐसा करता क्यों है इसके लिए बहुत सारे रीजन हो जाते हैं क्या होता है ना मान लिए एको ऐसा लग रहा हो कि यह प्रॉपर्टी मेरे पास आएगी तो इसने पहले से ही इस प्रॉपर्टी को गिफ्ट करने की बात कर ली कि मैं यह तुम्हें बी को गिफ्ट कर दूंगा जब यह प्रॉपर्टी मेरे पास आएगी लेकिन एक्शली में आई नहीं अब आई नहीं तो क्या करेगा मान लिए यह बी के पास आगई को सी के पास आगई यह वाली प्रॉपर्टी तो वह सी से कहेगा देखो मैं यह प्रॉपर्टी बी को गिफ्ट करना चाहता हूं तुम इसके बदले हजार रुपए ले लो मुझसे समझें नहीं कि किसी के भी घर के भार खड़े होगा जाके सुनो और उससे तुम कहने लगे सुनो यह मैं मकान जो है इसे करना चाहता हूं यह लोग पैसे बेस दो ऐसा दोड़े होता है अरे कुछ सुच्वेशन ऐसी क्रियेट हो जाती है कि ऐसी सुच्वेशन आ जाती है कि एक आदमी जो उसका दिया लॉनर नहीं होता है फिर भी वो एक इस्टुमेंट तयार करके यह कहता है कि तुम यह प्रपर्टी इसे दे दो उसके बदले मैं तुम्हें उससे ज्यादा रुपए दूँगा ज्यादी तो दे रहा है ना कम दोगे फिर तो कोई च्वाली बात तब आएगी जब उसे अपनी प्रपर्टी से ज्यादा पैसा मिलेगा तभी तो ऐसी सिच्वेशन तयार होगी तो इसमें क्या है अब सी के पास यह पूरा राइट है च्वाइस का यह इलेक्ट करने का कि वो क्या इलेक्ट करें या तो यह इंस्टुमेंट कर ले अगर उस लेकिन फिर यह हजार रुपए नहीं मिलेंगे है कि नहीं बस और बस इतना ही होता है अब इसी को हम लोग देखेंगे यह क्या है यह सेक्शन फाइब के आप कंडिशन समझ लीजिए यह यह क्या है देखें जब आप सेक्शन फाइब पढ़ेंगे ए परसंट ट्रांसफर अनेखें प्रपर्टी एक अनीर्म ट्रांसफर करें जिस पर उसक्या पास फर्ट नहीं यह चा पास फाइब करनेगी तो आपको यह भी समझ में आरा होगा सेक्शन फाइफ भाइप क्या है यह एक्सेपशन हो गया इसकाchten सैविंगा। क्या बताता है क्योंकि यह कंपेटेंट नहीं है अभी बहुत सारे आएंगे सेक्शन साथ क्यों कौन है सेक्शन 35 है 41 है 43 है ठीक है और भी है तो क्या हो रहा है एक परसेंट ट्रांपर अनेदर प्रॉपर्टी क्या कर रहा है उसी में वह एक प्रॉपर्टी उसको ट्रांपर कर रहा है जिसकी वह प्रॉपर्टी किसी और को दे चुका है किसी और देने को जिफ्ट कर रहा है ठीक बोस दी ट्रांपर मस्ट भी इन सिंगल ट्रांजक्शन यह बहुत जरूरी है कि एक ही इंस्टुमेंट ऑफ गिफ्ट में उसने दोनों बाते लिखी हों ठीक है जब एक ही में दोनों बाते लिखेंगी तभी इलक्शन वाली बात आएगी तभी वह एक को चूज करने पर दूसरी चीज छोड़नी पड़ेगी अगर अलाग अलाग डॉक्मेंट टैयार होंगे तो एक एक एक्सेप्ट कर लेगा दूसरा छोड़ देगा है कि नहीं है हां इसी लिए एक ही इंस्टुमेंट में त्यार करना होगा दैन अधर पर्सन है घ्राइट तू तो सी के पास क्या राइट होगा बेंट या तो इसको कर लोग टी ट्रांफर इन ऑन फेवर जो अपने फेवर में उसने अगर ट्रांफर जोसके फेवर ट्रांफर हो रहा है उसके पोड़ जार रुपर नाट कर दें भीया आम नहीं ले रहे ठीक अब दोनों ही केस में बट इफी इलेक्ट सो ही विल बी डिप्राइट फ्रॉम इस ओन प्रॉपरिटी अनुथ्राइस ट्रांफर अगर उसने हजार रुपए लग कर लिए ठीक है तो यह जो अनुथ्राइस ट्रांफर जो है ना यह भी वैलिड हो जाएगा और फ्राइस ट्र माल लिए इसने ऐसा किया ठीक है यहां तक बात बनी अपनी यहां तक बात अपनी बनी उसके बात क्या हुआ अब सी जो है कुछ बोली नहीं रहा कुछ बोली नहीं रहा कि क्या करना है लग करना है कि नहीं लग करना है तो इसका एक टाइम पीरियड भी है क्या है बाई टा एक साल बाद जब एक साल बीच जाएंगे तो क्या है या तो ए ट्रांसफरर और या इसके एलार लीगल रेप्रेंटेटेटिव जिस दिन ये इसने एक्ट्रूमेंट बनाया उससे एक साल बाद इससे कह सकते हैं या तो तुम इसे एलेक्ट करो ठीय से या थो तुम एक्ट करो क्या करना है पैसे लोगे की नहीं लोगे अपना मकाम से दोगे की नहीं दोगे अब मान लिए इसके बाद इन्हों ने कहा तो अगर मान लिए दो साल बीद गए, ठीक है, मान लिए नहीं, यह टाइम पीरिड है, ठीक है, पहला टाइम पीरिड यह है, कि एक साल के बाद, ट्रांफरर या उसके लीगल रिपरेंटेटिव, इससे बोल सकते हैं, C से, कि आप भाई, इलेक्ट करिए, आपको क्या करना है ठीक है, हजार रुपए लेने हैं, कि अपनी प्रापरटी अपने पास रखनी है, चलिए, अब एक साल के बाद इनों ने कहा, तो दूसरी कंडिशन यह है, कि अगर दो साल से ज़्यादा, ठीक है, C ने, अगर दो साल से ज़्यादा प्रापरटी इंजवाई की है, कि मान ल रुपए रखेगा और यह मकान देगा, है, अपना फार्माउस देगा, तो इसमें दो टाइम पिरियड है, पहला टाइम पिरियड एक साल क्या, एक साल बाद जो ट्रांफरर है, या उसके लर उससे कह सकते हैं, C से, कि भाई क्या करना है, बताओ इसका, ठीक, अगर C, दो स साल तक उस प्रापर्टी को जो इस्टुमेंट में उससे दी जा रही है, यहां पर तो एक हजार रुपए दिये जा रहे हैं, उसको इंज्वाइ करता रहता है, तो कोट यह मानगे चलेगी, आपने उस इस्टुमेंट को एक्षेप्ट कर लिया है, ठीक है, अब इसमें क्य क्या मिलेगा, बी को क्या मिलेगा, भाई, इसको तो आगर यह एक्षेप्ट कर लेता, तो बी को तो यह मकान मिलता, यह प्रापर्टी मिलती, सी जो फार्म हाउस था, वो बी को मिलता यह नहीं मिलता अगर यह एक्षेप्ट कर लेता, लेकिन इसने एक्षेप्ट नहीं किय मना कर दिया कि मैं नहीं लूँगा आजार रुपह मेरी प्रोपर्टी मेरे पास रहेगी तो इस कंडिशन में बी को क्या मिलेगा बताईए बात अब इसी पर हमें देखना है क्या देखना है भाई जैमडीस कि अए कमकाय अब प्रे कर दो इस ऐसे сказать क्या जूंद्व कर्णों प्रोंस में तोarlonut है अब य्यार यूर प्रमाइब Fergus मिलने वालस मिलने आ ठीका अब यहार उसने लग किया नहीं अब मैं क्या करूं हैक्य नहीं तो उसे क्या मिलेगा इसमें दो बाते हैं देखिए अगर जो ट्रांसफर हो रहा है अगर जो ट्रांसफर हो रहा है वो अगर विदाउट कंसीडेशन है पहली बात तो यह देखना पड़ेगा कि जो वो ट्रांसफर कर जाता वो विदाउट कंसीडेशन है कि कंसीडेशन से दिख रहा कि नहीं यह तो समझते ह ना मैं कि माइफ ट्रांसफर्व तरीके है अगर सब्सक्राइब करेंध कर रहा है तो तो इसमें आपम विश्सीयों कि कर रहा है तो यहां प्लाइब पत्रफ कर रहा होगा qon했습니다 कि यह जानेंगे विदाओट कर सब्सक्राइब तो इसमें दो वाते हैं ठीक है पहला अगर टांस्परर कम्पिटेंट है कि मतलब है मान लीजिए फिर से आख समझेए मान लिए जिस दिन इस्टुमेंट हुआ ना उस दिनके एक साल बाद सी ने मना कर दिया कि भाईया हम जो है इस्टुमेंट नहीं मान रहे हैं हम पैसे नहीं लेंगे हम अपनी प्रॉपार्टी अपने पास अच् कंसिडेशन है और ट्रांस्फरर यह जो है उस समय भी जब उसने मना किया तब भी वह अगर कंपेटेंट है तो बी को कुछ नहीं मिलेगा ठीक है वी गौट नथिंग कुछ नहीं मिलेगा अभी और डिटेल समझा देंगे तू एक वार हो देखिए अगर ट्रांस्फरर कटिंग का मतलब है मूरा किंग कंपेटेंट है माल लिए कि वार गया था कि तो दू बीको क्या मिलेगा कि वेल्ली मौट प्राप मिलेगा अगरेकर क्या मिलेगा है युव से उतना ही मीद्णा मिलेगा compensation मिलेगा मान लिए compensation और compensation कितना होगा compensation उतना होगा जितना इस property की value दी आप फिर से इसको लमजिए देखिए आप लोग बात यह कर रहे हैं कि विचारा B जो है जिसके नाम के property आने वाली थी अब इसके मना करने से उसके पास तो कुछ आया नहीं है कि नहीं तो उसको क्या मिलेगा उसको कुछ मिलेगा कि नहीं मिलेगा हम लोग इसकी बात कर रहे हैं तो remedies to disappointed transferee तो है यहाँ पर बिलकुल है अब देखिए अगर यह without consideration था transfer जो इस्टुमेंट था जो transfer होने वाला था वह अगर without consideration है तो उसमें हमें दो चीजें देखनी है कि जब कि जिस time पर सी ने निगलेक कि मनलब मना किया उस समय अगर ए जो है तब भी competent है तो फिर वो बी को कुछ नहीं मिलेगा क्यों क्यों कि भाई साब वो मान लिए जो है बी को क्या कर रहा था हम एक साल पहले किफ्ट में दे रहे थे अब वो गिफ्ट हो नहीं पाया ठीक क्योंकि उसने सी नहीं माना तो यार अगर मैं आज भी competent हूँ तो मैं चाहूँ तो उसे फिर से दे सकता हूँ तो वो तो मेरे उपर है ना क्योंकि मैं जिन्ना हूँ है कि ने अगर मान लिए ये इनकंपेटेंट हो गया मान लिए जब तक इसने इलेक्ट किया तब तक ए मर गया जब तक सी ने इलेक्ट किया कि उसे ये रखना है कि ये रखना है उस दौरान ए मर गया तो विचारा ए क्या सोचके मरा कि चलो यार कम से कम मैंने बी को मकान तो दे दिया यही तो सोचके मर लेकिन मरने काद उसके क्या हुआ B को कुछ नहीं मिला है है की नहीं तो बिचारे के आत्मा बढ़कती रहेगी बढ़कती रहेगी के नहीं तो इसलिए क्या होगा तो भाई अगर इसके मरने के बाद इसके इंकमपटेंट होने के बाद C अगर मना करता है यह तो विचारा दे के मर गया लेकिन एक्चुली में बी के पास नहीं पहुंचा अब क्या होगा तो एक जो एलार होंगे यह के लीगल रिप्रेजेंटेटिव होंगे उन्हें ऐसे कंपंसेशन वी को आट सो रुपए देने पड़ेंगे तो एक लाग रुपए देने पड़ है की नहीं आत्मा आत्मा नहीं बढ़केगी यह जस्ट फेर एंड जीजनेवल है यह प्रिंस्पल अब इक्टी पे बेस्ट है है की नहीं विचारा जो आदमी जो करके मरा है तो जहां तक पॉसिबल हो वो वैसा ही रहे है की नहीं कितने का समझ में आई अगर कंसिडरेशन से है कंसिडरेशन से माली यह सेल होता मैं वी को बेच रहा होता वी इसके बदने मुझे 800 रुपए दे रहा होता कितना भी माली यह मैं कोई इसकी वैल्यू पांच लाग होती ठीक है यह मतां की वैल्यू पांच लाग होती और वी जो है इसे पांच लाग में खरीद रहा हो यहां पर कंसिडेशन होता है यह यह दे रहा है फार्म हाउस पांच लाग में तो अगर नहीं मिल पा रहा है तो से दो बापस बस सिंपल सा है तो कंसिडेशन कि यह अगरा फार्म आउस बेको इसलिए दे रहा हो कि बी ने इसकी बेटी से साधिकी हो आगी ने इसलिए दे रहा हो अब वह तो मिलने हैं पाया यह भी मर गया अब क्या मिलेगा बीको तो बीको कंसिडेशन आमांट किया हो जाएगी जितनी इस फार्म हुस की वैल्लू आ गया होगा अगर कहीं पर भी समझ में ना आए तो मुझे comment करके जरूर बताइएगा और कुछ देखना लिए नहीं और कुछ लिए देखना है बस एक डो केसिस हो रहे हैं जो डारेक्ट पूस दिए आते हैं कि यह case किस लिए टिटिड है इंग्ड को टिए नाम बस लिखे दे रहा हूं आप लोग याद रख किए गए को पर वर्सिस कूपर आफ के गए डारेक्ट पॉस्चन आएगा को पर्सिस कूपर इस case आपको टिक मालना है section 35 ठीक और मुहम्मद अब्जर वर्सिस घुलाम कासिन मुहम्मद अब्जर वर्सिस घुलाम कासिन देखिए कोसिस हमारी यह रहती है concept के साथ हमें यह सौन में आपाए कि question कैसे आएंगे है की नहीं फाइनल ही हमें number ज्यादा चाहिए होते हैं concept तो क्लियर करना ज़रूरी है लेकिन उसके साथ साथ यह भी दो पता चले कि यार concept साथ साथ उसके question कहां से आ रहे है यह वाला illustration फूप पूछा जाता है यह illustration है section 35 का ही illustration illustration देखके सब समझ में आ जाएगा कि यह election की बात कर रहा है और तो कुछ है नहीं इसमें चलिए ठीक करें थैंकियो हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग चलिए लास लेक्टर टीपीम हम लोगों ने क्या देखा था हम लोगों ने 10 11 12 और 17 देखा था समझ में आये था कि नहीं चलिए कमेंट करके बताये करें अगर ना सवज में आये करें अब उसमें से कोश्चन कैसे आते हैं कोश्चन यह आपसे पूछा जाएगा कि बताइए कि सेक्शन 10 के एक्सेप्शन क्या-क्या हैं तो आपको याद होना चाहिए दो थे कौन-कौन से पहला लीज और दूसरा मेरीड भूमेन जो की हिंदू, मुसलिम या बुद्धिस ना हो कोश्चन पूछा जाएगा कि मौक क्या केस का नाम था तुल्क वर्सिस मौक से किसका लीडिंग केस है तो आपको पता होना चाहिए सेक्शन 11 का है ठीक है पूछा जाएगा सेक्शन 12 का एक्सेप्शन क्या है तो आपको पता होना चाहिए सेक्शन 12 का एक्सेप्शन लीज है है कि नहीं ऐसे कोश्चन पूछे जाएंगे चलिए और वो आप एक दुबार रिवाइस करेंगे तो समझ में भी आ जाएगा आज हम लोग पढ़ेंगे 13 14 और 18 13 14 और 18 यह 3 सेक्शन देखेंगे आज हम पर्पिच्वल ट्रांसफर है 13 में तो ट्रांसफर टू अन्बॉन पर्परसन है और 14 में रूल अगेंस पर्पिच्टी है तो इन दोनों को ही समझे के लिए हमें पहले देखना पड़ेगा कि पर्पिच्वल ट्रांसफर क्या होता है ठीक है देखिए मैंने कुछ लिखके रखता है आपके लिए पर्पिच्वल ट्रांसफर माने होता है नेवर एंडिंग और या फॉर इंडेफिनेट पीरियर्ड पर्पिच्वल ट्रांसफर क्या होता है और लेजलेचर ने इसके अगेंस में रूल क्यों बनाया है यह दोनों चीज़ें जानना बहुत जरूरी ह है देखिए जैसा कि आप जानते ना कोई भी आदमी यह नहीं चाहता कि हम अपनी प्रॉपर्टी बेचें चाहता है क्या कोई नहीं चाहता है ठीक है लेकिन अगर हर कोई ऐसे ही प्रॉपर्टी को प्रोट्रेक्ट करके रखेगा तो उसका कॉमर्सियल कॉमर्सिलाइजेश कॉमर्सिति शुक्राइस तक ट्रस्में चाहता है कि यह मेरी प्रॉपर्टी मेरे वाद मेरे बेटे को एयसे इस अपके पास जाती रहे कोई बेच ना पाए, ऐसा आदमी चाहता है, चाहता है कि नहीं चाहता है, बहुत सारे रीजन होते हैं, इसके पीछे, क्या रीजन होते हैं, एक तो उससे जो अपनी प्रॉपर्टी से जो लगाऊ होता है उसे, है कि नहीं, अब आदमी चाहता है कि में पास सो बिगा खेत है, तो वो आंगे चलके बड़े ही बेच ना पाए या मेरी आउलाद आगे चलके इसे बेच ना पाए वो ऐसा कुछ करना चाहता है लेकिन ऐसा कर नहीं सकता क्यूं क्यूंकि बाई अगर प्रॉपर्टी बिकेगी नहीं तो रेवन्यू कहां से आएगा है कि नहीं में लौ बनाया है कि कोई भी आदमी अनलिम्टिड इंडेफिनेट पीरियट के लिए कोई प्रॉपर्टी लोग के ना रख सके ठीक सुझ म्यारी बात की नहीं चलिए अब क्या है इसको देखते हैं पर्पीच्वल ट्रांसोर्माने होता है नेवर एंडिंग और फॉर कि वह देखते हैं मेरे मेरे पास रहे मेरे खानiki और छोट अई रहे नपैंगवास के अढर्लों को रहे कहीं और झाया है अब आदमी रोकने के लिए क्या-क्या कर सकता है कैसे आदमी अपनी प्रॉपर्टी रोप सकता है यह आप बताईए देखिए पहला वो प्रॉपर्टी ट्रांसफर तो करेगा आपने बेटो को लेकिन उन्हें यह राइट नहीं देगा कि उसे कर सकें क्या है एक कंडिशन लगा दी क्या कंडिशन लगा दी कि देखो तुमारे पास प्रॉपर्टी आएगी तो लेकिन तुम बेच नहीं पाओगे ठीक ऐसे वो रोख सकता है या बाइक क्रिएटिंग ए लिम्टिड इंट्रेस्ट इन फेवर ऑफ अन्बोन पर्सन वन इसके बेटे को यह क्या हो गया है लिप्टेड इंट्रेस्ट हो गया ना तो ऐसे रोख सकते हैं एक तो कंडिशन लगागे कि उसे पावरी नहीं दे रहे बेचने की दूसरा लिम्टिड इंट्रेस्ट देके वन जनरेशन टुआ अनदर जनरेशन ठीक है तो ओन एक के मदलब है अन्बोन पसंद के पास जाएगी तो लेकिन वह मेजर होने के बाद भी उसे ना बेच पाए है कि नहीं तो यहीं तीन तरीके निकल के आते हैं कि जिससे आदमी प्रोपर्टी को इंडेफिनेट पीरियड के लिए रोक के रख सकता था है कि नहीं तो कोड ने क्या लेजलेचन ने क्या किया इन तीनों ही चीजों को प्रोइबीट कर दिया कंडिशन इस्टेनिंग एलिनेशन पड़ चुके हम लोग कहां पे है सेक्शन टैन क्या बोल दिया इसको कि प्रोइबीट करता है आप नहीं कर सकते हैं सब अब समझ में आई मैंने क्यों लिख यह स सब्सक्राइब दूसरा इसको भी प्रोइबीट करता है अगर आपने ऐसा किया तो ट्रांसफर वाइड हो जाएगा कि यह वेस्टिंग ऑफ इंट्रेस्ट इन फेवर ऑफ अन्बोन परसंट इसका इविन आफ्टर एटेनिंग मैजोर्टी यह सेक्शन फोर्टीन बोलता है ठीक है सेक्शन फोर्टी इसको प्रोइबीट करता है आप यह भी नहीं कर सकते यही कि इन तीन तरीके थे कि आप प्रॉपर्टी को इंडेफिनिट पीरिट के रोक के रख सकें लेचल ने इन तीनों पर लौब बना दिया ठीक है कंडिशन इस्टिन इसन टैन में मान लिया जाएगा वो ट्रांफर माना ही नहीं जाएगा इतनी वा समझ में आई चलिए अब एक एक करके अब बिल करते हैं सेक्शन 10 तो पढ़ चुके है 13 से देखते हूं इसको मिटा लें कि समझ में तो आ रहा है ना इसी लिए यह बराएगा यह लिग लिएगा यह काम आएगा अपके ठीक है सेक्शन 13 देखते हैं सेक्शन 13 क्या बोलता है बाई क्या आप किसी अन्बोन परसन को ट्रांसफर कर सकते हैं सेक्शन 13 क्या बताता है कि क्या आप किसी अन्बोन परसन को जो एक्जिस्टेंस में ही नहीं है क्या उसको कोई प्रापर्टी ट्रांसफर कर सकते हैं या उसके बेनिफिट के लिए उसे ट्रांसफर कर सकते हैं और अगर हाँ, तो कैसे, बस यही बात बताता है section 13, section 13 बोलता है, बिलकुल आप किसी unknown person को transfer कर सकते हैं, लेकिन तीन condition को follow करना पड़ेगा, 3 condition to be fulfilled, to create an interest, in favor of unborn person, क्या है बाइ बाइ तीन condition, unborn person, in favor of, बोलता है कि बाइ टांसफर तो तुम unborn person को कर सकते हो, बस आपको यह तीन condition follow करना पड़ेगी, पहली क्या, first one, no direct transfer, made, in favor of unborn person, पहली यह condition ही है, कि आप direct transfer नहीं कर सकते, unborn person को, no direct transfer can be made in favor of unborn person, क्यों, क्यों नहीं कर सकते बाइ, अर्य भाई हम लोगों ने पढ़ा था ना, कि transfer of property के लिए, जब transfer of property define पढ़ा था, तो क्या उसमें था, कि किसी भी property को transfer करने के लिए, क्या चाहिए, no living person, चाहिए कि नहीं चाहिए, इसी लिए आप उसे directly नहीं कर सकते, तो कैसे करें, क्यों नहीं कर सकते, इस पर आप लिए लिए लिए, because, because, transfer required, two living person, at least two living person तो चाहिए ना, इसी लिए नहीं कर सकते हैं, तो फिर कैसे कर सकते हैं, अरे भाई, आप किसी living person को, living person को limited interest दे दें, कि जब तक वो person जिसको आप, जो unborn person है, वो existence में नहीं आ जाता, तब तक उसके पास limited interest रहे उसका, ठीक है, यह क्या, एक bridge की तरह काम करेगा, ठीक है, कि भाई, एक property को एक आदमी से, दूसरे आदमी पास पहुँचाना है, तो भी उस आदमी पास, जो existence में अभी नहीं है, तो उसके लिए, एक living person को आप दे दो, limited interest, वो क्या करेगा, एक bridge का काम करेगा, कि आपकी property, और जब तक वो living person, जब तक वो unborn person आ नहीं आता, तब तक के लिए, उसको जोडने का काम करेगा, है कि नहीं, ठीप, दूसरी condition क्या है, दी अनबोन person, must come in existence, must take birth, before the, death of, such living person, क्या मतलब है इसका, इस देखो भाई, अब पहने मतलब है, मैंने काना कि, वो इस डिस्क का काम करेगा, तो, unborn person जो है, उसका existence में आना जरूरी है, किस से पहले, जिसको limited interest दिया है, उसके मरने से पहले, ठीक है, उसका existence में आना, जरूरी है, अगर existence में नहीं आता है, तो क्या होगा, इसमें दो बातें ध्यान दगी है, पहली condition क्या थी, कि हम directly transfer नहीं कर सकते, हमें क्या करना पड़ेगा, जब तक के लिए, किसी living person को, limited interest देना पड़ेगा, ठीक है, दूसी condition, कि unborn person का, existence में आना जरूरी है, जब उसके मरने से पहले, जिसके पास limited interest है, ठीक है, तो मान लीजिए, existence में तो नहीं आया, उसका मतलब वो पैदा तो नहीं हुआ, लेकिन वो मा के पेट में है, तो क्या माना जाएगा, ठीक है, अगर वो, उसके मतलब समय है, इन मदल्स बाउम है, ठीक, मा के पेट में तो क्या माना जाएगा, अरे भाई, कोट उसे मान लेगी, कि वो existence में है, ठीक, existence में कोट उसे मान लेगी, अगर मान लीजिए, वो आता ही नहीं है, ठीक है, ना वो माके पेट में है, ना वो existence में है, तो क्या होगा, तो property रिवर्ट बैक हो जाएगी, इसके पास, अरे भाई, ट्रांसपरर के पास, है कि नहीं, ट्रांसपरर के पास, रिवर्ट बैक हो जाएगी, प्रापर्टी, ठीक है, तो ये दोनों कंडिशन आपने देख लिए, क्या-क्या, कि अगर वो माके पेट में है, मतलब, जिसके पास lived interest था, उसके मरने से पहले, अगर वो माके पेट में है, ठीक है, या उसके मरते टाइम, अगर वो माके पेट में है, कि तीसरी कंडिशन क्या है मैंने का ना की तीन कंडिशन में चाहिए तीसरी कि इंटरस्ट ट्रांफर कि ट्रांसफर कि तु अन्बोन पर्शन मस्ट भी एक्सल्यूट क्या है भाई कि भाई जो मस्ट भी जिस आदमी जिस अन्बोन पर्शन के पास प्रॉपर्टी जा रही है न आप एप्सल्यूटली उसके पास होना ही चाहिए उसके पास लिम्टेड इंट्रेस्ट नहीं रहेगा ठीक है कैसे देखिए समझाते हैं भाई ए है उसने अपनी प्रॉपर्टी वो बी को देता है ठीक लिम्टेड इंट्रेस्ट में कि भाई तुम इसकी भ्यान रखना ठीक है कब तक जब तक तुम्हारा बेटा बीस सन बीस सन भीक है जब तक यह ना आ जाए या इसमें चलिए एक ती जोड़ जोड़ाएं सन और बीस सन सन अभी देखिए ए प्रॉपर्टी बी को ट्रांसफर करता है बीको लिम्टेड इंट्रेस्ट में ट्रांसफर करता है कि यह जो है किसके पास जाएगी यह तुम्हारे बेटे बीके सन के पास और इसको भी लिम्टेड इंट्रेस्ट देता है इसके बाद किसके पास जाएगी इसके भी सन के पास बीस सन सन ठीक है कि इते जनरेशन को दिना चाहता है यह तो लिविंग परसन है यह तो अभी एक इस्टेंस म उसके पास जाएगी ठीक कि इसको फो एंफू अगर किसी अन्फवल नहीं तो लिम्त्रणी सब्सक्राइब तो अगर सिर्फ यह यहीं तक होता है यहीं तक होता यह तो तो यह सही होता तो यहां पर इसे एपसल्यूट इंट्रेस्ट देना पड़ेगा इतनी आश्वाज में आई बस इतना ही यह बोलता है अब इसमें क्या है एक चीज और अगर ऐसा वो करता तो वाइड होता ना इसमें एक चीज और लिए फिसे मालिए बीस सन सन होता थिक तो इसी पे ही इसी को ही इंगलेंड में क्या बोलते हैं रूल ऑफ डवल पॉसिबलिटी सोधिक और यह इसको भी इंगलेंड में इसे प्रविट करते हैं ठीक है वो मानते इसको भी बोलते हैं रूल क्रोल पॉसिपिलिटी कैने मतलब से मृतना है कि इसी को rule of double possibility बोलते हैं और एक केस है केस का नाम है विटबे वर्सिस मिचल विटबे वर्सिस मिचल क्या हुआ था इस केस में इस केस में rule of double possibility को recognize किया गया था मैं यह क्यों बता रहा हूं क्योंकि यह उत्तराकंड में बहुत बार पूंचा गया यह question कि रूल of double possibility कि से related है आपको बताना पड़ेगा section 13 से कि किस केस में rule of double possibility को recognize किया गया था विटबे वर्सिस मिचल में बहुत बार पूंचा गया इसलिए यह चीज बतानी जरूरी थी और इसका कोई मतलब नहीं है आप ठीक है और section 13 का एक leading case है कि याद रखिएगा कभी भूलिएगा मत जैसे मोरी वीवी बसे गमोदर डांस याद है आपको वैसे इसे याद रखिएगा कौन सा गिर्जेस दत वसे दक्ता दिन गिर्जेस दत वसे दक्ता दिन यह केस का नाम है ज्यान रखिएगा ठीक है leading case है किसका section 13 का इसके fact ऐसे ही थे क्या था इसमें कि वह property अपने बतीजी को देता है और यह लिखता है उसमें कि देखो जब तक तुम जिंदा हो तुम्हारे बेटा हुआ तो उसको और अगर तुम्हारे बेटी हुई तो तुम्हारी बेटी के पास भी limited interest रहेगा फिर उसके बाद अगर यह अगर नहीं कर सकते यह इसका बॉले साइब section 13 की क्या है कि सब्सक्राइब कर सकते हैं बिल्कूल कर सकते हैं लेकिन आपको तीन कंडिशन फॉलो करने पड़ेगी पहला कि आप उसे डिरेक्ली नहीं कर सकते किसी एक थ्र पसंड को पाइंट करना पड़ेगा एज इस लि और प्रॉपर्टी रिवर्ट बैक हो जाएगी तीसरा अगर अमोर परसंट को कर तो से आपशल्यूट इंटरस्ट ट्रांफर करें गे लिम्टेट इंटरस्ट से काम नहीं चले गा ठीक है फिर वह व्याइड लिया जाएगा ठीक है ठेट ट्रांफर ही नहीं इसमें चलिए अब जल्दी से सेक्शन 14 क्याते हैं 14 क्या कहता हूं कि चलिए सेक्शन 14 क्या है रूल अगेंस्ट पर्पिजटी क्या बोलता है पर्पिजटी मैंने आपको बताया ही अभी क्या होता नेवर एंडिंग या और इन्डेफिन पीरियट तो उसी के अगेंस्ट में एक रूल है रूल अगेंस्ट पर्पिजटी जो सेक्शन 14 बताता है कि आप property को indefinite period के लिए रोग के नहीं रख सकते हैं ठीक यह यह बोलता है इसे तो कैसे नहीं रोग के ज़दा रख सकते हैं आप एक example समझिए मान लिए A ने property transfer किया B को ठीक उसने का B के बाद C को C के बाद D को B के बाद E को ठीक ऐसे उसने transfer किया ठीक और E के मरने के बाद E के मरने बाद property बापस A के ancestors को आ जाएगी A के A के sons को आ जाएगी ठीक क्या यह valid होगा A ने property B को पहले transfer की कि B जब तक दिएगा B के पास B के बाद C के बाद C के बाद D के पास अज यह चारो अगर living person मतलब अभी जिन्दा है जिस टाइम पे वो transfer कर दा है यह चारो जिन्दा है तो यह valid माना जाएगा ठीक यह valid माना जाएगा क्यों क्या यह रूल इस प्रफिटी का वालेशन नहीं है अरे भाई नहीं है क्यों क्या यह इंडेफिनेट के लिए है अरे भाई अगर चारो जिन्दा है तो maximum यह कितने दिन जी सकते हैं मुश्किल सब्सक्राइब यह रही है सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि 70-80 ये जिये गए सब के सब उसके बार एक पास आई हिए वापस मानलार एक सनस के पास तो ये वैलिझ उसी में अगर को एक काईता अब फ खो जाएगी ठीके बी concurrent को जाएगी इसके बार इसके पार इसके खन को जाएगी इसके बाद इसके तो को जाएगी तो यह जो होता यह वालेशन हो जाता यह नहीं का सकते हैं यह ट्रांफर वाइड माना जाएगा यह वाइड माना जाएगा यह वाइड माना जाएगा कहने का मतनफ सिंपल्स इतनी बात है अगर इसमें ही इसमें ही अगर वो कह दे इसके बाद इके सन को जाएगा जो कि existence में नहीं है ठीक इसको ये absolute दे दे तो भी ये valid है ठीक इसके बाद वो बोलता है इसके sun को जाएगा तो ये valid नहीं माना जाएगा सम्म्यारी की बात की नहीं तो ये valid हो जाएगा बात सम्म्यारी की नहीं देखिए आप किसी अगर unborn person को transfer कर रहे हैं अगर आप किसी unborn person को transfer कर रहे हैं तो उसमें क्या होगा कि आप कि हां तो कहा है हम लोग इसमें जो है इसमें हम लोग तहां पर थे तो इसमें हम लोग पर देखना है कि जो section 13 में था ना unborn person उसी में बस एक आप क्या जोड़ दीजिए आप क्या उसी में जोड़ दीजिए कि भाई कि जो unborn person है जिसके पास property transfer हो रही है उसमें क्या था यह ने transfer की B को B के बाद B के son को है कि नहीं जिसके son को तो जो unborn person है इस पर भी आप कितनी time के लिए रोग सकते हैं बस यहीं पर इतना ही बताता है क्या बताता कि आप 18 years के लिए मतलब जब तक कि majority attend नहीं कर लेता है तक तक के लिए आप रोग के रख सकते हैं property को बस रूल अगेंस property यहीं बताता वह चारो clause वो तीनो clause जो section 13 में थे उसके बाद एक clause और लिख दीजेगा क्या इसी में अगर section 14 भी आए ना तो 13 वाले तीनो clause लिखने ही होंगे चौथा clause और डाल लीजे क्या लिखिए note करिया wasting of interest in favor of ultimate beneficiary may be postponed only up to the life or life of living person plus minority of ultimate beneficiary but not beyond debt अगर आपने इसके आंगे किया तो फिर यह वाइड मान लिया जाएगा चलिए अब देखते हैं इसका formula क्या है कि इसका formula लिखिए पार जाए section 14 के साफ़ से maximum remoteness of wasting section 14 ग्राफ से maximum remoteness of wasting क्या होगा यह होगा अप तू दा लाइफ अफ लाइफ लाफ पर्सन अप तू दा लाइफ अफ लाफ लाफ लिविंग पर्सन प्लस एज अफ मेजर्टी अफ अफ अनबोन पर्सन कि क्या हो गया यह कैने का मतलब है मान लिए ए ने वी को ट्रांसफर किया तो इसकी जिंदिगी भार है ठीक है उसके बाद प्लस जो अनबोन पर्सन है अनबोन पर्सन उसके 18 साल इतने ही टाइम के लिए आप वैलिड़ी ट्रांसफर कर सकते हैं रूल अगेंस प्रॉपर्टी आपको प्रॉपर्चिती इतना ही आपको पावर देती है अब बी के जगा और भी लोग हो सकते हैं लिविंग पर्सन कितने भी हो रखते हैं माल यह बी, सी, डी, ठीक है यहाँ पर इतने लोग थे ना ए तक यहाँ सब यह पूरा वैलिड है ठीक है लिविंग पर्सन कितने भी हो क्योंकि मैंने बता रहें कितने टाइम तक जीएंगे मुस्किल सतर से असी साथ इससे कोई फर्ट नहीं पड़ता लेकिन आगर आपने फाइन और मैने और माल लो 9 months plus 18 years इससे जाड़ा नहीं हो सकता है कि नहीं चलिए अब इसके दो exception है कि जूल अगेंस प्रोपर्ड जी कि दो exception है कि इसमें यह नहीं अप्लाई होता पहला section 18 section 18 में नहीं होता ट्रांफर पॉर बेनिफिट ऑफ पॉलिक, थी दूसरा एक्सेप्छन है, अग्रीमेंट परस्णल एग्रीमेंट, वस्णल एग्रीमेंट, बस यह दोनों है, क्या क्या है बएग्रीमेंट। सेक्षण 18 सेक्षण 14 के रूल अगेंस पॉलता है सेक्षण 18 यह बोलता है कि अगर आपने कोई प्रॉपर्टी किसी प्लिक इंटर्स के लिए ट्रांसफर की है मतलब किसी होस्पिटल के लिए किसी चैरिटी के लिए तो उसमें प्रॉपर्टी के लिए फ्रांसा का सकते है कि बाइब ऐसी चीजी मान लिके प्रांसफर कर दी तो उसमें प्रॉपर्टी के लिए प्लाई होगा क्यों क्योंकि ट्रांफर ऑपर्टी होता है प्रांफस तोडे हो रहा है सब्सक्राराइद ऑव्रेस का नाम है इसमें क्या बताया तो अब्जेक्ट बतायेगा अब्जेक्ट और रूल अगेंस पर्पिटिटी इस पब्लिक पब्लिक पॉलिशी ठीक है बस इतनी ज्याद पूचा गया एक दोबार गया ठीक है अब्जेक्ट ऑफ रूल अगेंस पर्पिटी को अब्जेक्ट पॉलिशी बोला गया था ठीक है चलिए मेरे साब से आपके समझ में तो आ गया होगा ठीक है एक बाप बढ़के देख लीजेगा ना समझ में आए कहीं पर तो मुझे कमेंट करके बबताईएगा देखते हैं फिर ठीक है और कुछ नहीं तरफ ठीक है चलिए तो कहां तक हो गया 15 और 16 यह आप रीड माल लिए गा इसमें से ना मेंस में कहीं लिखना होता है और ना इसमें से प्री में पूछा जाता है ठीक है आप खुदी देखी लिया था एटीन अभी देखा हम लोग ने एटीन देखिए ट्रांसफर इंपर्जिटी फॉर बेनिफिट ऑफ पबलेग दर इस्टिक्शन इन सेक्शन फॉर्टी इसमें यह रूल अगेंस पर प्रफिटी अप्लेट नहीं होगा चलिए तो कल अम लोग पढ़ेंगे वेस्टे इंट्रेस्ट और कॉंटिजन इंट्रेस्ट चलिए ठीक है थैंक यू हेलो दोस्तों कैसे आप लोग तो टीप अम लोग का सेल हो चुका है अम लोग क्या पढ़ेंगे आप अगला टॉपिक मॉट गेज कहां दिया हुआ है यह मैंने आपके लिए टेबिल त्यार की है अभी सब्तमन में आ जाएगा क्या है इसमें देखिए भाई मॉट गेज ज से लेके कहां तक दिया हुआ है ना समझ में आए तुरंत कमेंड करके बताईएगा विशाल भाई यह वासों में नहीं आई ठीक है मैं अगले लेक्चर में आप वह डाउट किलिए करूंगा कि चलिए तो मॉट गेज क्या होता है वाई चैप्टर फोल बोलता है ऑफ मॉट गेज ऑफ इमोल प्रोपर्टी एंड चार्ज यहां पर मॉट गेज जो है वह हमेसा इमोल प्रोपर्टी का ही होगा ठीक अब सेक्शन 58 इसका वेरी इंपॉर्टेंट क्या बताता है सब जाने के लिए पुड़ा क्लिए करना पड़ेगा इसे फिर से बना लेंगे दिखतोर आए ना साफ साफ देख चाहूं दिख रहा है कि नहीं हाँ दिखतोर आई है चलिए क्या है भाई है कि सेक्शन 58 जम लोगीट मालेंगे ना कि तो क्या पता चलेगा हमें पता चलेगा मॉट्गेज क्या होता है कि बोर्ट थोरा चोटा अब लगने लगा है मुझे बड़े बोर्ट का इंतजाम करना पड़ेगा तभी काम बनेगा कि देखें वाई मान लीजिए एक आदमी है उसे चाहिए कुछ पैसे ठीक है अगरे एक आद्मी है जिसके कुछ पैसे चाहिए उसे अजरां कि पैसों की थिक अब क्या है उसके पास सिर्फ और घर एक यह वाईठ हांज़स कोई झीज नहीं ठीक अब क्या है वह इस घर को बेचना तो नहीं चाहता बेकिन पैसों की उसे बहुत जरुवयत है जरुद समझेंगे नहीं अब पहले तो यह ओनलाइन लेक्षर एविलेविल नहीं थे तो पिचारे एक वो अपने बेटे को पढ़ाने के लिए जुबिसरी की त्यारी कराने के लिए क्या चाहिए पैसों की जरूरत है एक ही घार है उसको वह बेचना भी नहीं चाहता लेकिन पैसों क लुके लेकिन यह से बी को पांच लाग रुपए में मॉट गेज रग देता है गिरमी रग देता है और कहता है कि तो मुझे पांच लाग रुपए देता है तो यहां पर यह कौन है कि एक है त्रांसफर है ठीक है कि कौन है are only है कि आप क्योंकिसंधनक का है ना जैसी style हम लोग ने पढ़ा ता तो उसाधा थो इसमें क्या होता है यह त्रांपर इंट्रेस्ट क्यों यह बाई इसने इस लियंव सकियो मैं इसे पैसा दिया है यहां पर क्या ट्रांसफर हो रहा है यहां पर इंटरस्ट ट्रांसफर हो रहा है क्यों कि यह डैप्स को भी अपना जो से पैसा दिया उसको सिक्यूर करना चाहता है बशेकर पर आगरंध ईभल confirm जाइद जेहां अगर मौड़ेज होगा मौड़ेज के केश के ट्रांस्फरर को मौड़ेजर बोलते हैं इसको मौटगेजी बोलते हैं इस प्रापर्टी को जो सब्जेक्ट मैटर है उसको हम मौटगेज प्रापर्टी कहेंगे मौटगेज प्रापर्टी ठीक और मनी जो पांच लाग रुपेस ने दी है इसको हम मौटगेज मनी कहेंगे और कुछ है और अगर मान लीजिए इसको ट्रांसफर करते समय रेजिस्ट्रेशन की जरूरत है ठीक है हर केस में नहीं होती अभी हम लोग यह देखेंगे तक में मालूम पड़ेगा अगर ज़िस्ट्रेशन की जरूरत है तो उसको हम मौटगेज दीट कहेंगे ठीक यह ठम समझ में आ गए है क्या क्या है यह सब सेक्शन 58 में दिये हुए है ठीक है सेक्शन 58 में क्या क्या दिया हुआ है कि मौटगेजर कौन होगा मौटगेजी कौन होगा ट्रांस्फरर मौटगेजर होगा ट्रांस्फरी मौटगेजी होगा मौटगेज प्रॉपर्टी क्या होगी जिससे डेप सेक्यूर किया जा रहा है वो प्रॉपर्टी मौटगेज प्रॉपर्टी होगी मौटगेज मनी क्या होगा जिता एने 20 रुपया लिया है वो मौटग बात बोलता है मौर्डेश डाट्रांस्औरो क्या है बाई सेल में क्या था सर ऑपन करनी चाहिए जैए चाहार उसके पास मचान है तो बताए कि मैं यह वाले मकान को आपको मौड़ेज कर रहा हूं ठीक है for the purpose of securing the payment of money किसलिए securing the payment of money advance or to be advanced by way of loan and existing of future depth or for the performance of engagement which may give rise to pecuniary liability अब क्या होगा जो क्या होगा एक उपर एक pecuniary liability बना देगा क्या बना देगा कि इसे पांतला रुपए लोटाने हैं भी को ठीक है अगर कोई इंट्रस्ट है हुआ है तो इंट्रस्ट भी साथ में ठीक क्या होगा इसके उपर एक liability pecuniary liability आ जाएगी यह दियान रखिएगा यह पांतली आना भी important है इससे ही मालूम फड़ेगा ठीक तो इस टाइप के हम ट्राजेक्शन को क्या करते हैं मौट गेज बोलते हैं ठीक है इतनी वास्वन में आई चलिए अब यह देखते हैं क्या लिखा हुआ है देखिए यह मौट गेज जो हैं छे टाइप के मौट गेज हैं जो की टीपि ए में बताये रहे हैं काइन्ट्स ओप माॉट गेज़ को लोग देखें धी सब 58 में दिया हुआ एथिक है कौनसा का knappe में ये सब दिया हुआ है क्या की माय बल्रल है माचिजा का न या सब बाट है वी मैं सीम्पल मॉट गाइस दिया हुआ है सी में मौटगेज बाई कंडिशनल सेल दी में यूजओ फैक्टरी इमें इंगलेस एफ में मौटगेज वाई डिपॉजिट ऑफ टाइटल डी जी में अनलमस मौटगेज ठीक है तो इस टाइब के पूरे छे कितने काइंड के मौटगेज हैं तोटल सेक्स हैं ये भी एकाथ बार पूछा गया है ठीक है उत्तराखन में पूछा गया था क्या टीपीए में कितने काइंड के मौटगेज बताए गए हैं आपको मालूप होना चाहिए छे एक दो तीन चार पांच छे सिंपल मौटगेज मौटगेज बाई कंडिशनल सेल यूजओ फैक्री मौटगेज इंग कंडिशनल सेल कहां दिया हुआ है तो आपको पता ओना चाहिए 58 के क्लाउज C में ठीक है अब देखिए इसमें याद करने वाली क्याट्रिक है आप दो तो इसमें डारेक्ट पता चल लाँ है सी में conditional sale दिया हुआ है यह से English C से conditional sale दो ऐसे याद हो गया ठीक अब सबसे पहला simple है तो आपको बीवी पता हो गया अब रहे गए दो भी कर यूद्र फैक्री मौर्गेज बीच में दिया हुआ है और सबसे सब्सक्राइब करेंगे इसको आप ऐसे माने चलिएगा कि अभी यह नहीं है अभी हम लोग इन पांश को आरे इसमें समझने होई का अब लोग देखे चीजें ओपर मैंने क्या लिख रखता है देखे दो राइट हमेशा होता है जो मौट्गेज होता है अपनी प्रापरटी रखकी है ठीक है उसका एक राइट होता है राइट नेंग् ऑकषट है अगर वो मौट्गेज है अगर बंसेओं ठीक है इसका क्या concept है कि अगर कोई भी मौट गेज प्रोपर्टी आपने मौट की है तो उसमें एक राइट आपका हमेशा होगा कि आप उसको प्रोपर्टी को बापस ले सकें ऐसे जो डेप्ट मनी जो मौट गेज मनी है उसको पैप करो आपको प्रोपर्टी वापस मिल अगर मैं बेचनी चाहता होता तो यह 10 लाग की प्रोपर्टी तो मैं 10 लाग की नहीं बेच देता तो पांच लाग की इसको क्यों मौट गेज पर रखता तो पूट यह बाद जानती है तो यह राइट हमेशा होता है चाहे किसी भी टाइप का मौट गेज हो उसके पास मौट गेजर का राइट है जो उसे मिलेगा है यह सेक्शन 60 में दिया हुआ है अभी हम लोग इसके वारे में पढ़ेंगे लेकिन यहां पर आप इतना जान लिए इसी तरीके से भाई मौट गेजी का भी एक राइट है क्या राइट है अरे भाई उसने जो पैसा दिया है व वह से वापस मिलें है कि नहीं है जैसे यह का प्रॉपर्टी लेना एक राइट है बेसिक राइट है इसका ठीक है वह कैसे भी आप कुछ भी मौट गेज करो कैसे भी करो कोई भी कंडिजन लगाओ आप राइट तूर कि जिडीन को नहीं अटा सकते हैं हमेशा उसके पास रहेगा इसी इसाफ से बी के पास भी एक राइट होता है जो कभी उससे नहीं अटकता कौन सा सूफ और रिकवरी ऑफ डैफ की बाई जो पैसा हमने दिया है वो उसके लिए केस पाइल करके हम पैसा ले लें फिर चाहें पर हो चाहें कंडिशनल वह चाहें यूजव फेक्टरी हो थो कि यूजव फेक्टरी में लुक्त है पूस्वाइट कि यूद्ट अथि में नहीं होता है इसमें और लिए और मैं और सबस्वेद्टिय का आब इसको इसको अटाना पड़े हैं बना लिए अतना इसे इसे भी बना लिए अब इस सब बता दूंगा इसमें कैसे कुश्चन आते हैं क्या करना होगा आपको ठीक है एक चार्ट से ही आपका पूरा काम चल जाएगा ठीक है बहुत सारी कंफिजन होती दिए सब दूर हो जाएगा हमारे पंकर सार है उन्हों ने अधिव अताया कि एक है यह जिए बाइट क्या है चाहिए टीपॉजिट ऑफ टाइटल डीड हो इसको अभी लोग छोड़ जोड़ेते हैं तो यह दोनों चीजे यूज़ें मॉट्गेज में ने क्यों यह नोट लिखा अभी हम लोग वीड मारेंगे तब लोग को पराता यह दो बात हैं यह दोनों चीजा आगे समझ में लाइट टू रिडीम सेक्षन 60 में दिया हुआ है यह हमेशा इसके पास होता है तीक है किसके पास मॉट्गेजर के पास दूसरा जो मॉट्गेजी है उसका अपने पैसे बापस लेने का राइट हमेशा रहता है तिक चलिए यह सेक्षन 60 में दिया हुआ है और यह सेक्षन 68 में दिया हुआ है इन दोनों को में पढ़ेंगे लेकिन अभी आप यहां पर थोड़ा थोड़ा इसको देखी है चलिए अब इसको रीड मालते हैं क्या है पैराग्राफ जो ए जो है 58 का यह वह यहां पर हो गया था ठीक है सब्सक्राइब अब देखते हैं सिंपल मौट्गेश क्या है विदाउट डिलीवरिंग पजेशन ऑफ दे मौट्गेश प्रोपर्टी क्या हो रहा है यह हम लोग ने क्या है ट्रांसपर पजेशन मौट्गेश की खातिय दीवी है कि उसने वहां पर उसका इंट्रस्ट तो इक मंटन का नहीं दीआ था तो यह होता कासियत क्या है सकते धूंद नहीं होता प्रशेशन ट्रांफर नहीं होता तब मॉट्गेजर बाइंड हिंसेल परस्टनली टुपे दा मॉट्गेज मॉनी या उसके पाद होता है परस्टनल लिएबिलिटी होती है उसमें थी कि पैसे वो देगा खुदी एंड अगर वो पैसे नहीं दे पाता है तो उसके पास होगा मॉट्गेज प्रोपर्टी टुपी शेल और आपको जानना है कि कोई भी मॉट्गेज सिंपल है कि नहीं है तो आपको क्या कर देखना पड़ेगा अगर पजेशन नहीं दे रहे हैं प्रोपर्टी का पजेशन मॉट्गेजी को नहीं दे रहे है और उसमें अगर वो इन टिफॉल्ट अगर मॉट्गेज पेमेंट नहीं कर पा रहा है अगर उसके पास राइट टु सेल है तो फिर वो सिंपल मॉट्गेज होगा सिंपल सी बात यह है कि सिंपल मॉट्गेज की खासियत ही होती है कि मॉट्गेजी का पास सेल करने का राइट होता है ठीक है फोर क्लोजर का नहीं होता है जिकवरी ओफ डैट का तो हमेशा होता ही है पाजेशन ओफ ट्रांफर नहीं होता है ठीक चलिए अब मॉट्गेज बै कंडिशनल सेल वेर दा मॉट्गेज ऑफ ऑस्टेंसिबली सैल दा मॉट्गेज प्रोपर्टी ओं कंडिशन डेल्ट और टिफाल्ट ऑफ पेमेंट ऑफ दो मॉट्गेज मनी ओने सटेंडेट दा सेल सेल विकम एप्सल्यूट अब इसमें क्या होता है राइट टू सेल तो नहीं होता ठीक ह कोई बात नहीं होता है कि इसको आप लीड मारीएगा एकदम समझ में आ जायगा पूरा यूद्ध फैक्त्री मोट्गेज में क्या होता है यूद्ध फैक्ट्री मोट्गेज में क्या होता रहे इसके पास कि मैंने किसी को प्रॉपर्टी मौटगेज की मैंने उसे मौटगेज पर घर दिया माले एक लाग रुपए में तो मैं तब तक रखो जब तक तक तुम इससे एक लाग रुपए पैदा नहीं कर लेते माले जिए उस मकान का रेंट आता है 10ज्लब रुपए तो एक लाग रुपए जैन्हें माति चैनल तो लीए उसाल के लिए में और देआ नहीं होता है स्ञेजम तरफाटि से ही पैसाना होता है अब बस स्माज में यूज फैक्ट्री मॉट्गेज में सूफ और रिकवरी ऑफ डेफ्ट मॉट्गेजी के पास क्यों नहीं होता क्यूंकि वो केस फाइल करके पैसे नहीं ले पाएगा इसमें कैसे ले पाएगा आप उसी प्रॉपर्टी से पैसा पैदा करें ठीक है जब अगर यूज फैक्ट्री मॉट्गेज पर दी है तो क्या का आया उसने इससे जब तुम्हारा एक लाग रुपए निकाल आए तब तुम हमें यह वापस कर देना कि मैं तुम्हें यह जा हूं लेकिन मैं यूद फैक्ट्री मॉट्गेज्ट कर रहा हूं मैं पैसा तुम्हारा एक लाग रुपए नहीं देपाऊंगा तो इस पैसा पैसा जब हो जाए नहीं एक बीक से कहता कि तुम एक लाग रुपया में दे दो ठीक है और लेकिन वह इस मकान का इसको पजेशन नहीं देता है तो यूज फैक्ट्री मौटगेज में ट्रांसफर पजेशन होता है अरे पजेशन जब वो उसे देगा तभी तो पैसा पैसा पैदा करके यह बापर देगा तुमने ली क्यों यूज फैक्ट्री में क्यों ली यूज फैक्ट्री में सिर्फ पैसा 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 निकल आए जिता भी तुम्हारा मौटगेज्ट था उसे वापस कर दो ठीक तो ना आप इसके प्रॉपर्टी को सेल करने के लिए केस पाइल का सकते हैं किसाब एक लाग प्षू के लिए फेक पैदा नहीं हो पाइए इससे इसको बेच के हमें एक लाग रौ पैदा नहीं कर सकते कीऊ कि यूज फैक्ट्री है टीप फोल ग्लोजर के लिए भी नहीं डाल सकते हैं कि और रिकवरी ओफ डैप्थ नहीं कर सकते हैं उसकी कोई लाइडिटी नहीं है एक ही है ट्रांसफर ऑफ पजेशन लो और पैसा पूरा लोग से उस प्रपरटी से इंगले स्मॉड गेश क्या होता है इंगले स्मॉड गेश जो ठ्रांसफर पॉजिशन रिस ना इसमें डानangen होगा ना फॉर्ट ना फॉर्ख क्लोजर होगा इंहां तक रिक एम डाज को से लोगा ना रायक में वोगा यह में अदेश्टर उपणम मुखळाहिक कर सकते हो टिक और अगर पैसा नहीं लोट आता है तो आप केस पाइल करें सूफ और रिकवरी ऑफ डैप कोड में किसाब इन से दिलवाओ अब यह दें जहाएं इनका घर बेचते दिया जाएं अब अब बड़े बड़े सेरों में क्या होता है कि आदमी जो है उसे पैसा चाहिए होता है अब वहां पैस्ट्राइजेशन से कोई लेंजना नहीं होता है वह क्या करते हैं वह अपने कागद लेके जात बैंक में बैंक में हमेशा मॉटगेज भाई डिपाउजट ओप्टाइटल डीड होता है क्या होता है वह अपने बाई मकान का आदर लेके गए बैंक में जमा किये बैंक ने देखे हावाई नहीं का है तो भाई लोन दे दिया उसके ओपर ठीक है उसी को हम बोलते हैं मॉट इसमें क्या होता है अगर आपने पैसा नहीं दिया बैंक आपका घर बेज देगी उनके पास राइट वहता है ठीक है अगर राइट वह तो फोर्क्लोज़ट हो रही सकता ठीक और सूफ और रेकबरी ओप्डेप्थ होता है वह तो पजिशन इसमें नहीं मिलता के वर डॉक इसमें कंडिसन तो अपनीं को से लिख सकते हो आपने अगर अपनी कंडिसन कुछ ऐसी लिक्त है जो कंडिशन इनमें से मैच नहीं घा रही है या इनका मिक्षर ने है ठीक है कुछ आपने ऐसी कंडिशन लिखी जो ना तो सिंपल में फॉल नहीं हो रहा है इन पांचों में फॉल नहीं हो रहा है तो वह कोट आपकी कंडिशन पर ही बेश होती है ठीक एस पर यूर कंडिशन जैसे आपने सेट की हैं उसी हिसाफ से आपके राइट होगे तो अनलोमस मौटगेज में सब आपके उपर होता है रिकबरी और राइट तो रहेगा ही रहेगा उसके पार चाहिए आप कुछ भी कंडिशन जोड़ दो ऐसा कभी नहीं कर सकते आप को कि देखो तुम यह मुझे मौटगेज कर रहे हैं लेकिन तुमने एक साल में पैसा नहीं दिया तो फिर यह तुम्हारा मकान कभी तुम्हें नहीं मिलेगा ऐसा नहीं कर सकते आप ठीक उसके पास राइट तो हमेशा रहेगा ही रहेगा क्योंकि उसने मौटगेज इसलिए कि भाई वह बेचना नहीं पास मेरे पास आजा it ऊसका उसका कभी दूर नहीं जा सकता इस इसाफ से होता है रिक बीटर्ट बाई जिसमें पैसा दिया रहे हिसा उता है जसमें कैसे आते हैं वो इंब्लटा है throw sec कैसे आता अ वह बता कि पी सब्सक्राइब और पॉइसा कमें नहीं होता है इसमें और इसमें कंफीजन होगी नहीं यह दोनों तो होंगे यह चोड़के इसमें नहीं होता बाकी आपको यह तीन यार करने हैं पॉधे न होता है और किसमें ट्रांसफर ऑफ हागों सब्सक्राइब होता है लुधेस्ट प्राइब माइस्टि निल्सरी मोड्रिकर तो कि में किसमें ये ऑर इंङ्लिश में होता है तन्साइब होता है है मिक्षर होता है इंगलिस मौडगेज को मिक्षर है शिंपल प्लस यूजव फेक्ट्री का शाम इसमें दोनों की कंडीशन होती है जाल सकते हैं कि निसकांगे रचा आपकान बेचने के लिए से का केस कर सकती है कि पोर्ट में करेगी माई लॉड एनका जो है ये पैसे नहीं दे पा रहे हैं अब इनका मकान बेच के मुझे पैसा दिया जाए ठीक कन्विक्जुज मत होना मटhov के कन्डिशनल सेल नहीं होताय ठीक न कर अगर दडी лишires होई इत दिन में अगर पैसमा नहीं देता तो फिर क्या करते हैं या करते हैं मोडरल पास करवा नहीं दिया ठीक अगर केस्ट फाइल करने के और ऑडर पास होने से पहले भी या डिक्री एग्जिकूट करने से पहले भी अगर मौट्ट गेजर पैसा दे देता है तो उसे प्रॉपर्टी बापत मिल जाएगी लेकिन डिक्री एग्जिकूट हो गई उसके बाद फिर नहीं म है कि अगर तुमने एक साल के इंदर पैसा नहीं दिया तो यह सेल वैलिड मान ली जाएगी और पैसा दे दिया तो यह सेल वाइड हो जाएगी ठीक कोई दिक्कत दिक्कत दो तो कमेंट करके जरूर बताईएगा अब देखते हैं रजिस्ट्रेशन कब जरूरी है कब नहीं है अगला ही सेक्शन 58 का 59 बात करता है रजिस्ट्रेशन की क्या आये बाइज रजिस्ट्रेशन मॉट्गेज वेंट टू भी बाइ एस्ट्रेशन वेर जप्रिंसिपल मनी सिक्योड इस बन हंडेट रुपीज और अगा सौ रुपए से उपर का है ठीक अगा सौ रुपए से उपर का है तो मॉट्गेज अधर दैन मॉट्गेज बाइट इपॉजिट ऑफ टाइटल रिड इस बाइट वाइट टू विटनेश जान वाइट बोल्ला है वेज़ अधर प्रिंस्पल मनी सिक्योड इस लेस थैंग रुपीज मॉट्गेज बाइट वाइट बाइट था इस तो मैं वाइट था इस अगा साइन और फचेड और इस बिडिवीव दिलिवरी ओफ दी प्रॉपर्टी हाँ हाँ कोई दिक्कत नहीं है चलिए देखिए अब क्या होता है इसमें बोला है कि अगर सौर उपए से उपर का है तो क्या होगा इसमें पताइए 58 59 जब आप लीट मारेंगे तो आपने देखा हुगा एक्सेट इंदा केस ऑफ सिंपल मॉडगेज सिंपल मॉडगेज ऑल्वेज हमेजसा देश्टितन कराना जहूरी है ठीक मॉडगेज में कंडिशनल सेल अगर उसकी वैल्यू सौर उपए से ज्यादा है हंड़ेड और मोर ठीक यूज़ फ्रेक्ट्री अगर सौर उपए से ज्यादा है तो इंग्लेस मॉडगेज अगर सौर उपए से ज्यादा है तो टीक मॉडगेज में ट्रिपोजिट्र टाइटल डीड का भी नहीं क्यों अरे क्योंकि वह तो अपने आप ही सब इसाप से ऑसमें होगा अनमलोक में अपी देए आता है की इनमें केवाइटों से मॉडगेज में इन चारों में इन तीनों में अगर इसकी जो प्रॉपर्टिक वेल्यू सो रुपई से ज्यादा होगी तब ही आपको रेश्टेशन करवाना पड़ेगा बनना नहीं कराना पड़ेगा सिंपल मॉट्गेज में चाहे वह सो रुपई की हो चाहे उससे कम हो कुछ भी हो हमेशा रेश्टेशन तराना पड़ेगा क्यों क्योंकि इसके इसमें सिर्फ क्या होता है कोई पजिशन थोड़े मिल ला है जाएगा क्यों पजिशन तो मिल नहीं ना प्रॉप पैसे उसने दे लिए ठीक है सिक्योड होने बाद जूद भी अंसेक्योड हो जाएगा अगर डॉकुमेंट पे उसका मतलब राइस्टेशन नहीं होगा तो इसलिए राइस्टेशन कराना इसमें सिंपल मौटगेज में अमेशा होता है बागी तीम में कंडिजिनल सेल में यूज फैक्टरी मे इंग्लिस में अगर 100 रुपेज उपर होगा तो होगा मौटगेज में कभी नहीं होता क्यों क्यूंकि वह अपने आप ही कागज पर ही पूरा काम होता है ठीक है और भाई उसने बैंक में कागज रखे तभी यह होगा इसमें इसी तरीके से आते हैं यह चार्ट बना लीजि केवल राइट्स और लैविटी की बात करते हैं वह आप खुद पढ़ लीजिएगा मैं क्या-क्याइफ में पढ़ाऊंगा आपको देखिए हम लोग पढ़ेंगे साथ में सेक्शन सिक्स्टी को पढ़ेंगे ठीक कि और सिक्स्टी को पढ़ेंगे प्रश्टी को पढ़ेंगे शिक्स्टी एट को पढ़ेंगे शिक्स्टी नाइन को भी पढ़ी लेंगे साथ में ठीक है और उसके बाद में हम लोग पढ़ेंगे कि एटीवन मास्लिंग एटीटू ठीक कॉंट्रिब्यूशन टू मॉट्गे डेप्थ और नाइटीवन नाइटीटू नाइटीट्री नाइटीफोर लीडिम आप और फोल्क्लोर दाउन नाइटीवन नाइटीफोर यह कि उसमें कुछ नहीं दिया हुआ है और उनके अंदर से कुछ पूछा भी नहीं जाता है अगर पूछा जाता है तो डारेक्ट कोशन सब्सक्राइब ये हैश सब्सक्राइब कर लिजीए और वीडियो को लाइक भी किया करीये वहाई लेकिंग नहीं बढ़ते ही तो लाइक करिए अच्छी लग रही तो लाइक करिए ठीक है थैंक्यू अलो दोस्तों कैसे हैं आप लो चलिए तो हम लोग ने कल क्या देखा था मौट गेज देखा था सेक्शन 58 समझ में आया था कि नहीं ठीक है कमेंड करके बताईएगा अच्छा मैं कोशन पुंस्ता उसमें से ये बताईए किसमें रेजिस्ट्रेशन करना जरूरी होता है ठीक ह कौन से टाइप के मौट गेज में चाहें उसकी वेल्यू कुछ भी हो लेकिन मौट गेज करना जरूरी होता है आप लोग कमेंड करके बताईएगा आज हम लोग पढ़ेंगे क्या सेक्शन 60 क्या है मौट गेजर राइट टू रिडेम देखिए ऐसे तो टीपे में मौट गे मौट गेजी से यह कहता है कि यह प्रॉपर्टी मुझे ट्रांसफर ना करके तुम किसी थर्ट पसंद को कर दो तो मौट गेजी को भी करना पड़ेगा या माली एक टू इंस्पेक्ट डॉकुमेंट कि जब तक प्रॉपर्टी उसके पास है मौट गेजी के पास तो अगर कि अधिए में है कि क्या देखें हम लोग में जाइड जो है इसका किसका मौट गेजी मौट गेजर का राइट टू इसके पास होता है मौट गेजर का मौट गेजर कौन होता है अथे बाइट जिसमें प्रॉपरटी अपनी डिया है अर लोन लेते समय अपनी प्रॉपरटी जिसTAKE फर्री और लोन जिडीम के साथ दो concept और जुड़ जाते हैं ठीक है अगर कोई भी property mortgage की गई है तो वो हमेशा mortgage ही मानी जाएगी ठीक है इसके साथ right to जिडीम एक concept होता है जो इसको fulfill करता है ठीक और right to जिडीम के साथ साथ एक concept और जुड़ जाता है once a mortgage always a mortgage ठीक है उसी के साथ एक और चीज़ जोड़ जाती clock on redemption की आप right to जिडीम के ओपर कोई भी clock नहीं लगा सकते हैं कोई भी ऐसी condition नहीं जोड़ सकते हैं जिससे right to जिडीम नहीं हो पा रहा हो ठीक है या इसका जो right है जो mortgage का वो right to redeem जो है वो उसके उससे दूर जा रहा हो ऐसा आपको ही उसमें condition मी नहीं लगा सकते हैं चलिए तो section 60 देखते हैं right of mortgage to redeem चलिए पही बात है मैंने right to redeem लिख दिया अब mortgage रख से लिख दिया ठीक है जी की बात है पढ़िए पढ़ने पहले इसका थोड़ा basic आपको समझाते है right to redeem क्या होता है जैसे ए ने अपनी अगर कोई भी मकान जो है वो दी को mortgage किया है तो क्या होगा एक right अगर इसने mortgage किया है तो मैंने जैसा कि कल बताया था तो इसको यह property वापस लेने का ये B से हमेशा right रहेगा कब जड़ चित्ता इसने loan लिया है जो लोन लिया है उसने वह पेट कर दे है कि नहीं अगर वह पेट कर देता है तो इसे मिल जाएगा या कब तक रहेगा जो time period जो fix उन लोग ने किया हो या उन लोगों ने fix किया हो या limitation act में ठीक है अगर इसने मान लीजिए इसने इसको mortgage किया था इस condition पर कि मैं यह property पांच साल में आप से ले लूँगा ठीक है अगर पांच साल में मैं पैसा ना दूँ तो फिर आप राइट to sale के लिए apply कर देना court में है कि ने जिस type का mortgage होगा उसी हिसाप से आप अपनी कारवाई करना भी बी के पास क्या है बी के पास भी राइट है कि वो right to sale के लिए apply कर दे court में या right to four या right to four four closer के लिए चला जाए ठीक है या right to जो मनी दी है जो depth है उसको वापस लेने के लिए court में चला जाए यह दो तीन जाए इसके पास होते हैं ठीक तो जब तक इसमें से कोई right court ने से जैसे इस जैसे मान लिए कब तक इसके पास time period होगा राइट टू जिडीम का हम पास साल के अंदर मैं तुमारा पैसा देके अपनी property वापस ले लूँगा तो यह पास साल के पास time period है कि इसके लागा भी time period होगा limitation act अगर limitation act पे बार्ड नहीं हो रहा है वो property लेने से मान लिए 30 years है तो यह भी time period इसके पास होगा कि तीसरी बात जब तक यह भी भी जो है किसी अपने rights के तुरू मान लिए इसके पास right to sale था कि for closer था और जिकवर depth था अगर इसमें से किसी rights के through वो code में जाके अगर उसने इसका right extinguish ना कर दिया हो extinguish ना कर दिया हो तो तक तक यह के पास यह right to redeem का right रहेगा अगर मान लिए अब इसके पास थोड़े राइट कर पाएगा तो यह चीजे बस right to redeem की बात करता है चलिए पढ़ते हैं हम लोग इसमें क्या है section 60 को डीट मारिए जरह तब पता चलेगा आपको क्या है इसमें गेश यह at any time after the principal money has become due at any time after the principal money has become due principal money due हुआ है ठीक दब मॉट्गेजर है राइट ऑन पेमेंट और टेंडर एट प्रॉपर टाइम और प्लेज ऑफ दी मॉट्गेज मनी तु रिक्वायर दी मॉट्गेजी ठीक क्या होता है वाई कैसे यह करेगा अपना राइट तु रिडीम कि वाई जो तुमने मनी लिया है वह प्रॉपर प्लेज पे तुम भी को देदो क्या होगा तो बी को क्या करना होगा मॉट्गेजी को यह ठीक है ऑगा टू टिलिवर टु दा मॉट्र तू दॉप्रॉपरिजर्ट दा मॉट्गेज डिडी अन औल डॉक्यूमें डिक जोडिंड टूद्क्टूध न्गड़ प् भी का पैसा दे दिया और अगुए और प्रॉपर्टि का डॉकुमेंट है मान लीजिए कौन सा था मौटगेज भाई टाइटल डीट था ठीक है अब तो उसमें क्या करना होगा उसे तो उसे जो भाई आपके पास डॉकुमेंट है भी के पास वह उसे बापस दो है कि नहीं चलिए दूसरी बात अगर बी के पास प्रॉपर्टी का प्येशन था तो भाई वह पैसा दे दिया प्येशन बापस दो बेसिक चीजे हैं ठीक सी के बोलता है at the cost of the mort mortgager कि at the cost of the mortgager either to retransfer the mortgage property to him or to such third person as he may direct to execute and where the mortgage has been affected by the registered instrument to have registered acknowledgement in writing that any right in that derivation of the interest transferred to the mortgager has been acting used क्या है बाई यह इसमें यह करता है कि अगर कि मॉट्ट्गेजर के ही खर्चे पे इसके खर्चे पे एक खर्चे पे ही अगर यह कहता है कि तुम यह मुझे नहीं तुम यह प्रॉपर्टी मुझे बापस ना करके तुम यह सी को बापस कर दो ठीक है पहले से पांच लाग रुपए में भी को यह प्रॉपर्टी मॉट्गेजर अब देख रहे हैं कि हम पांच साल में वापस नहीं ले पा रहे है इसने क्या इस प्रॉपर्टी को सी को सेल करने की बात कर ली तो एबी से क्या कहेगा यह लोग अपने पांच लाग रुपए है और यह प्रॉपर्टी तुम सी को सेल सी को देख लेकिन फ़ल्चा इसमें एक को ही करना पड़ेगा एट दी कॉस्ट ओफ मॉट्गेजर चलिए निवासवन में आई बेसिक है इसमें क्या कुछ है थोड़े प्रवाइड एट राइट कन्फर्ट इसमें बोला है कि जो इसमें रइट दिया हुआ है ना तो वो एक्ट ओफ पार्टी के और ना डिक्रीव पोर्स से दूर होगा इसमें नहीं फोगा थीक है दाराइट कन्फर्ट बाइट इसेक्शन इसमें बिया जा रहा है उसको हम राइक दूरीम कहेंगे यह मैंने लिख देखो तुम इसके जिन में नहीं अगर दे रहे हो तो मैं इसे राइट-to-sale के लिए जा रहा हूं फिर ठीक है जिडेंशन ऑफ पोर्शन ऑफ मौडगेश प्रॉपर्टी यह क्या दिया हुआ है इसमें यह निपावद दे रहा है कि अगर किसी का इसमें शेयर है माल लीजिए दो तीन लोग से जादा है तो जिसमें इसका शेयर है ना तो यह नहीं सिर्फ वो अपना शेयर ही बापस ले ले मतला अपने शेयर का पैसा दे के उतना बापस ले ले ठीक है जब तक मौडगेशी के पास ऐसा कोई राइट नहीं है ठीक है इसको पूरा जीट मा जाए जाए तक कुछ नई कि आता है बंस इंद माड़ गेज यह में समय तक हॉड मैं अल्वेज ए मॉड़ में अगर यह भी लिख्ते आ जाए तो आपको सेक्शन शेट्ष्टी लिखना पड़ेगा एधिक है क्योंकि इसी से ये पॉंस्ट एम रस हुआ है तो यह क्या कहत तो वह हमेशा मॉडगेज ही मानी जाएगी वह कभी यह नहीं कि इसको सेल मान लिया जाए ठीक है अब इस पर एका राइट हमेशा रहेगा जब तक इसको भी यह सब इसके एक राइट हमेशा रहेगा तक जब तक यह बी जो है कोर्ड के थुरू राइट तू सेल या फॉर्गलोजर और या राइट तू रिकवरी ओफ़ डैट इसके थुरू इसके राइट को एक्स्टिंग्ज नहीं लाइख जब तक इसके राइट एक्स्टिंग्यूज नहीं होंगे, तब तक इसके पास राइट टू रिडियूम का हमेशा रहेगा, चलिए, अब एक एक एक्जाम्पल देखिए, माल लीजिए, इसमें जो क्या हुआ था, बी जो है, माल लीजिए, कि बी कोर्ट से राइट टू सेल क कोर्ट ने डिक्री पास कर दी, ठीक, कि बाई, इसका पैसा जो है, तुम एक का, जो बी का पैसा जो है, इस मकाम को बेश के दिया जाए, ठीक, यही तो होगा राइट टू सेल, चलिए, वो राइट टू सेल का ओडर ले आया, अब क्या होगा, यह डिक्री एक्जिक्यूट कराई जाएगी, आपको पता है कि डिक्री पहले पास होती, फिर एक्जिक्यूट होती है, अब माल लीजिए, ओडर तो आ गया, ओडर आ गया, डिक्री आ गई, इसको सेल की, लेकिन एक्जिक्यूट नहीं होई, तो यहां तक कि A के पास तब भी राइट रहेगा, कि इसको एक्जिक्यूट होने से पहले भी, अगर A, B को पैसा दे देता है, तो यह राइट टू सेल लुक जाएगा, ठीक है, फिरी एक्जिक्यूट नहीं होगा, अगर एक्जिक्यूट होने से पहले, A पैसा दे दे भी को, तो भी उसके पास राइट टू रिडीम रह जाएगा, ह इसी को इसी लिए इसको one say mortgage always a mortgage बोलते हैं देखिए प्री में एक कोश्चन आता है कि यह concept जो है one say mortgage always a mortgage यह किस से आया था मतलब किस case में आया था तो इसमें दो cases हैं ठीक है पहला है रिस वर्सिस है रिस अब है रिस वर्सिस रिस एक दूसरा वैर्नॉन वर्सिस बेथल वैर्नॉन वर्सिस बेथल यह दोनों cases जो है यह दोनों ही इसी के हैं ठीक है अगर आपके पास को यह आता है कि बन से मौर्गेज और वेज जे मौर्गेज किस चीज का concept है तो आप माल दीजेगे section 60 ठीक है अगर यह आता है बन से मौर्गेज और वेज मौर्गेज किस केस में हेल्ड हुआ था तो अगर इन दोनों में से कोई एक भी option हो तो उस पे आप टेक माल दीजेगा ठीक है यह है रिस बसे है रिस यह बैनॉन वसे पैथल है रिस बसे है उत कौन सा है तो आपको टिक मार के आना है है रिस वसिस है रिस हमाचल के देश में यह वाला आए दा क्या कि बैनन वसे पैथल किसका रिडिंग केस है तो बन से मौर्गेज और वे से मौर्गेज कर ठीक है तो यह दुनों आप याद रखिएगा चलिए इसी सांदे कॉंसेट ह बोलता है कि अब आप यह तो जानगे कि राइट टु रिडिंग को आप डारेक्ली उससे नहीं चीन सकते यह से हैं कि नहीं राइट टु रिडिंग तो उसके पास रहे गा ही रहेगा आपको ध्यान है हम लोग ने देखा तो चार्ट बनाए था तो उसमें अगर कोई भी तो मॉट गेजर पास राइट टु रिडिंग हो गई होगा ज्यान है कि नहीं है अब इसी में आप यह देखिए क्लॉग ऑन रिडम्शन क्या है कि अब आदमी ने तरीका ढूडा कि क्यों ना ऐसी कोई कंडिशन लगा दें क्या है कि ऐसी कोई कंडिशन लगा दें जिससे डारेक्ली तो नहीं लेकिन इंडारेक्ली हम इसके राइट टू रिडिंग को उससे अलब कर दें कैसे माल यह मैने कंडिशन लगाई कि देखो तुम पैसा देने के बाद भी रैप्त देने के बाद भी तुम पास साल तक प्रॉपर्टी को मतलब जो मॉड्यल तो मॉड्य प्रॉपर्टी को पचास साल तक रिडिंग नहीं कर सकते बापस नहीं ले सकते तो यह अननेसेसरी जो डिले हो रहा होगा ठीक है वह इसको राइट टू डारेक्ली तो नहीं दूर कर रहा है लेकिन अप अननेसरी कंडिशन लगाके उसको दूर करना चाह रहे ह तो इनको क्लॉग ले टिड़म्शन कोड मानता है और कोई किसी बी टायप की मौट गेज में अगर कोई भी क्लॉग ऑन रेक्रेम्शन कोड़िव कर रहे है तो उसको कोड वाइड माने ठीक ऐसी कोई कंडिशन हो सकती है अनसलीव टाइम उसका एक्टेंड करना पेमेंट हो और आप प्रॉपर्टी ट्रांक्फर्ब ना हो ना या कोई इस्टिक रूल बना देना कि देखो तुमने एक साल पैसा नहीं दिया तो थिर तुम अपनी प्रॉपर्टी कभी वापस नहीं ले पाऊगे ऐसा नहीं होता मान लीजिए चनल रूल क्या है अगर एक साल के टाइम हुआ है उसके बाद भी उसे नोटिस देना पड़ेगा कि अब जो है आप एक मैने के अंदर इसे ले लो जो भी कोई टाइम दे अगर आप नहीं पैसा पापस करोगे तो मैं राइट टू सेल के लिए जा रहा हूं कोड में ठीक है तो यह उसे प्रॉपर टाइम मिल जाएगा ना और और राइट टू सेल के लिए भी जाएगा उस समय भी जब तक डिग्री एक्सक्यूट ने हो जाती तब तक भी अगर वह पैसा दे दे तब भी उसका राइट रह जाएगा उसे प्रॉपर्टी बापत मिल जाएगी ठीक तो बस यह चोड़ी बोड़ी चीजे थी जो सेक्शन सिक्स्टी में दी हुई है ठीक इसके लावा क्या था इसमें और कुछ है क्या और आप यह सिक्स्टी यह रीड माल लिएगा ओब्लिगेशन टू ट्रांसफर थाट पसान यहां पर मैंने आपको बताया था कि अगर यह कहता है बी से कि तुम थाट पसन को सकता है ठीक आग अब ऑफ भाइट विडीवेट सब्लिप मॉर्ट कंदी अगर इसमें पर वापोस्ट पॉन पॉपार्टी कि शीकर पास मॉटकी ette यह वह यह पास ही बात दिया यह बड्लिक दो उसना सब्यों ही मकान जो है एक आत्मी को मौडवेश कर दिये टीक हो अब इसके पास है कि मान लिए यह तीनों मकान यहादा दो लाग में किया यह तो यह करके भी वापस लिए सकता है जिडिम कर सकता है ठीक तो लाग रुपए दे दिये यहाली प्रोपर्डी चूट गई इन लाग दे दिये यहा चलिए ऐसे ही आप देख लीजेगा इसमें अगला मैं आपको इसमें सक्षन पढ़ाऊंगा 67, 68, 69 ठीक अब हम बात करेंगे मौटगेजी के राट की मौटगेजी राट टू फोर्कलोजर सेल और राट फोर्कलोजर मौटगेज मनी और पावर ऑफ सेल वैंग वैलेट कब वो विदाउट इंटरवेंशन आप दी कोर्ट कब वो प्रॉपर्टी उसकी सेल कर सकता है यहां पर क्या वो राट टू सेल क्या वी अपने आप इस्तमाल कर सकता है नहीं कोर्ट के करू जाना पड़ होती है जिसमें विदाउट इंटरवेंशन आप दो कोट मौट जी जो है वो मौट प्रॉपर्टी को बेश सकता है ठीक है यह लोग पढ़ेंगे 67 68 69 उसके बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे 81 एक वार आप रीट माल लेगा इसके अंदर से कहीं से कुछ नहीं आता है इतने पर सक्षेंट पढ़ा रहा हूं वह समय से आता है प्री में भी और मेंस में भी और बाकी सब एक वार आप रीट मालते हो चले जाएगा सब समझ में आ जाएगा ठीक है ना समझ में आ तो मुझे कमेंट करके जल्ब बताईगा 81 पढ़ेंग से 91,92,93,94 इतने सक्षन होते हैं अम दोग मॉड़ेंगें थैंक्यू हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लो चलिए तो लास्ट लेक्शन लों टीपी में क्या पढ़ाता सेक्षन सिक्स्टी राइट टू रिडीम अप राइट टू रिडीम समझ में आया था कि नहीं वहिसा मॉड़्गेजर का सब से इंपॉर्ण राइट होता है राइट टू रिडी मौट गेजर के पास राइट टू रिडीम होता है ठीक हम लोगों ने पढ़ा था लास्ट लेक्चर अगर आप लोग ना देखा हो जो पहली बारी लेक्चर देख रहा हो तो वो देख ले और हम लोग लोग ने इंटोडक्शन से पूरा स्टार्ट किया था सेक्शन वन से और हम लोग यहां तक पहुंच गया है ठीक है इसके लावा है सारी है टॉट है ठीक है प्लेलिस्ट में जाकर चैनल की चेक कर लिएगा आपके काम का जो हो आप पूरा देख सकते हैं ठीक है चलिए तो हम सबुकत तो इन चैनल के ख़ connect होते हैं और बहुत सारी होते ह्ते हैं यह फोन फीचशन पड़ेंगा इंस लोग मतरें ह reference प्ड़ेंगा हम लोग उपिक्टे एट देखेंगे और कौन से देखेंगे 81 देखेंगे 82 देखेंगे और 91 से 94 तक इतने हम लोग देखेंगे इसके इलावा बाती सारे सेक्षंस इंपॉर्टेंट नहीं है आप लोग खुझ रीड मालिएगा ना समझ में आया तो मुझे बताइएगा चलिए इसके आते हैं राइट जो ऐसे पुलता है वाई एम पाल्टेंट निए अपना बात जाफ्टेंट अन्यम अप्राइज से करफेंगे अधर से करेंगे को में अन्यमीे घर मॉश्स बच्रूइगे टीजिए और लिगेटी इसका र्क्री देखेंगे को गेटाय रिच्छ को तो आई डिजिए लिग एक प्रोपर्टी और इप्रोपर्टी और इप्रोपर्टी विशोल्ड क्या गहरा है यह 67 यह बोला है कि तीन कंडिशन में कौन कौन सी यह देखिए मैं लिखके रखिए पहला इन अपसेंस अप्रोपर्टी तब मॉट्गेजी हैस अट एनी टाइम यह बता रहा है सक्षें 67 कि वो फोर क्लोजर के लिए और सेल के लिए कोर्ट कप जा सकता है यह तीन कंडिशन में जा सकता है कि किसी भी समय एट एनी टाइम वेन दा मॉट्गेज मनी हैस बिकम ड्यू जब जो उसने मॉट्गेज मनी की है ना जो प्रोपर्टी उसने दी थी वो जो उसने मनी जो दिया था वो ड्यू है ठीक है और ऑवियसली मान लिए मैंने कोई एक मकान गिर्मी रखा पांस लाग रुपाय मॉट्गेज रखा पांस लाग रुपाय में ठीक है उसने मुझसे कहा था है कि मैं दो साल में यह पैसे दे कर आप से छुड़ा लूँग ठीक है अब दो साल कंप्लीट होगा है वो आई नहीं रहा तो मुझे क्या करना पड़ेगा अब क्या है अब मॉट्गेज मुनी तो मैं दो साल बार पांच जाओंगा इसके लिए या तो पहला मॉट्गेज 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 मुनी आज बिकम ड्यू दूसरा पहला मॉट्गेज मनी एस बिकम ड्यू दूसरा विफोर डिक्री ओ डिक्री ओउफ इडंशन तीसरा मॉट्गेज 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 मॉट्गूरे मध्री में एस पेड और ट्यपॉजिट जैक्प यह तीनों काम ना हो थीक है लिए पैसा भी ड्यूव है फीक है यह डिक्री ऑफ इडंसन भी ना लाया हो मॉटगेजर और उसने पैसा पेड या डिपॉल्मिट भी ना किया हो इन तीनों ही केस में इन में से कोई एक डिपॉल्मिट या या तो डिपॉल्मिट प्रॉड या डिक्री ऑफ सेल पढ़िए इसे लिखा था यहां पर क्या लिखा था और दमाल्टे मार्टे मनी आस पेड और दिपॉजट है और यह जो है न अप अगला वाला परगाप पडिये ये शूट टू अप्तें अग्री टॉक्त एक डिपॉल्मिट था बडिइम अब्रॉट्ट प्रॉपलिट इस वाद ना यह जो बोपर दिया है ना तो यह पूरी definition दी हुई है suit for foreclosure की तो इसको हम लोग पूरी definition लिख दी उसको उसको शुख को आण लिखके तो या तो फिर बटी यो वोप अपूर्पर्टी भी या और चाहिए अब क्या है आगा माट गजरे इंचिक ऐसी में य। कंडीशनल सेल सर्फ इसी केस में और सफॉर्क्लोजर के लिए जा Ciao ता है है की कि नहीं इसमीर क्योंड ऐसके थे zustर सेल क्यों consumers है एक टाइप डिक्री ओता है जो मौट केजी मौट को लेके जाए वही उसका इसका अनर हो जाएगा उसकर भालते हो जाएगा उसके सारे राइट आना रहा होगा। या अगर मौर्ट कन्डिसनल नहीं है। पतर गिंडिज्ट के लिए जा सकता है। डिसे में sentido लिए भी उस्सका मुंख्यां थे ना, 8-6 उस्कार आ doubling किऑ व्सक्तर एक्षा में ऑदव सक्तरा थे नहीं होंगे तो वो शेल की और नहीं नहीं रहा 않त 550 पहला कंडिशनल शेल दूसरा उस उसकी कोई पैकुनिरी लाइबरेटी नहीं होती है की नहीं यूज़ फेक्ट्री मौट्गेज में क्या होता था वह प्रोपर्टी का पशेशन देदेता था यह लोग और वह पैसे नहीं देगा आप उसी प्रोपर्टी से जब आपकी मौटगेज मनी दिकवर ना हो जाए तक तक आप अपने पास रखो ठीक है जब उससे आप पैदा कर लो तब भाई बापस कर दो मेरी है की नहीं एक सब्सक्राइब करें तो आप से पैदा करिए और अपना मौटगेज मनी को जो है दिकवर करिए ठीकिन नहीं यह जो है कि किस किसमें कर सकते हैं किसमें नहीं यह आपको इसी के 67 के क्लाउस एक को पढ़िएगा उससे समझ में आएगा ठीक है 67 का क्लाउस दोनों ही और बाकी यह नीचे वारे जो बी सी डी है यह कोई काम करें नहीं ठीक है फिर फार्म तो में बढ़न है अपने लिए और कुछ नहीं 67 क्या कहता है 67 यह कहता है देखो अगर माले ए आदमी है ठीक है इसके पास तीन प्रोपर्टी थी एक्स वा प्रोपर्टी के लिए जाना चाहता है इस पे राइट टू सेल के लिए या फॉर्ट के लिए तो 67 यह कहता है देखो अगर ऐसी कोई बात होना जब पार्टी सेम हो तो आप क्या करो एक ही शूट फाइल करो अलग अलग करने जरूरत नहीं है ठीक है एक ही केस पाइल कर दो तो उसी से ही काम चल जाएगा आपको क्या लिखा है राइट टू सूट नहीं मौट गेजी वेंट बाउंट टू ब्रिंग वन सूट और सेवर मौट गेजिस ठीक है कब वो एक ही उससे केस फाइल करना पड़े इन केसे में वह बाउंड है कि क्यावल एक ही सूट पाइल कर कि नहीं चलिए सबस्क्राइब तो आ गया होगा यह अगला लोग देखेंगे राइट टू सू फोर मौट गेज मनी ठीक है थेंक यो मौट गेज मनी यही तो तीन में राइट थे जो लोग को पढ़ने हैं इसके मौट गेजी के हैं है कि नहीं कि क्या बोलता है वाई सेक्शन 68 सेक्शन 68 चार बाते बताता है चार कंडिशन में चार ऐसी कंडिशन बताता है जब मौट गेजर पास राइट है कि मौट गेज मनी के लिए क्वया सकता है अगरणिशन बंगेज या यूद नहीं नहीं तो, वह कि लिए सयल के लिए का सकता है किस्क्रक्व जो मौर्ट मुनि Rafum दू है ठीक है और कि युशल लेगा इनके पैसा है वह मुझे मिल जाइ मुझेगा सी जब पहली यह बीस कि मॉटेज मॉट्गेजर फार्ट वेस ऑपने आपको आप ? आपको । यह अपने आपको अघ्वा बैंड ऑफ वाइंड कि आपको की आपको और ऐसे के भी सिटेल के समस्जातेब है फ़ confrontation सब्सक्राइब गैज निगे टाइप गैजट कि आन तो टीप आने तो टीप गैजा थे पन Wirki आने तो टीपिर एक पी आप पस्योया क्या तुबुमेस तॉप्ट टेस्टा। CHA चै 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 तॉप्ट the fault of any party without any fault is we are the mortgage we are the mortgage is deprived of a six is deprived of a security by wrongful act of the mortgager by wrongful act of the mortgager where the mortgage being entitled to possession the mortgager fails to deliver the possession the mortgager is जो मिए लिए देखते हैं वाई का लोग इसे ने में से कोई बार को तो वेजले जो मॉड़ेज़ पर उसके लिए मॉड़ेज मनी के लिए केसा का सगता है यह वी मॉक्येज वांसल आसे मोऱफ और उसे पैसे थोड़े देने होते हैं। करता है भाएं डूसरा मारटेश प्रापर्टी उन्हें हैं को एसे माउड्यज प्रॉपर्टी उन्हें इस्ट्रॉइट जब खत्म हो गया आपके बाद समीन गई तो अधिन तो जब मेरा पैसा इन नहीं रहा तो इस केस में क्या करूंगा मॉट्गेज मनी को वापस करने के लिए केस काई करूंगा ठीक विए दब मॉट्गेजी डिप्राइब ऑफिस सेक्योरिटी वाइट अप्लों एक्ट ऑद मॉट्गेजर या मॉट्गेजर ने ऐसा कुछ किया है जिसे जो मुझे सिक् से ठीक है एक केस था मुझे ध्याना केस का नाम तो नहीं ध्याना लेकर उसके फैक्ट ज्याना ले उसमें क्या होता था एक आदमी ने उससे मॉट्गेज टिपॉजिट ऑफ टाइटल डीट से ठीक है मॉट्गेज मनी ली क्या हुआ उसने अपने डॉकुमेंट मकान के देखिए भाई जो मैंने आपको डॉकुमेंट रखे है ना अब मैं उस मकान को बेच कर आपका पैसा देना चाहता हूं तो जो मकान खरीदना चाहता है ना वह कागज देखना चाहता है तो आप मुझे थोड़ी दे के लिए टाइटल डीट दे दें मुझे वह बैंक वाले होती वह कहती है यह तो जो जो टॉसपे तो हंते है तो टैटल डीड और पहले मेरा हक तो मुझे है स्कूल कि इस केस में आपको क्या करेगा अब उसे टाइटन डीड नहीं अब वो तो दूसरी बैंक की हो गई अब तुम मॉट्गेज मनी के लिए केस फाइल करो फिर दा मॉट्गेजी को ऐसा कोई है जिसमें उसे पजेशन मिलेगा को इसे नहीं मिलता है बिलकुल मिलता है अब उसमें उसे पर दिधा आप और क्या करेगा करेंगे जब वह पुझे नहीं देगा तो उसकेस में क्या होगा अब भाई तुम केस फाइल करो मौटगेज मनी को वापस लेने के लिए यह चार कंडिशन है चलिए देखते हैं पड़ते हैं हम लो Section 68 The mortgage has a right to sue for the mortgage in the following cases and no other namely केबल इन चार में ही हैं और किसी में नहीं होगा पहला Where the mortgage bind himself to repay the same ठीक है दूसरा whereby any cause other than the wrongful act or default of the mortgager or mortgagee the mortgage property is wholly partially destroyed or the security is rendered insufficient within the meaning of Section 66 and the mortgagee has given the mortgagee as reasonable a possibility of providing further security enough to render the whole security sufficient and the mortgagee has failed to do so मान लीजे इसमें क्या हुआ था इसमें क्या हुआ था मैंने एक घर पे भाई इस घर को मैंने इस घर की गारंटी पे मैंने mortgage money दी ये घर डिस्ट्रॉई हो गया ठीक है तो मैं उससे कहूँगा देखो अब ये घर तो तुमारा कुरा डाय गया अब ये तो insufficient security हो गई अब तुमाँ जो दूसरा घर है तुम उसके document रखो मेरे पास अब उसमें रख दिये तो ठीक है ठीक है तो तो फिर बैसे ही माना जाएगा अगर नहीं रखे तो फिर हम इसमें जाएंगे ठीक है अब ये में अब ये मॉट्गेज मनी के लिए एग चीक है ये तो वही है जो मैंने तुम्हें बैंक वाली बात बताई थी ठीक है वही लिखा हुआ है चलिए ठीक है आप लोग लिए नमाल लिएगा शेकंड क्लाउस क्या बोलता है इसका इस लिए विए प्राइब ये और क्लाउस एवर बी ब्लब एवर बी के केस में और बी के के स्बाइब इन दोनों के क्या हो सकता है इसमें यही दिया हुआ है और तो कुछ है ने इसमें चलिए ठीक है अगला हम लोग पढ़ेंगे टी वन कर दोस्तों कैसे आप लोग छालिए तो टीपीए निम लोग का तक हो गया था सक्षन 68 तक हो गया था राइट तूसू फॉर मॉटेज मनी समझ में आया था और यहीं को मैं अप लोग से बहुत खोस हूं आप लोग इतना अधा कमेंट कर रहे हैं ठीक है सब्सक्राइबर भी बढ़ रहे हैं बस थोड़ा आप लोग के साथ की ज़रूवत है अब भी साथ से सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग कर लें ठीक है अगर आप यह वीडियो पहली बात देख रहे हैं तो हमारी प्लेलिस्ट पर जाके देखिएगा और भी सारे की टॉट की और भी प्लेलिस्ट पढ़ी होई है उन्हें भी आप देख सकते हैं ठीक है आप लोग साथ देंगे तो और भी लेक्चर डालता अब और अब अब अच्छा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है इस इन क्या बोलता है बेसिकली तो बित्री बात करता है कि किस-किस केस में विदाउट इंटरवेंशन आप दी कोट जो मॉटगेजी है वह प्रॉपर्टी सेल कर सकता है अपना पैसा लेने के लिए क्या बोलता कहने चलिए देख लेते हैं से यह तीन केसिस में अप्लाई होता है पहले जब मॉटगेजर और मॉटगेजी दोनों ही हिंदू मुसलिम या वो सरे लोग जो इंडिया में पाए जाते हैं मलब यह कब का 1882 का है ना तो 1882 का होने की वज़ा से किस ने बनाया है अंग्रेजों नहीं बनाया है तो क्या हुआ उन्हों ने अपने लिए एक इसमें कि देखो अगर हम बिटिसर्स और बिटिसर्स के बीच में अगर कोई प्रापर्टी मॉटगेज हो रही है तो अगर हम लोगों ने अपने अगर मॉटगेज डीड में ऐसा लिग दिया है कि विदावर्त इंटर्पेंशन ऑप दीख सकते हैं तो हम बेच लेंगे यह यह बोलता है भी में कब जब एक पार्टी जब मतले मतलब मॉटगेजी जब गॉवर्मेंट हो दूसरे हो सकती कि नहीं हो सकते बिल्कुल हो सकती है किसी दो लोगों के बीच में तो हो सकता है तो एक तो परसन है अपूरिट पार्टी में कौन है मौटगेजी कौन है गवर्मेंट है तो इस केस में भी विदाउर देवेंशन आप दी कोड बेश सकते हैं तीसरे वह सारी प्रोपर्टी जो मेट्रोपर्टिकल चिटीज में जैसे कलकत्ता और इसमें दी हुई है तो इन सब चीजों में वह सारी प्रोपर्टी का अगर मौटगेट डीज में लिखा हुआ है कि इनको भी अगर बेश सकते हैं तो भी बेश देंगे ठीक है यह इंपॉर्टेंट नहीं है सेक्शन आता न कितने मेने का तीन मेने का दूसरी बात अगर बेचने का बात माल लिए कि पांच लाग रुपए में प्रोपर्टी मौटगेश की थी अब वह बिकी साथ लाग रुपए गी तो जितना भी एक्सीड अमाउंट आया है वह मौटगेजर को दे दो सिंपल सी वाते हैं ठीक है चलिए अब इस पर आते हैं हुआ हम्म्म एक्टीवन मास्लिंग सिक्यूर्टी मास्लिंग कंट्रिविशन यह दोनों अम लोग अभी पढ़ेंगे क्या क्या पढ़ेंगे सेट्शन एक्टीवन मास्लिंग सिक्यूर्टी पर छोटे चोटे टॉपिक आराम हो जाएंगे क्या होता मास्लिंग सिक्यूर्टी जिए किसी एक आदमी ने किसी एक आदमी पास तीन प्रोपर्टी थी ठीक है एक्स वाई और जैड़ी अब इसने क्या किया यह तीनों प्रॉपर्टी पहले उसने बी को मौटगेज कर दी इसको बी को ठीक अब इसमें क्या किया इसने जैड़ जो है जैड़ जो है C को भी मौटगेज कर दी ठीक समझिए A के पास तीन प्रॉपर्टी थी X, Y और Z ठीक है उसमें इन तीनों प्रॉपर्टी को पहले B को मौटगेज कर दिया कर सकता है कि नहीं? बिल्कुल कर सकता है अब क्या हुआ है? उनमें से एक प्रॉपर्टी को उसने एक और मौटगेज को एक और मौटगेज को मौटगेज कर दिया ठीक, अब इसमें क्या होगा? इस टाइप के केशिज में B, अगर फोर्कलोजर या सेल के लिए अपलाई करता है ठीक है? तो C जो है C क्या करेगा? B से रिक्वेस कर सकता है अगर देखो भाई, तुम पहले यह वाली प्रॉपर्टी बेच दो, उसके बाद यह वाली बेच दो, अगर इन दोनों को बेचने से तुमारे मौटगेज मनी मिल जाती है, तो फिर जैड को छोड़ दो, ठीक है? अगर इन दोनों से भी नहीं मिलती है, तो उसके बाद ठीक, पढ़िए, section 81, massling securities, if the honor of two or more properties, if the honor of two or more properties, mortgage them to one person, क्या हुआ, बहुत सारी properties का एक था honor, उसने एक को मौटगेज कर दिया, ठीक, one person, and the mortgages of one and more property to another person, अब क्या किया है, उसमें उसी में से, एका property, एक और को मौटगेज कर दी, ठीक, the subsequent mortgagee is, in the absence of the contract to the contrary, is entitled to have prior mortgage debt satisfy out of the property or properties, not mortgage to him, ठीक है, जो सी को मौटगेज नहीं हुई है, पहले आप उसमें से कर लें, अब contribution क्या बोलता है, देखिए, contribution भी आसान ही है, कुछ है थोड़े, चलिए, 82, contribution, contribution मारे क्या होता है, अरे, contribution यह होता है, कि हम लोग जब भी आपस में, जब ट्रीट देते हैं, बिल आता है, तो आपस में contrary करते हैं कि नहीं करते हैं, कि भाई, तुमने जित्ता खाया, तुम अपना अपने हिसाफ से, अपने proportion से दे दो, तो भाई, यह भी यह contribution, अब यह किस सेंस में है, मान लिजिए, तीन आदमी है, ठीक है, contribution तो मैंसा लोग बीद में ही होगा, तीन आदमी है, इनके property पे share है, ठीक है, यह लिए है, तीन आदमी A, B, C, ठीक है, इनका अपना अपना share है, इसमें, तीन प्रोपर्टी में, X, Y और Z, इसमें मान प्रोपर्टी ना होगे, एक ही मान लिजिए, ठीक है, अब मान लिजिए, एक ही प्रोपर्टी है, एक प्रोपर्टी है, लिकिन उसमें share तीनों का है, ठीक है, share तीनों का, अब क्या होलता है, मान लिजिए, इन तीनों का different share भी है, मान लिजिए, कि ये प्रोपर्टी की पूरी कीमत, मान लिजिए, 60 लाग है, ठीक है, तो एक ही इसमें 30 लाग की है, प्रोपर्टी, बी की जो है, वो 20 लाग की है, इसकी 10 लाग की है, ठीक है, अब इन तीनों ने क्या किया, इन तीनों ने mortgage कर दिए property D को, ठीक, कर दिए की नहीं कर दिए, कितने रुपर में, मान लिजिए, 60 लाग रुपर में, ठीक है, 60 लाग में नों ने property, mortgage कर दिए, D को, तो अब जब पैसे इने देने होंगे ना, D को, तो किस जाब से दिए जाएंगे, यही यह बोलता है, तो पैसे मॉट्गेज डेट देंगे तो इससाब से क्या 3 लाग इसको देना पड़ेगा 2 लाग इसको देना पड़ेगा एक लाग इसको देना उन्हाइब च्छेला उपए ना तो 3-2-5 एक छेल ऐसे यह लोग अपने प्रपोर्शन के साफ जितना इनका इनका प्रोपर्टी and for the purpose of determining the rate at which each share or part shall contribute ठीक है जिस साफ से इनका share है उसी साफ से इनका contribution माल लिया जाएगा एक बात और इसमें दे दी गई है the value thereof shall be deemed to be its value at the date of mortgage after deduction of the amount of any mortgage any other mortgage और charge to which it may have subject to the date ये क्या बोलता है जिए बात बोलता है कि देखो क्योंकि जिस साफ से इनका contribution होगा जिस साफ से इनका share है share के साफ से ही इनका contribution होगा ठीक अब माल लिए आखरी बारी line से बोलती है कि अगर कोई property पे कोई charge है या वो किसी और को mortgage हो रखी है माल लिए ये property इसने 10 लाग की है इसने सी ने सिर्फ सी ने ये property पांच लाग किसी और को share पर दे रखी किसी और को mortgage कर रखी दी माल लिए को ठीक है ध्यान से समझेगा छोटी सी बात है बस अब पहले सिंपल दूल का था जित्ता share है उसी साफ से contribution दे दिया अब मान लिए कोई एक property थी सी ने अपने शेयर को पहले से ही E को mortgage पे रखा है ठीक है तो अब ये पांच लाग पे अगर रखी होई है तो अब इसकी value 5 ही मानी जाएगी पांच पे तो ये पहले से ही रख रही हुजा है कि नहीं तब इसकी value कित्ती मानी जाएगी पांच लाग कित्ती मानी जाएगी पांच लाग यार ये phone भी चलिया तो अब क्योंकि पांच वैसे इसकी value दस लाग थी पांच लाग में से पहले से मोड़के रखा है अब इसकी value रजाएगी पांच लाग ठीक है अब इसका share अपने आप चेंज हो जाएगा ये 3.25 देगा 3.25 रुपए ये 2.25 देगा और ये 50 रुपए देगा क्यों क्योंकि इसमें दूसा परगाफ क्या वेयर तू वेयर अफटो प्रपर्टी प्लांग टुद अपने अपने जाएगा अपने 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 लिए ये यह तीन नहों के एक ही होते एक ने अपनी तेन प्रॉपअटी जैसे उपर वाला केस है चली या फिर से बना रेते हैं अपनी तीन प्रॉपरटी बी को मौटगेज करी ठीक है अब इनका शेर अलाग अलैग था जैसे यह 3,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 बोलता है कि हां कि माइसन के लिए लिए का अगर आपकर शुटा horrifying तो माझेन होगा नहीं होगा कहने मतलब आपको याद रखने हैं यह वाला और यह वाला यह पारग्राफ वाला उसके यह है और यह पारग्राफ सेकंड है इसका है अब तो कोई दिक्क्त है जिसमें अब इसमें 91 एक्चुली में क्या है 91 अब बोलते हैं और 94 को फोर क्लोज डाउन यह अब लोग पढ़ेंगे लास्ट में ठीक है क्यूं क्यूंकि इसमें प्री में सिर्फ इतना ही आता है क्या कोशन आता है कि विच सेक्स विच सेक्शन ऑफ टीपी इस नोन एस रिडीम आप फोर क्लोज डाउन तो आपको टिक मार के आना 91 94 क्या आता है कि रिडीम है अब 91 बात करता है कि फोर क्लोज डाउन कि 94 बात करता डारेक्ट ऐसे ही आता है ठीक है एक तो यह आटिकल पे जिवाले सेक्शन भी याद रखिएगा और ये जो इसको क्या सॉट में कहते हैं इसको जडीम आप कहते हैं इसको फोर क्लोज डाउन कहते हैं यह भी याद रखिएगा ठीक है और इस पर थोड़ा मेंस में आता है तो उसके लिए आंसर फ्रेम करना पड़ेगा इसी लिए हम आया आपको बातने पड़ाऊंगा चलिए सब सेखिशन 92 और 93 एक सास पड़ने होता है बॉलता है दॉक्ट्रायन आप सब्रोगेशन है और सेक्शन 93 बनता duck चक ऑक है बाई दोनों देखै सब्रोगैशन मौने क्या होता है सब्रोगिशन माने होता है किसी और के जूते में अपना पर डालना क्या होता है बाता है सब्रोगेशन सब्रोगेशन माने होता है किसी और के जूते में अपना पैर डालना मतलब किसी और के राइट को खुद एक्कुायर कर लेना ठीक किसी की पोजिशन पे आपको खुद आ जाना कैसे मान लिजिए ये ने ये प्रॉपर्टी थी किसको इसने ये प्रॉपर्टी तीन लोगों को मौट गेश की किसको बी, सी और डी क्या हुआ ये के पास तीन प्रॉपर्टी थी एक्स, वाई, जैड और उसने वो तीन आदनी को मौट गेश पर कर दी बी, सी और डी ठीक है अब क्या होता है section 91 क्या कहता है कि इसके इलावा मौट गेशर के इलावा और कौन-कौन इसमें प्रॉपर्टी जिसका भी इंट्रेस्ट होगा वो इस प्रॉपर्टी को जिडीम के लिए डाल सकता है ठीक है 91 क्या कहता है बस 91 थोड़ा सा ऐसे जान लिए इसके इलावा मौट गेशर के लावा और वी लोग है जिनका इंट्रेस्ट हो प्रॉपर्टी पे तो फिर वो इसको जिडीम के लिए डाल सकते हैं अब 92 क्या कहना है आप सब्रोगेशन ये बोलता है कि भाई इसमें क्या कलता है डी डी जो क्या कलता है A, A का लेकिन B, C डी ने तीनों अलाग अलाग प्रॉपर्टी अलाग अलाग पैसे दे के अपने ओडेज ली, ठीक है अब डी क्या करता है C का शेर देदेता है D को ठीज है D, C का शेर देदेता है तो C की जगाँ पे अब डी आ जाएगा इसी को हम subrogation बोलते हैं ठीक बाइब आई बसो उन में यह ने तीन प्रॉपर्टी तीन लोग को मौड़गेज की थी अब आगा इसमें से कोई भी एक ओर मौड़डगेजी क्या करें दूसरे मौड़डगेज कारण पैसा दे देगा थीक है तो फिर दूसरे मौड़डगेजच जगा यह खुद इक्वार कर लेगा तो भी कि क्या होता है कि सी की जगां अब जितने सी के राइफ थे और डी के राइफ हो गये लेकिन 93 क्या बोलता है कि इसको हम टेकिंग नहीं करेंगे क्यानी करेंगे क्यूं कि यह दोनों अलग-अलग राइट रहेंगे ठीक है D, यहाँ पर भी perform करेगा, यहाँ पर भी perform करेगा, लेकिन दोनों को merge कर नहीं कर सकते हैं, दोनों को merge नहीं करेंगे, एकी साथ नहीं लेंगे, ठीक है, यह नहीं कि यह कोई superiority तो नहीं कह सकते, मतलब कोई यह नहीं कह सकते कि इसका interest कुछ ज्यादा हो गया, यह B से अब उपर पॉजिशन पे पहुंच गया ऐसा कुछ नहीं है ठीक है यह जिस पॉजिशन पे वहीं रहेगा यह दोनों जगा यही फंक्शन परफॉर्म करेगा लेकिन दोनों को को सीयोट को मज नहीं कर सकते रहेंगे दोनों अलाग अलागी कहने मतलब है कि माल लीजी अगर इसको एक जीडिम करना चाहता है तो यह यह नहीं कहेगा कि अब मुझे दोनों प्रॉपर्टी को एक सांद रिडिम करो 10 लाग रुपए देखे ऐसा यह नहीं कर सकता है इस पूरे दस लेके आओ तभी मैं दोनों प्रॉपर्टी छोड़ूँगा वन्ना मैं एक नहीं छोड़ूँगा ऐसे नहीं बोल सकता 93 रोपता है ठीक 93 इसको मज होने से रोपता है चलिए पढ़िए अगर दे देगा फिर तो प्रॉपर्टी इसके पास ही नहीं आ जाएगी और एनी को मौटगेजर सेल और जीडिमिंग प्रॉपर्टी सब्जेक्ट तूदा मौटगेजी है अब क्या होगा जो पैसे देगा जीडिम्शन फोर्क्लोजर और सेल वो सारे राइट इसके पास आ इसके पास दी के पास क्योंकि दी ने दिये ना और सच प्रॉपर्टी दा सेम राइट एगें दा मौटगेजर और एनी अधर मौटगेजी इसमें अगले प्राइग्राम इसी को हम राइट ऑफ सब्रॉपर्गेशन बोलते हैं ठीक है इसको पढ़ लिजेगा यही चीज औ प्रॉपर्वर्टी नहीं मिलेगी मैं यही कहना चाहता था ठीक है कि किसी भी तरीका उसके पास प्रॉपर्वर्टी नहीं आ जाएगा रहेगा सेमी ठीक है सी के जो राइट थे वही रहेंगे बस तुम दो जगा मन्ला फंक्शन परफॉर्म करोगे ठीक है चलिए इतनी व बस याद रखियेगा और छार्ज में इसमें अंतर क्या होता है देएगो कोई बीप्रोपर्टी कोई बीप्रोपर्टी अगर थीता सेक्शन एंगेट के तो अगर वो मॊट्गेज नहीं है, तो वो ऐले उने यह तो तो सुन आ जखा रिएम कहीं। जितने भी simple mortgage के लिए रूल हैं वो सारे चार्ज पर अप्लाई होंगे जैसे simple mortgage पर सारी चीज़ें अप्लाई होती है वैसे चार्ज पर होगा ठीक है चलिए और इसमें कुछ और कुछ नहीं है बस section 104 और देख लीजेगा 104 क्या बोलता है power to make rules यह बोलता है कि जितना इसमें द अगर कहीं पर दोस्तों कैसे आप लोग चलिए तो हम लोग टीपे में कहा तक आ गए हैं हम लोग कम बहुत गया है एक नहीं transfer of property जो यह वीडियो पहली बार देख रहे हैं उनके लिए मैं बता दूं कि हम लोग ने टीपीए स्टार्डिंग से section 1 से introduction से start किया है और हम लोग ने मॉड्रियस तक complete कर दिया मतलब section 104 तक हो चुका है आज हम लोग लीज पढ़ेंगे ठीक है है transfer of property कैसे हो सकती दी आज हम लोग क्या पढ़ेंगे लीज कहां दिया हुआ है चेप्टर फाइफ अब से section 105 से वर्नेट 17 तक है कि नहीं यहीं तो दिया हुआ है आज चलिए क्या है लीज क्या होता है भाई देखें transfer of property कितने साही कैस हो सकती दी या तो आदमी सेल कर दे है कि नहीं सेल कहां से कहां तक दिया था 54 से 57 तक है कि नहीं कोई मेरे पास मकान है यह मेरे पास वाइट हाउस था पैसों की जरूरत है बेच दो है कि नहीं सिंपल बिना headache के कोई headache नहीं रखनी है सीधे बेचो पैसा लो काम चलाओ है कि नहीं सेल था उसके लावा क्या है उसके लावा वापस कहां था 58 से 104 तक है कि नहीं इसमें चार्ज भी था सेक्शन अंड़र में ठीक आप हम लोग तीसरा क्या आप्शन होता है हम लोग के पास कि भाई देखो सेल नहीं करना है मौट गेज भी नहीं करना है अब क्या है मेरे पास एक्स्ट्रा मकान है दो थे एक तो मैं इ किंदेते हैं किसी ओर को M कि कि यह घएक करें हन रहा है करता होता है इसके लाब आपस्ट्य क्या तक दिया हुआ है अभी हम लोग देगा 105 से 117 इसके डाबा एक option क्या होता है इसके बाद आएगा आपका कि गिफ्ट नहीं एक्सचेंज है सॉरी कि एक्सचेंज भी कर सकते हैं हैगी नहीं एक्सचेंज 118 से 121 उसके बाद क्या आएगा उसके बाद गिफ्ट आएगा एक सो बाइस से एक सो उन्तेस हैगी नहीं चलिए यह सब पढ़ेंगे आराम से अब दो तीन लेक्टर रहे हैं और आप लोग वीडियो कूब लाइक भी कर रहा है बहुत अच्छा लग रहा है है कि नहीं बस आप लोग के इस लाइक और कमेंट में ही तो सब कुछ होता रहता आप लोग लाइक कलते रही है उसे ही प्यार देते रही है और ऐसे में वीडियो बनाता रहूंगा चलिएब आते हैं क्या बोलता है स्टेक्शन 105 में लीस डिपाइन है ठीक है वन फाइन में लीस इस डिपाइन है ठीक है उसके बाद में एक सो पाँच कर सब से पहले आप आप 107 पढ़िएगा इसमें क्या दिया है लीज हाव मेट है हुआ है तिसके पार हम 107 पढ़ेंगे कि कि टाइम पीरेट के लिए क्या होगी है चलिए फ़हले पढ़ लेते हैं उसके बाद आंगे के देखेंगे है और सेक्षण 15 क्या कहता है शग्सक्राई के लिस और प्रपर्टी पहली त्यान रखिएगा यह से ल मोट गे लीज यह सब जो क्या है यह सिरस्प्प्रपर्टी टीपी बाथ करता है कि आहीं कि लिए फ्लै यह फ्लै होगा ठीक है लिज जो है दो इमोड निक्ता के बात करता है इसकी हेडिंग में गोलता है लीस ऑफ इमोल प्रॉपरटी तो सेच्छन 105 या बोलता है और लीस ऑफ इमोल प्रॉपरटी इस ट्रांफर ऑफ इंजोई शच प्रॉपरटी क्टें इसजन टालें कि अगराँ स्थिकि as the claro है पहला नूट कर लिए की लीस अउवर प्रलप्राइटी ट्रांफर दूए ट्राइट टू इंजॉए मैं मद्र में किरे चरहे उसके लिए लोगेज्स में कि सक tari x यह जरुदत नहीं होती है थीक है मोठेज माइट डिपाइट में डॉट इपाइट निए लुट होगी एक और मैंने बेच दिया आप को नहीं राव मेरा उसमें है कि नहीं एक्सचेंज में क्या होता है एक्सचेंज में भी एक्सेल्यूट ऑनर्शिप ट्रांफर होगी चलिए अब पहले इसी प्यारते हैं इनको हटा रेते हैं वन्ना यह हमें तर डिस्टर्ब करते रहेंगे कि ध्यान वहीं पहुंच जाएगा बार बार लीज पर बात नहीं होता है चलिए क्या है पहला है कि ट्रांसफर ऑफ इंजॉइमेंट हो सकता है के वल होता है ठीक है ट्रांसफर ऑफ इंजॉइव सच प्रॉपर्टी चलिए किस लिए और ओवियसली कंसिड्रेशन के लिए होगा है कि नहीं कुछ पैसे उससे मिलेंगे तभी तो हम कर रहे हैं तीसरा पॉस सर्टेंट टाइम अगर टाइम अंसर्टेन है तो लीज नहीं माना जाएगा है कि नहीं तो क्या वह लीज माना जाएगा आज बड़ कर रहा है चलिए पड़ते हैं लीस ओफिमोल प्रोपर्टी ट्रांसवर ऑफ राइट तु इंज्वाटी में एक्सप्रेस और इंपलाइड है कि नहीं एक्सप्रेस इंपलाइड और इंप्रिटिटी सब्सक्रेश्ट होगा अभी बात करते हैं या इंपलाइड होग होगा या परिपशुटी में होगा है कि यह इन कंसिड्रेस ऑफ प्राइस पेड हो सकता है तो खाए हो सकता है एक है मनी हो सकता है सेर हो सकता है है कि नहीं अभी सब्सक्राइब बात करेंगे कैंशन की कोई बात नहीं सब समझ में आ जाएगा शेयर ऑफ क्रॉप सर्विस टू दे ट्रांफर बाइद ट्रांफरी हूँ एक्सेप्ट ट्रांफर है ओं उन सच टर्म जैसे आपाद मेंören डीसाईट करने हैं चाह दियू हैस्के इलावा इसमें क्या लिया हूँ ए में लेसी कौन होगा सबसे पहले लैसर काौन होगा और रेंड क्वाड क्या होगा और कि अब्येयम क्या होगा इतनी चीजह दिए ठीक है कंसी डेशन का यह ट्रीक है ठीक है चाहें रेंट हो चाहें यह हो यह क्या कहेंगे एक सबसे पहले बताकर कि रिइस क्या होगा ये डिवाइं उसके लभा क्या दिया हुआ है कि इसमें केवल ट्रांसफर नहीं होती है इसमें क्यों होता है और भाई कोई कंसीडेशन मिलता है चाहें उसने कोई प्राइस के लिए चाहें मनी के लिए चाहें सेर के लिए कि अरे मेरे पास घेच था 10 रिगा है कि नहीं है यह ने क्या किया मैंने का देखो मैं तुम यह तुम है लीस पर दे रहा हूं जितना अभी इसमें पर प्रडूश होगा की नहीं होगा या मैंने उसे लीज पर दे दिया देखो भाई शे अजार रुपए एकड़ साथ अजार रुपए साल का तुम मुझे दिया करना तुम खेद का जो चाहें वह करो यहां क्यों मतलब इसे वह सब्सक्राइब करो का ससकते हैं सब्सक्राइब यकां तुम bounced के लिए के लिए खारइब नीकते चाहिए एक फिट्स होना चाहिए या एक पर्पिचुटी में भी हो सकता है मैंने का जब तक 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 यह जिन्दा रहेगा तब तक मैंने उसे यह लीज पे रखा है तो यह पर्पिचुटी पे हो गया लीज पे हैं कि नहीं इसके लाबा क्या दिया हुआ है कि अक्टाइगे हैं कि जिसमें यह देगे नीचे दिवा वा यह लीज से लिट फिरेग को ह्याय आ सब्सक्राइब करना तो मुझे एक साल में उसके लावा कुछ और फिक्स हुआ है ठीक सब्सक्राइब करते हैं कि यहां से नहीं बनता है इसमें कि यह बताईए कि लीज में क्या ट्रांसफर होता है होता है इंच्रेस्ट होता है जो क्या हिसेत्व सिर्फ इन्ज्वाइ नीस होता है तौव इसमें हो井 कोई रगा डी क्या तुम इसमें कोई नहीं करोगे तो आप कंस्ट्रक्सन नहीं कर सकते है कि नहीं यह वाले सन ऑद टांस ऑफ लीज हो जाएगा तो कहने का मतलब है क्यों कि में पास ओनर शिप नहीं है तो खेती करोगे कुछ आर नहीं है कि नहीं कि आप तो समझाने के बात रहे नहीं सब्सक्राइब और यह आ ही रहा होगा से अर्वी किया अपी लोगों के लिए वीडियो बनाता हूं आप लोग इतनी जल्दी जल्दी सेयर करोगे उतनी ज़्यादा ज़्यादा वीडियो बनाऊंगा और यह भी कमंड करके बताईएगा अब टीपी है तो जैसे एक दो लेक्चर रखतम होने वाला है है कि नहीं तो उसके लाबा अब कौन सा सब्जेक्ट चालू किया जाए सब्सक्राइब कॉन्ट्रेक्ट और लोकल यूसेज इसको हम बाद में पढ़ेंगे पहले 107 पढ़िए ली साओ मेंड कि दूरेशन 106 में था बताया खड़ो आप कहां से बताऊगे ऑनलाइन क्लासेज में यही तो दिक्क्त होती अलग कुछ मैंने मालों यहां पर 106 में ल सामने तो वो टोक देता सार यह एक सो आठ नहीं 106 है है कि नहीं चलिए लीज हाओ मेंड देखते हैं कि सेक्शन बंड़ सेविन एक सो पाच क्या पढ़ना है एक सो साथ कि लीज हाओ मेंड कैसे लीज बनेगा देखिए वाई साफ इसमें क्या होता है बहुत सिंपल है पढ़ लेते हैं लिज या जिसमें इरली रेंट फिक्स है कि एरली रेंट ठीक कोई भी लीस एर टू यह एरली रेंट सिक्स है तो हमेशा वह राइटिंग होना चाहिए ठीक क्या होना चाहिए अगर कोई भी लीस एर टू एर है माल लीज़े मैंने यह खेद से नौ साल गलिए दस साल के लिए मैं दे रहा हूं एक साल से ज्यादा के लिए अगर दे रहा हूं तो हमें इसका रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा ठीक इसका मुझे क्या कराना पड़ेगा यह रजिस्ट्रेशन के थ्रूप होगी अगर साल वर से ज्यादा है तो फीक एक साल या एक साल ज्यादा है या यह एली रेंट जिसमें फिक्स है उन दोनों केसिज में क्या है इसके इसके इलावा सब को छोड़के आप चाहें और में अर्विश्ट्रेशन कराना पड़ेगा तभी मानी जाएगी इसके इलावा इसके इलावा सब को छोड़के आप चाहें और में करो चाहें राइटिंग में करो हमें कोई मतलब नहीं है ठीक है दोनों ही आपके पास स्लाइट है क्या अगर माली इसी लिए तो आपने देखा होगा अगर आप कहीं पर रहते हैं तो वह केवल ग्यारा मेंत का एग्रिमे पड़ेगा तो उन सब चीजों से बचने के लिए एक तरीका है 11 में करने पर कोर्सान बहुत आता है कि कि इसमें जरूरी है रैजिस्ट्रेशन कराना किसमें जरूरी है तो आपको पता है अगर एक यह ली इस हैS थो चाह्ट पड़ेगा यह दी ररेन फिक्स है तो कराना प पड़ेगा इन तीनों के लावा नहीं कराना पड़ेगा इसलिए तो लोग 11 महने का रेंट एग्रेमेंट बनवाते हैं चलिए इतनी का समझ में आई कि all other lease of immol property maybe made either by a registered instrument or by order agreement accompanied by a delivery of possession 11 मैंने अब मैं यहां पर रहता हूं तो मैंने क्या किया क्या मालिक ने मुझे क्या दे दिया इस कम्रे का पड़ेशन दिया रहो इसमें आराम से वर लिश्व में बाई रिच्टर इस्टूमेंट और यह बोद दी लेजर अड़ लेजी अगर कोई बीज़ इस्टुमेंट से है तो उसमें दोनों के दोनों उसे एक्जीक्यूट कराएं तो उनों के साइन ओस में और कुछ नहीं है मीचे स्टेट गवर्मेंट बाली बाद तो ऐसे फालत हुगी है ठीक है सब्सक्राइब के नहीं इतनी अरे इसमें समझने थाई क्या एक सो पांच हो गया एक सो साथ हो गया अब आप देखें डूरेशन ओफ लीस क्या है अब भी बताते हैं सेक्शन एक सो छे डूरेशन ओफ लीस एक सो छे में एक कोश्चन यह भी आता है कि अमेंड कब हुआ था ठीक है यह 22 में अमेंड हुआ था ठीक सब्सक्राइब हुआ था पूरा ही एक सो छे काफी पूछा जाता है ध्यान रगिएगा एक और 53 मुझे कमेंड करके बताईएगा कब जोड़ा जया था 53 ठीक है यह भी पूछा जाता है और एक सो छे 2002 में जोड़ा गया था 2003 है इंफोस्मेंट डेट 2002 है वैसे 2003 है ठीक है चलिए अब डूरेशन ओफ लीस क्या है देखिए पढ़ते हैं इन दी अप्सेंस ओफ एक और लोकल लौ और यूसेज ऑफ कॉंटेरी ठीक है यह अगर कोई भी बहां पर अपने इसाफ से उन्होंने पर कॉंट्रेक्ट में कुछ लिग लिया है या वहां पर कोई पहले से कस्टम चला रहा है तो वह अलग बात है ठीक है तो वह माना बता रहा है मतलब यह बता रहा है तो यह माना जाएगा बता रहा है लीस ऑफ इंडोल प्रोपर्टी ऑफ एग्रिकल्चर और मैनुफ्ट्रेक्ट्रिंग परपर्स दो चीजों के लिए अगरी कल्चर मैनुफ्ट्रिंग परपर्पर्स इन दोनों के लिए अगर आपने किसी को कोई प्रोपर्टी यह प्लॉट था यह मैने अगरी कल्च्र पर्पवस के लिए दिया ठीक है या मैनुफ्ट्रिंग परपस के लिए दिया इन दोनों केसिस में यह प्रिजियूम करके चलेंगे यह यह टू यह है ठीक है अगर आप ने किसी को एकडिकल्चर या मैनुफेक्श्रिंग परपस के लिए कोई प्लाइंट लीज पर दी है तो अगर आपने कुछ नहीं लिख्खा है तो यह मान देंगे कि वो क्या है यह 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 है है कि नहीं अगर वह यह है तो अगर इसको अगर करना चाहते हैं थीक है कि अगर करना चाहते हैं इस लिज़ को अगर हम टर्मिनेट करना चाहते हैं तो मुझे सिक्स मन्त नोटेश देना पड़ेगा बहुत कोश्चन पूचा जाता है लिज़ में से एक आते ही रहते हैं क्या क्या आएगा पहली बात दो कौन सी लीज year to year माने जाएगी agriculture या manufacturing purpose के लिए है अगर कोई भी lease year to year है तो उसको terminate करना चाहते हैं तो कित्ते दिन का notice देना पड़ेगा six month notice कित्ते दिन का छे मैने का notice देना पड़ेगा पहले से ठीक है और इन सब के इलावा मन्त मानी जाएगी ठीक है और अगर कोई भी lease month to month है इसको करना है खतम करना है कित्ते दिन पहले notice देना पड़ेगा 15 days ठीक है यह बहुत question पूछा जाता है 106 में duration of lease कि कब अब तक के लिए lease मानी जाएगी यह तो आप अपने lease agreement में साफ साफ लिखो अगर कुछ नहीं लिखा हुआ है तो इस ग्राउंटे हम क्या मान लेंगे अगर अगर कल्चर परपस के लिए है तो year-to-year मान लेंगे और अगर year-to-year है कोई lease तो उसको terminate करना है तो हमें 6 month notice बहुत पूछा जाता है याद रखिएगा 6 month का notice देना पड़ेगा और अगर मंथली मंथली है तो 15 days का notice देना पड़ेगा है की नहीं याद रखिएगा कुछ याद रहे ना आया है चलिए अब दोनों में से कोई भी अगर चाहें lesser और चाहें lessy कोई भी टर्मिनेट करना चाहता है तो अगर year-to-year है तो छे मैने पहले उसे notice देना पड़ेगा है की नहीं अरे भाई मैनुफेक्शान पड़़उर है उसे टाइम तो देना पड़ेगा कि वो कमसे चह मैने का तो टाइम दो कि वो खाली करें है की नहीं मा लिए लीज है आपने 10 साल के लिए और पास साल के लिए लिए आप उससे एक साल वादी कोई 15 दिनमें खाली कर देना अरे बाई उसने पूरा सेटप लगा रखा है ऐसे खाली कर देगा कम से कम छे मैंने का टाइम दो इसके लावा कुछ और है कर दो दूसरा ले लेंगे कहीं और रहने लगेंगे उसमें कोई यूसु नहीं है तो इसमें फिफ्टीन देश का नोटिस हो जाएगा बहुत पूछा जाता है याद रगिएगा अच्छा लिए नॉट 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 इस्टेंदिन अनिधिन अनी अधर लॉट वॉट टाइम को जाए और यह इस्टेंदिन अनॉट नॉट जिए उसी दिन से मालूम हो जाएगा इस दिन सेन। नोटेस के पास पहुचा है तीसा देखें एक नोटेस अंटर सब्सक्राइब नॉट बीम्ट वी इन्वैलिड मेरी बिकॉस प्रियर्ट मेंशन फॉल्सॉर्ट ऑफ स्पेस्वाइड तीसरा पॉइंट यह कह रहा है कि देखो मान लीजे 15 डेस का नोटेस था है कि अब मान ली इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि उसमें तुमने 14 दिन ही क्यों लिखे थे हैं और एक केस तो मैंने जो टाइम लैक्स हो गया उसके बाद ही किया है कि नहीं तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा वह इन्वैलिड नहीं होगा चौथा पॉंट यह कहता है कि भाई आप भाऑ जो अपुसर देना यई ऊसे तो कैसे ते पाऊ या तो तुम do give रिष खुदु से या ठीक जी है या पूस्ट करके भेज़ दो या में उसके घर में किसी को सर्वेंड को किसी वर देया हो या उससी सब्सक्राइब करें कि अपने घर में घुसता है सबसे पहले तो ध्यान जाएगा तुम गेट पर नोटिस चिपका के आगा है है कि नहीं अब फिल्म में देखा होगा सबस्क्राइब कर दो उसको खुद दिया जाके पोस्ट कर दो सब्सक्राइब कोई आद मिल जाए उसे ले दो कोई नहीं मिल ला हो घर के बाद चिपका के आजाओ ठीक चलिए डूरेशन ऑफ सब्सक्राइब कॉंट्रेक्ट और लोकल विसेज आगी बात दी समझ में और इसमें कुछ है नहीं आप अगला देखते हैं एक सो साथ हो गया एक सब्सक्राइब कर दोनों की एक सब्सक्राइब कर लिजेगा अभी से चालिस परसेंट पूंचे जाते हैं कि आपको तुरंत त्याना चाहिए अच्छा पांच में यह साथ में आठ में तो एक सब्सक्राइब कर लेना सब बढ़े एकदम सुबह सुबह उड़के जिवीदन मारिएगा याद हो जाएंगी तो राइट्स एंदर से कुछ पूंचा जाता ठीक से फूपर ही पूंचा जाएगा बस में में थोड़े इसमें दो चार पाइंट या याद कर लिएगा या पढ़ लेंगे पढ़ने में समझ में आ जाएगा राइस लाइट्स क्या होती है प्रॉपर्टी में अगर हमने लीस पर दिया है वही काम करे उस है अब ऐसे आना हो अपने मकान लिया और कुछ इसमें दिक्कत हो और फिर मुझे परिशानी तो यह के राइट्स होते हैं 109 क्या बोलता है डिए वही है जो प्रापरटी क्या है अब उसमें बोला है जो प्रापरटी डे रहा है अगर उसमें बोला है प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दी ठीक है बेच दी या कुछ भी किया तो उसके क्या राइट होंगे क्या बोलना है कि एक सो आच छे साथ आठ एक साथ में क्या था राइट सेंड लियूटीज याद कर लिएगा सेक्षन से कोई कंप्रोमाइज नहीं एक सो नो यह भी राइट की बात करता है क्या है राइट सॉफ लैसर टांसफरी कुछ नहीं है इसमें क्या हो बाई अब लैसर था उसने एक मकान किसी को दे दिया वह लैसी हो गया अब क्या हो रहा है यह जो था अब इससने जो मकान दीज़ पर सब्सक्स कर दिया देराख आदाम ने बेच नहीं सकते हैं सेंल नहीं कर सकते हैं बिलकुल कर सकते हैं आँए इस मखान का वी को सेल सेल कर दिया तो जो यह हो गया हो गया है यह हो गया vikt और एक पास साने जाइड थे ना इसको लेके वाँड़ को आगा है 20 की जगहाँ पर आ जाएगा बस सिंपल सी बात है एक सनो इतनी बात कर रहा है ठीक है चलिए पढ़ लिजेगा इसको 110 क्या होलता है 110 दो पॉइंट पर बात करता है पहला कि exclusion of day exclusion of day when the lease made क्या हुआ जिस दिन lease बनी है न उस दिन को छोड़ दिया जाएगा माल लिए year to year है तो अगर 3 March को ये lease मैंने बनाई है तो expiry date इसकी मालूम क्या होगी ये 3 March को account नहीं किया जाएगा माल ये 3 March 2020 को ये lease मैंने आपस में lease agreement किया lease पे हम लोग ने एक मकान दिया तो अब ये 3 March नहीं जोड़े जाएगा तो इसका expiry date होगा न वो 4 March 2021 होगा है कि नहीं अगर एक साल के लिए है तो क्या हो जाएगा ये बोलता है जिस दिन lease बनाई है तीन को माल लिए बनाई है तो वह वाला दिन नहीं जोड़ा जाएगा ठीक है duration of lease for a year तो जैसे इसमें दिया हुआ ना पूरा ही माना जाएगा ठीक हो लियर ठीक option to determine lease अगर माल लिए यह यह कह रहा है तीसरा point यह important है क्या होता है कि lease agreement में जो lease agreement है उसमें हमने क्या किया यह नहीं बताया कि इसको terminate करने का कि किसके पास राइट होगा क्या हुआ जो हम लोगे lease बनाई तो उसमें यह नहीं लिखा कि किसके पास यह राइट है कि इसको खतम किया जा सके lesser की लैसी भी ठीक है तो इसकी absent में हम क्या मानें कि जब नहीं लिखा इसमें तो कोड यह मान के चलेगी कि इसके पास है किसके पास लैसी के पास क्यों ऐसा क्यों है यह बताइए यह इसलिए है माल लिए अब हमने इनसे यह यह प्लॉड लिया था किसके लिए manufacturing के लिए ठीक अब यार इसमें कुछ या मुझे फाइदे नहीं हो रहा है तो अब लैसी के अगर हाथ में होगा तो बिचारा वो टर्मिनेट करके खतम करके इसको निकल याएगा है कि नहीं आगा था तो इसलिए फाइदा किसको दे रही है लैसी को है कि नहीं कि लीज पर दिया इसे पैसा भी तो देना पड़ेगा इसका अगर कुछ पैदा नहीं हो तो पैसा कहां से देगा इसका चलिए देखते हैं अगर टर्मिनेट करना है अगर टाइम से पहले खतम करने का किसी पर अधिकार है अगर ऐसा कुछ उसमें नहीं लिखा हुआ है तो यह को यह मानने चलेगी यह अधिकार लैसी के पास है है कि नहीं पढ़िए विए टाइम सो लिम्टेट एक्षा तुब टर्मिनेबल बिफोर इस एक्षापिरेशन अड़ लीश ओमिट तुमेंट फूर ऑप्षां इस इस तो टर्मिनेबल दा लैसी और नौट दा लैसर सैल है सच ऑप्षान है कि नहीं लैसी के पास होगा ना क कि लैसर के पास इसके पास नहीं होगा क्या बोलता है तीसरा पॉइंट एक्सो दसका यह बोलता है कि अगर अगर अधिकार किसी के पास है और उसंसे में मैंन सरा flood lesson के पास देखेंगे 110 से 57 अगले लेक्षर में प्रूस से अधिक हो और हम आपको बहुत बहुत सुक्रिया करना चाहते हैं कि आप लोग हमारी वीडियो देख रहे हैं पसंद भी कर रहे हैं लेकिन अभी भी है इसमें लोग ने 110 तक देख लिया था ठीक है एक बात और बता दें कि भाई कुछ लोगों के कमेंट आ रहे हैं तो इस वीडियो के लास्ट में जब पहले यह कंप्लीट कर दें उसके लास्ट में इन चीजों पर डिसकस करूंगा ठीक है वैसे मैंने कमेंट में बोल दिया तो यह अच्छी सीज है कि बाई अगर की को कोई है ना तो अविक लेक्ट्र डिकॉड कर भें हो रहे हैं है क्या तो आप कंड़्ये विशालवाइं यहीस सकान्य क्रें नहीं आए क्या करें क्या कैसे सassya का फिखा गरूंगा अरुन क्राइब बात कर लेंगे लास्ट में ठ 176 तक क्या मेंब देख लिया था इसमें क्या था इसना फ्लीज दिया हुआ को जल्दी र्किट दिखकत नहीं आगी एक दिखकर नहीं है एक इससे पड़ा था च्क बांगल पिखकी इसका राइट में आइJack कर दूरि दीखक राइट कैन कर नुटे ऐसे कि इस機 कि रसाव की सिप Gulf रसी में और एक दोम चींच लेसर लेसी लेसर स्टांग फ्री यही तो दिया हुआ था ना चलिए और क्या 110 में जो था आपका वो दिया हुआ था 110 में दिया हुआ था एस्क्लूजन ऑफ दे जिस दिन लीस बनी है ना वो दिन में काउंट होगा एक्स्क्लूजन ऑफ दे यही तो दिया हुआ था चलिए ट्रांसफर और राइट टू इंजोईमेंट होता है यही तो दिया हुआ था इसलिए होता है consideration के लिए होता है ठीक consideration क्या होगा या तो फिर रैंट होगा या प्रीमियम होगा consideration किसे fix होगा रैंट या प्रीमियम में ठीक इम्वोर प्रोपर्टी होनी चाहिए अगर TPA में है तो TPA section 6 यह chapter जो 5 है लीज यह केवल उसकी बाप करता है इंब और प्रॉपर्टी की है कि नहीं तो यह वी एक अजन्सियल था और उस था चाहिए शर्टेन पीरियड का मतलब है कोई न पूंद और यह उसमें लिखा होना चाहिए कण लिज सर्प कर चुके हैं ठीक है फोड़ी यह दिते हुआ यह जुशा है यह इस लें हमें थो आर्प में अट यह घ्सक्राइए यह देख लेजिस अंसे भी लीज आउ मेट पर यह दिया हुआ था इस देखिए अगर एग्री कल्चर और मैनुफेक्ट्रिंग इन दोनों में क्या होगा इन दोनों में येर टू येर माना जाएगा ठीक ठीक है और अगर ये छे और साथ दोनों को एक साथ देख लेते हैं इन दोनों को एक साथ देखते हैं कल वैसे पढ़ चुके हैं जिसने लेक्ट्र ना देखा वहाला देख लेना पहले ये सिवल कुछ रिविजन हो रहा है इसका एग्री कल्चर और मैनुफेक्ट्रिंग लिए के लिए क्या मानेंगें लोग मनww का देस मत तो मंत मारेंगे क्या करने क्या करनेकता गढ़ेगा वहात पूचा जाता है इसमें छे मेने कानोटिस इसमें विज्व हो कुछ नहीं है रू 생겼। पढ़ दीजेगा एक सो नौ समझा दिया था एक सुनुत रोग्डे हो गया चलिए अब 111 पर आते हैं जल्दी से समझ में तो आ रहा है अरे आही रहा होगा वैसे आप लोग सही है कम से कर दिया करें और और सब लोगों से नया चैनल है आप लोग साथ देंगे तब ही तो चल पाएगा अगर आपको लगता है कि ठीक ठाक पड़ा रहा हूं वह तो मुझे पता अच्छा तो नहीं पड़ा पाता हूं है अब अब लोग को क्या देखना है हम लोग को देखना है 111 इंपॉर्टेंट है भाई ठीक है 111 क्या है कि डिटर्मिनेशन ओफ लीज पहने का मतलब है कि लीज कब कब खतम हो सकती है रुग यह जड़ा इस पर लिख लेते हैं चैलिए यह मैंने लिख लिया क्या है 111 क्या बोलता है 111 यह बताता है ग्राउंड बताता है कि कि कब जो है लीज जो है खतम हो जाएगी किस-किस कंडिशन में किस-किस ग्राउंड में लीज खतम मानी जाएगी तो किस-किस ग्राउंड में उठाइए सेक्स ब्यारक उठाइए अपना पड़े देखिए सबसे पहला कि से 111 क्या करता है डिटर्मिलेशन ऑफ लीज कहने का मतलब है कब टर्मिलिट हो कब खतम मानी जाएगी तो बताइए वाई कब मानी जाएगी इसमें ए बी सीडी करके एच तक दिया हुआ है हाँ पूरा एस तक दिया हुआ है तो क्या इसमें सबसे पहला ऐफ्लिक्स ऑफ टाइम मतलब कोई टाइम फिक्स किया था हमने कोई यह लेंड हमने लीज पर दी ठीक है कितने टाइम के लिए फाइव यह के लिए तास साल हो गए तो भाई खतम हो गई है कि ने एफ्लिक्स है जो तक तक मैं तुम्हें लीज दे रहा हूं जैसे ही खतम हो जाएगा लीज खतम हो चाएगी अब मान लिए दो साल में काम कम्प्लीट हो गया तो दो साल बाद ये खड़ जाएगा बाइट टर्मिनेशन ओफ लेसर इंट्रेस्ट इन प्रॉपरटी अब जिसने दिया है मान लिजे ए ने बी को दिया है अब एकाही इंट्रेस्ट नहीं रहा ये ने किसी और को बेच दिय अब किसके पास आगए सारे बी के पास आगए तो बाई मर्जर इंट्रेस्ट चरेंडर एकश्प्रेस्ली भी जो है शुल कै दे रहाए को कि भाई या अंष्या करना चाहते है थिक और सण चाहते हूं अब की क्या है बाइज पॉरफीचर में किता हुता है न कि कब हो जाएगा मान ली जाएगए खतं यह तीन कंडिशन दी युई धिटीन कंडिशन दी यह सेक्षिन 111 के जी में क्या क्या अगर वाइलेशन और एक्स्प्रस कंडिशन मैंने यह लैंड दिया था तो मैंने कहा था इसमें मेरे चार प्यार लगे होँ ठीक है उनको मत कभी छिड़ना मतलब इस लीस मैं तुम्हीं लेंड लीश पर दे रहा हूँ लेकिन इसमें मेरे चार प्यार लगे हुए उनको काटना मद अगर तुम्हें इनको काट दिया तो यह मैं केंचल कर दूँगा ठीक है फोर यह फीचर मान ल जाएगी अब क्या हुआ इसने इसका डीशन कर दिया इसने प्योड काट दिये काट दिये तो क्या हो गया वालेशन अफरस कंडिशन हो गया तो इस एराउंड पे मैं लीश को टर्मियेट कर सकता हूं इंटेंशनली डिनाइंड टाइटल ओडिलैसर यह भी जो था अब वो ए पैसे दूँगा क्यों क्यों क्या आप नहीं हो ऐसा नहीं होता जिसने आपको लीश प्रॉपर्टी दी है आपके लिए वही अमेशा रहेगा नहीं आपको अगर वह आपको अगर लैसी जो है लैसर को टाइटल डिनाइग कर रहा है तो यह भी एक ग्राउंड है एसो को सब पहले भगा हो है की नहीं उनकी इंटेंशन करा हो चुकिए वह क्या करेंगे अब आपको मालिक मानने के लिए नहीं है यह तो पहले भगा हो कब जा करने सोच रहा है तो तुरहंड लीश को खतम कर दो और लैसी बिकम इंसॉल्बेंट हो जाता है कौन भी इसके पास पैसे बरेगा जब पैसे नहीं बर पाई तो क्या करना है भाईया यह खतम करो जब पैसे नहीं दे पाई तो उसे क्यों दे रखी है तो आगर ऐसी इंसॉल्बेंट हो जाता है तो यह तीन ग्राउंड है जी में फोर फीचर में एच क्या बोलता है पास्पाइरेशन ओफ नोटिस जैसे का मान लिए साल से साल था यह टू यह तो इसमें क्या होता है इसमें 6 मंद का नोटिस देना पड़ेगा आपको ठीक तो आपने नोटिस दिया जैसे टाइम प्रेट खतम होता है तो वह मान लिए जाएगी कि फोर फीचर हो गई खतम हो गई मतलब है जिटर्माइन हो गई टर्मिड हो गई ठीक है यह 15 डर्म नोटिस जो था फिटीं देन कर दिया बस तीक चलिए जिए बेरक भी निकालए देखें क्या पहला बाइफिलेक्स ऑस टाइम लिप्टेड दियरवारी कोई टाइम आए फिक्स टाइम है वो टाइम कंडिड हो ग ठीक है, चलिए, C, where the interest of the lesser in the property terminates on or his power to dispose of the same extent only to the happening of any event by the happening of such event, क्या होता है, जो इसका interest था, lesser का वो खतम हो गया, terminate हो गया, चलिए, D क्या गोलता है, in case of interest of the lessie and the lesser in the whole of the property become vested at the same time in one person, in the same right, दोनों का right किसी एक ही आत्मिक पास आ गया, है कि ने, बीने property खरीद लिए इसे, अब lease किस बात की, अब तो वही honor बन गया, चलिए, E क्या बोलता है, by express surrender, F क्या बोलता है, by implied surrender, G क्या बोलता है, G बहुत important है, याद भी रखिएगा, कि section 111 के G में, four feature of lease दिया हुआ है, एक 111 का G, 111 का G, क्या बोलता है, अब four feature होगा कैसे, इसमें तीन, इसमें तीन पार्ट बाटा किया, one, two, and three, पहला, in case of the lessee break and express condition, which provided on breach thereof, the lesson में, re-enter, जो by condition थी, उसका तुमने वालेशन किया, तो हम फिर से उस पे कपजा कर लेंगे, हम बापस लेंगे तुमसे, दूसरा, in case the lessee, renounce his character as such, by setting up a title in a third person, or by claiming title himself, या तो lessee अपने आपको मालिक मानने लगा है, या किसी और को मालिक मान रहा है, ठीक, तीसरा, the lessee is educated and insolvent, and the lease provided that the lesser may re-enter on the happening of such event, ठीक, and in any other cases, the lesser and the transfer give notice into writing to the intention to determine the lease, इन सारे cases में क्या होगा, वो notice देगा, कि या तुमने ये condition का वालेशन किया है, इसलिए ये four feature मानी जाएगी, इसलिए हम notice दे रहे हैं आपको, जगा मेरी खाली करिये, या expiration of notice, आखरी, मैंने जो notice दिया था, आगा 6 मैने जरूवा था, तो 6 मैने का, पंदा दिन की जरूवा था, पंदा दिन का, है कि ने, वो notice का time कतम होगा, मान ली याई, खतम हो गई, ठीक है, चालिए, इसके साथ साथ क्या देखना है, इसके साथ साथ आने वाले article और देखने हमें, ये link कर करने के पढ़ना पड़ेगा, कोस्चन इसमें जादा टिकल नहीं आते हैं, ठीक है, objective type तो आसानी सो जाते हैं, और मेंस के लिए तो नोर्स बनाने पढ़ते हैं, नोर्स आप लोग बना रहे हैं कि नहीं बना रहे हैं, बनाए कर ये भाई, नोर्स नहीं बनाएंगे तो कैस सब्सक्राइब होगा, देखे, afflicts of time और the happening of conditional event, ये इसके साथ लिंक करके हमें पढ़ना है, इसको छोड़िए, इसको देख लेखते हैं, फोर फीचर, ठीक है, इसमें स्पेस भी नहीं है, अलग से ही देखते हैं, चीजें आसान करने चक्राइब क्या होता है, हार्ड हो जा फीचर, अब यह क्या बोलता है, कि भाई, जो फोर फीचर है, उसको वेप कैसे किया जाएगा, मतलब ये उसने ऐसा किया, ठीक है, ऐसा किया, लेकिन फिर भी हम क्या करने है, लीस चलने दे रहे हैं, तो कब ऐसा होगा, ये 112 में दिया हुआ है, क्या है, फोर फीचर, अंड अब क्या हुआ, जैसे ये बात थी, ये बात थी, मैंने कहा था, भाईया, मेरे पेड़ है, काटना मत, ठीक, अब उसने काट दिये, अब मेरी जानकारी में आई बात, कि यार मुझे पता चला, कि इसने यहाली वाली वाले बात इक्स्प्रस कंडिशन किया है, उसके बाद अब हम कुछ नहीं कह रहे हैं, उस से रैंट लेते जा रहा हु cinema, तो इसका मतलब कि आपने फोर फीचर को एफ कर दिया है, खातर मतलब कि आपने कोई बात नहीं, आपकोई बात नहीं, अब जो हो गया, तो फो हो गया, लीज चलने दो, इसको क्या कर रहे हैं, वेब कर रह हैं जिससे ऐसा पता चले कि भाई यह चीज वेब नहीं हुई है मतलब यह चीज टर्मिनेट नहीं हुई है खतम नहीं हुई है ठीक ऐसा अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो यह मान लिया जाएगा कि जो फोर फीचर था उसको आपने वेब कर दिया छोड़ दिया कि कोई बात लेकिन इसमें फोर फीचर यह वेब तब नहीं माना जाएगा अगर यह दोनों कंडिशन होंगी कौन-कौन सी वह प्रोवाइड़ डैट अवर फीचर हैंने को आता है अरे मुझे पता होना चाहिए कि साले कि उसने यह प्यड़ काट दिये मुझे पता ही नहीं है तो मैं त इससे प्रिकाड़ दियो उसमें सब तो फिर समझो उसी दिन से वह टाम चालूब होगा उसके बाद आपको जयंट नहीं लेना है उसके बाद खाना है खाली करो हम पैसे ले लिए तो वह चलता रहेगा अरे बहुंआ पैसे लेते होंगे हर मैने तो बशंचाप देता क्यों कि आपने केस फाइल किया है तो आपकी इंटेंशन सो हो रही है कि आप खाली तो कराना चाहते हैं लेकिन वो रह रहा है तो उसका रेंट लेलो कई वो मारा ना जाए है कि नहीं पैसा भी मारा जाए और फाल तुम केस चलते ही रहेगा लेकिन आपने केस कर दिया है तो इसकी आपकी इंटेंशन साफ साफ पता चल लए कि आप भाई लीज को टर्मियेट करना चाहते हैं खतम करना चाहते हैं ठीक चलिए अब वेवर ओफ नोटिस टुकुइट यह वाला कि वेवर रॉपपन नोटिस् टुकूइट क्या होगा कि वह जिया था कि फंदा दिनमें काली कर देना है कि थैठ पंद दिनमें क्ली कर देना इसका मतलब आप चलने दे रहे हैं फिर आपने क्या गिया notice to quit था वह आपने वेप कर दिया है कि नहीं चड़ दिये इसमें illustration दिया हुआ है इसका illustration B जो है वो एक्जाम में पूचा जाता है ठीक है इस पर important लिख लीजेगा क्या है यह the lesser gives be kya a a the lesser gives be the lessy notice to quit the property leaves क्या किया उसने नोटेश दिया भैया property काली करो पंदा दिन का नोटेश दिया अब क्या हुआ the notice expire and be remains in possession notice तो खतम हो गया लेकिन भी पुछे बेर üst ऑप अब मैंने जब सेकंड नोटिस दीया तो पहला जो नोटेस होगा वह लिया जाएगा अब सेंन नसे में बात बनेगे चलिए समझ में 113 की नहीं कि एक बार आपने नोटिस चुप दिया है अगर इसमें 111 में एक बार आपने नोटिस दिया है कि भाईया अब हम टाविनेट करना चाहते हैं कतम करना चाहते हैं उसके बार फिर कोई ऐसे काम मत करना किया जिससे वो डेन ले लिया कुछ भी अपनी तरफ कोई ऐसा काम किया तो भहिँ पर उसको चलती रहेगी नहीं इनकिशनेशंसिप करना चाहते हैं तो खतम ही कर दो एकदम आकरी वहां भी यह यह आप नहीं रखनी है कि नहीं अगले दिन फिर आपने एक मैसेज कर दिया कि कैसे हो फिर तो फिर चौपट हो जाएगा फिर काइबाद का फिर कोई थोड़े हुआ है कि नहीं कि अगला देखें तो क्या करना है अभी बताते है क्या कर रहता है अगर ओइन आगर नेंटेंट और रेंट रह्त है किया हुआ फौर फीचर हो रहा है फौर फीचर हो रहा है क्यों ओनेंट अपकेजerek और लेंट तो एकना है तो भाइन कैसे कैसे हो रुख सकता है like कैसे हो सकता है देक दिया हुआ कि कि एमने यह जए cotton अब क्या हुआ मैंने प्रोपर्टी लीज पर दी ठीख अब यह क्या हुरा यह देख अब मैं यह प्या काता हूं तो मैंने इसके लिए क्या होसकता है अगर क्या करें वह अगर 15 days के अंडर अगर वो जो बचा हुआ रैंट है वो सारा रैंट दे दे उसके इलावा फुल कॉस्ट उसमें कोस्ट केस फाइल करने में खर्चा हुआ है वो दे दे और जितनी भी security को टेमांगी है जमा करने के लिए अगर जमां कर देता है 15 दिन के अंदर 15 के अंडर तो कोड यह माल लेगी कि भाईया लीस बरकरार है और इसको जो फोर फीचर और नॉन नॉन पेमेंट ऑफ रेंट है वह वह चुकी है उसको खतम है वह वह चुकी है लीस कंटिनू चलेगी यही बोलता है 114 114 यह जिलीफ अगेंस फोर स्टें अजर्ट अजर्ट केसि अज़ा किसे अधर केसि अजर्ट केशेज में क्या होगा क्या करना होगा अगर कोई और किसी और कंडिशन पर फीचर हो रहा है तो केस आप तभी फाइल कर सकते हैं जब आप उसे प्राइड नोटिस देंगे ठीक है नोटिस में क्या लिखेंगे दो बाते लिखेंगे पहली इस पेसिफाइंग पर्टिकुलर ब्रीच कि भाई तुमने कौन से ब्रीच किया है जिसलिए हम तुमसे एक हाली करा रहे हैं दूसरा इस प्रीच इस कैपड़ ऑफ रैमिडी रिक्वाइरिंग दे लैसी तो रैमिडी अगर आप उससे कुछ रैमिडी लेना चाहते हैं तो अगर आप मान लेते हैं और नहीं खतम करना चाहते हैं तो खतम कर दीजें लीज को फो फीचा कर दीजें गर चाहिए अब effect of surrender and forfeiture और underlaces underlaces क्या होता है underlaces होता है कि मैंने इसको rent पे दिया A ने B को rent पे दिया ठीक है A ने B को एक मकान दिया rent पे 100 रुपीस पर डे पे 100 रुपीस पर मन्थ पे 100 रुपए मैंने पे इसने B को एक घर दिया B ने क्या किया वही घर C को 150 रुपए पर मन्थ पे दिया तो यह क्या हो गया यह underlaces हो गया इसको sublet कर दिया sublet तो जानते हैं ना sublet कर दिया A ने B को lease पे दिया था B ने C को दे दिया ठीक है कर सकता है लेकिन A के लिए C के लिए सारे right same हो जाएंगे जो B के लिए है C B जो है C जो है वह B की जगा ले लेगा ठीक है और फिर A और C में वही सारे right apply होंगे जो A और B पे apply हो रहे हैं अभी तक ठीक इतनी सी बात करता है इसमें अंदर से कुछ नहीं पूछा जाता है बस article याद रखिएगा ठीक है effect of holding over अब यह क्या बोलता है effect of holding over यह बोलता है कि अगर time खतम हो गया ठीक important article पूछा जाता वह important section है पूछा जाता है याद कि 116 में effect of holding over दिया हुआ है ठीक चलिए टीपीए में आपको section तो सारे ही याद करने पढ़ेंगे जित्ते मैंने पढ़ाएं ठीक है अभी 36 पेपर मैंने देखा दना अदन आर्टिकल पूप दना अदन section पूछे गए ठीक है मतलब 40 पसंट तो हमेसे ही पूछे जाते हैं उसमें 60% पू करो बादाम खाओ कुछ भी करो याद तो करने पढ़ेंगे अगर जुडीसरी निकालनी है तो कोई substitute नहीं है बाइसाब उसका लगे रहो बस लगे रहो चरिया इस कहां बात करते एक 116 116 effect of holding over क्या बोलता है ये अफेक्स आफ फोल्डिंग ओबर क्या होगा इस बहुत है यह बोर्ड अब ड्रामा करने लगा इसको ठीक कराना पड़ेगा मैंने बी को एक घर दिया ठीक कि अख आई यह तो लेक्षर दिर्पोर्ट हौना यू तब मैंने टीक है अलाकित पहल साल के लिए पंदशल के हैं इसたい किसने भी रूपार सव रूपार परमंद पर दिया answers अब क्या हुआ पास साल खतम हो गए ठीक पास00 भाई अब यह रह रहा है तो अब क्या होगा तो यह मंद्टू मंद्ध मान लिए जाए कि मंद्टू मंद्ध बढ़ गई यह नहीं कि पहले पाध साल था फिर पहले पात साल के लिए बढ़ गई ना जैसी लीज है अगर एक्रिकल्चर citizen यह manufacturing purpose के लिए होती तो year to year extent मान लेते हम कि अभी एक साल के लिए extent हो गई लेकिन बाकि other purposes में क्या होता था क्या होता था बाई month to month होती थी तो अगर rent पे दिया हुआ है तो क्या होगा month to month होगा ना तो month to month है पाथ साल पहले तुमने यह मान लिया जाएगा कि यह lease month to month extent हो गई है ठीक बड़ गई है क्या होगा ही month to month extent हो गई है इसमें illustration लियता है हाँ देखिए ना यही तो है illustration a a let a house to be for for five years ठीक we under let the house to see add a monthly rent of hundred the five year expires but c continue in possession of the house and pay the rent to a c lease is genuine from month to month इसमें sublet की बात करी sublet आप छोड़ी है ऐसे या भी आप देख लिए ठीक है a let a farm to be for the life of c c dies but be continue in possession with a ascent b lease is genuine from year to year है कि लिए उसमें क्या था यह ने एक c को एक property इसके lifetime के लिए दी लीस पे ठीक अब यह सी की death हो गई तो सी का सन आ गया सी का सन आ गया अब अगर सी के सन से यह कि रेंट लेता रहेगा रेंट या प्रीमियम लेता रहेगा तो यह year to year मान ली जाएगी क्यों क्यों क्योंकि जो लेंड थी वो एक्रीकल्चर परपस के लिए थी ठीक है यह यह मान ली जाएगी यह मतला है यह हाउस है तो इसमें मन टू मन्ट मान ली जाएगी अगर मैं मैं बन्फेक्शन परपस होता यह चैप्टर एपलाई नहीं होगा क्यों कि यह उसमें जो होता है इस टेट का लोकल लॉग होता है थिक arna लोकल लॉग होता है आप माल CS में उसम्हाइब साइब होते है कि अप्रोपराइब सुरिये लेंड नहीं बॉनार कर भी अगर एस कि यह सकते हैं अगर तो भी इन प्रोपरटी अगरまぁ तो norm है आफलाई नहीं होगा टीक है क्यूंकि उसके लिए लोकल लॉस होते हैं हर स्टेट के अपने अपने होते हैं सलीी है अब ही सबस्क्राइब होती है कि नहीं लट अब भाई फसा तोड़ा सही कोई है कि सिब वली को दे दिया अब हो भी अपने लोगों कोई दो या तुम फार्मर हो तो फार्मर को ही नहीं होगा तो इसलिए जो है लोकल लॉस्प पैपलाई होगा एक सो यह बोलता है कि यह चैप्टर अप्लाई नहीं होगा त्यासोंच में आई और कुछ रहे गाए इसमें और तो बात ही नहीं थी इंपॉर्टेंट एवाई रजिस्ट्रेस्ट्रेशन में किसकिस में कराना होता है अगर आप लोग ने कमेंड करने बता दिया तो तो अच्छी वात है बता ही वेंगे इतना समझ में आई रहा होगा यार चलिए अब लोग डिसकस कर लेते हैं जो कुछ कोस्टन आए हैं कमेंड वॉक्स में किये बता है इट सेक्षन फाइफ ट्रांसफ़र प्रॉपरटी को यार इसको ठीक ही करता हूं तो यह सेक्शन 5 क्या बोलता है कि transfer of property define यही तो बताता है ना तो किसका कहने के मतलब यह होता है कि under TPA section 5 यह बताता है कि कौन-कौन सी चीज़ है transfer of property property मानी जाएंगी जैसे की सेल है transfer of property है कि नहीं है बिलकुल है मौटगेज है transfer of property है कि नहीं है बिलकुल है exchange है transfer of property है इसके लाबा क्या है कि गिफ्ट है transfer of property है इसके लाबा क्या है यह सब चीज़े एक्जाम्पिल ओफ ट्रांसफर of property टीपिए के साब से हैं क्या चीज़े ट्रांसफर प्रॉपर्टी नहीं है कि सरेंडर रहे हैं लीज भी इस पड़ा है यह भी ट्रांसफर मुझे बहुत अच्छा लगता है आप लोग कोश्चन पूछते ना बस यह यह कि recorded classes में यह इस दिक्कत आती है बस कि यार उनके जवाब हम तुरंद के तुरंद नहीं दे सकते हैं कि आप तुरंद पूछ नहीं सकते Surrender compromise family settlement or कि पार्टिशन यह सब क्या है यह सब ट्रांफ़र अप्र नहीं मने जाएंगे क्यों एक मोटी मोटी सी बात यह समझो्जो कि प्रान्फर और प्रापर्टी में क्या होता है या तो आप ownership ठाफर करें ठीक है या अप किसी फेलतर कुछ प्राइब को यहां सीच ठाइब करें कि भाई हां जिसे मालूम पड़े कि कुछ टाइटल में चेंज हुआ है जैसे की लीज में क्या था तो इसमें तो इस टाइब के ट्रांसफर को ही केबल टीपिए कंट्रोल करता है ठीक है इस टाइब के ट्रांसफर है इसके रावा जिली जूर जिली और जिस पर प्रापर्टी मानते हैं इसके बाएं दिया नहीं है लेकिन ट्रांसफर और प्रापर्टी कि अंडर आता है क्या इसके लावा कुछ है और उसके लावा तो जैलिंकिस्मेंट वेरे गूड लेंट उन से लिंक्रूस्मेंट भी यह वह यह वह है जो ट्रांसपर आपरपरटी नहीं आप इनके बार बात करते हैं सरेंडर क्या होता है रहां कि दो लोग कि इंटरेस थे मैंने अपना इंटरेस स्रेंडर कर दिया यह ने बी को एक मकाम में कर दिया यह बी-को को क्या किया एक मकाम रेंट के दिया अब क्या हुआ दोनों पास या नहीं नहीं है अब B जो है इस पे जो अपना राइट है इसको सरेंडर करना चाहता है सरेंडर करना चाहता है कि नहीं अब यह सरेंडर करना चाहता है तो यह क्या होगा अपने राइट को A को सरेंडर करना चाहता है मकान खाली करके जा रहा है तो अभी क्या है बताइए यह Suränder है Surrender का Example हो गया हुए लेकिन इसमें कोई Ƒ्षब्र थोड़े महां चाएगाथ एक्चली इसके पास था और पहले इसके पास था और इसके पास आ गया लेकिन इस पे टीपी इस लिए अप heter mache नहीं होता तो आपको सारी आगर उसमें उसका तौरे काराना ज़ूरी है तो आपको करनी पड़ेगा यह सब करने पढ़ की लेकिन इसमें आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा टीपे अपलाई नहीं होता है कि नहीं अब ये खाली कर रहा है यह अपना राइट टू इंजॉइमेंट जो प्रॉपर्टी का था वो एक को बापस दे रहा है तो एक के पास कोई एक्ट्रा राइट आया क्या नहीं इसके पास ओनर्शिप थी इसके पास सारे राइट थे इसलिए यह ट्रांसफर टीपीए में नही और यह अब क्या हो रहा है अब एक मंदेग बाद यह दोनों के अभी आपको कंप्रोमाइज करके आदा आदा कि यह ले रहे हैं तो पार्टीशन में भी यहीं आम माल लीजिए यह तीनों का एक्जामपल आप एग भी माल लिए वह पार्टीशन करने हम लोग फैमिली सेट किस एफ्रूटच के फैमिली में भी हो सकता है तो थोड़ा चीज़ें क्यों टीक विधियिक इस अनुए कंप्रोमाइज हो जाएगा लेकिन इन सब चीजों में कुछ नया थोड़े हो रहा है भाई क्या B.O.C. के पास कोई नहीं चीज आ रही है B.O.C. पहले भी मालिक थे अब भी मालिक हैं बस क्या हो रहा है उन्होंने partition कर लिया इस पे शिफाय कर लिया तो जब भी किसी transfer में कोई नया interest ना आए तो उसको transfer of property नहीं मानेंगे सीधी सी बात है क्या है वैसे आप याद कर लिएगा कि surrender, compromise, family settlement, charge, partition और relinquishment ये सब क्या है ये सब नहीं है transfer of property नहीं है ये सब नहीं है not ये है इन पे TPA apply होता है release भी, PPA apply, transfer of property माना जाएगा release के भारे में भी बात करते है जल्गलंक्योस्मेंट क्या होता है इन पर देखे ए गालंक्योस्मेंट क्या होता है गालंक्योस्माली होता है कि गालंक्योस्माली मानी होता है मदलब अपने RISE को surrender कर देना ठीक है जलिंग्विस्ट क्या होता है माले यही एक्जांपिल में रिखते हैं A है इसके दो थे बेटे B और C और इसका एक ताप लॉड ठीक अब क्या होता है B अपने भाई C से कहता है देखो मैं इसमें प्रॉपर्टी में स्वेकर्ण है 1998 है कई नहीं है अब रिंव्ट क्या होता है यह बोलता है कि अगर कोई अपना राइट रिलिंक्विस कर रहा है छोड़ रहा है तो वो टीपीए में नहीं आएगा तो भीने क्या का अभीने का भाईया यह पूरा प्लॉट आप रख लो मैं नहीं लूँगा मैं तो जड़ बन गया हूं अब मुझे कोई आप कोई जरूरत नहीं है आप रखो ठीक है तो इसने सी को अपना पूरा दे दिया इससा तो क्या इसके लिए यह करने के लिए क्पी कि यार बेहने सारी होती है मान लिजिए इसके दो लड़के है एक लड़की है थी तो है अब इसके एक लड़का है भी एक और लड़की है जो हiking है तो क्या होता है उसने लड़की की चाधी कर ली तो लड़की किया कर रूपर्टी में लड़को कर दो है अब तो वो भी अठा दिया कि 2005 से पहले 2004 से पहले का वो भी अठा दिया तुम कितने वी पुराने हो तुम्हारा हमेशा इस प्रॉपर्टी में इस्सा रहेगा लड़की का अपने पापई प्रॉपर्टी में हमेशा है अपने मावाब की प्रॉपर्टी में लेकिन क्या होता है इं family, यह कभी नहीं कर सकता अगर इस ने का, ग्रल ने का, कि B और D को नहीं मैं किस को दे रही हूं, मैं F को दिये दे रही हूं, यह नहीं तो वो ला हम आजाएगा, आप family तो तोak family में ही ज़ल ऐ ज़लगूस कर रहे हैं, family में ही उसको अपने प्रॉपर्टी का आपको चार्ज दिया गया है क्या चार्ज की भाई जब तक आपका पैसा नहीं मिल ला है तब तक आप इसको अपने पास रखो अब क्या हुआ मान लिजी मैंटिनेंस का केस है मैंटिनेंस का केस है कोट ने मैंटेंस ओडर पास किया और क्या एक हऊस को एजिट चार्ज रख दिया कि अगर इसे दो लाव रुपए तुम्हें नहीं टू लाक्ष उपीस कमपनसेशन नहीं मिला इसे तो यह प्रॉपर्टी बेच के दिया जाएगा तो यह प्रॉपर्टी क्या हो गई यह चार्ज हो गई तो क्या इससे जिसके फेवर में मान लीजे कोई वुमेन है जिसके favor में maintenance order आया है तो क्या वो ये माना जाएगा कि ये transfer है transfer माना जाएगा नहीं कोई इसकी honor से थोड़े इसके अपास आ रही है इसके पास सिर्फिसका charge आ रहा है कि अगर तुम्हें 2 लाग रुपे नहीं मिलते हैं पार्टििशन यहां यही जैसे होते हैं ऐसी तो समंझ में आए कि टी जुलींग देखते हैं उसके बाद कि छफले क्या होता है एंटरेस्ट कोई चोटा इंटरेस्ट झजो है है hindsight सबमें बहुत हलके माना जाता है इसमें क्या होता कि अगर कोई nov in कोई अपना दूसरे इंटरस्त तौन करता है । और यह दोनों में कि दूसरे को एक अलग टाइटल या बिग इंट्रेस्ट कह सकते हैं आप बड़ा इंट्रेस्ट कोई बन जाता है तो उसमें क्या होगा उसको ट्रांपर प्रोपर्टी मां लिया जाएगा फॉर इंग्जाम्पिल दो थे यह लेंड ठीक है अगर अब यह आपस में भाई आई का इंट्रेस्ट चाहें सब्सक्राइब सरंगर का छीव करेंग है दोन हो Sangos कर रहा हूं तो इस क्या होगा अब पेले तो हाफ्ताफ। स्चाय सेर प्रोपर्टी का लेकिन जब यह जिलीस कर देगा 100% अनृता जाएगा लेकिन इस पेए क्यों ही हो जाएगा कि यह वो नहीं है क्या एंगे तो क्या हो रहा इसमें भी कि पास इंट्रस्त हो गया तो यह है नहीं हो रहा है एक नहीं है इसलिए यह ऐसे क्या माला जाएगा यह चली मेरे साव में आ गया होगा आपको अब लेक्ट बहुत माहिए चली कोई बात नहीं कि पढ़ना है तो लंबा हमबा क्या होता है थीक है थैंक कि ऐसे हैं आप लोग है चल्हाइब है आज बस इसके बाद गिफ्ट और पड़ेंगे और उसके बाद एक्सनेवल ग्लेम एक्सेंज कांस कांस तक दिया है भाई 118 से 121 है कि नहीं एक्सेंज जो होता है पीपीए में जो एक्सेंज है क्या मतलब है सेल में क्या होता है और मुझे यह खरीदना है एक को वी से यह खरीदना है तो हो च्या चौनि करेगा इसको मनी देगा जितने में बात हुई है ठीक है और यह इसके बतले में इसे यह घर आप लोग जानते ही हैं कि एक घर ठीक है अब आदमी यह है आपस में बदलना चाहते हैं वो कहता है कि यह वाला जो है मेरा घर यह तुम ले लो और यह वाला जो है इसके बदले मैं तुम्हें दे दूंगा ठीक है जब कोई भी आदमी कोई एक चीज़ दूसरे से बदल रहा मिख़ाओ। ठीक कि इसके बदले यह में रहा यह तुम ले लो आपना वाला मुझे दे दो कि इसे को तो एक्स चेंज कहते हैं या वह क्या कहता है वह कहता है नहीं भाई तुम्हारा तो 10 Sixt और दस लाग का है यां कि यालिया यह वह सब्सक्राइब ट्राइब जादा है साथ में दो लाग रुप Aye माना जाएगा कि एक्सचेंज हम उसे कहेंगे चीज के चीज के बदलता है लेकिन उसके बदले जो उसे सिर्फ मनी ना दे रहा हो सिर्फ मनी ना हो मनी के साथ कुछ और भी हो सकता है कोई चीज हो सकती है कोई भी काइंड हो सकता है लेकिन अगर खाली मनी होगी तो क्या होगा तो वो सेल हो जाएगा सिर्फ पैसे दे रहे हैं उसके बदले घर ले रहे हैं तो तो वहाँ पर क्या होता था कि उट मैं से वह आइस्क्रीम वाले बेचने आते थे तो वह पैसे नहीं लेते थे क्या घर में से एक कातोरी गयूं ले आया उसे गयूं दे दिया तो सिसके मतले मुझे आइसक्रीम यह तो यही तो यही तो model system था कि नहीं अब इसमें क्या है दो चीज़ ध्यान लखनी है कि सिर्फ money नहीं होना चाहिए मनी के साथ कुछ और भी होना चाहिए मनी ना हो बिल्कुलिग didn't know 시 सिर्फ घर के बदले घर में एक्चेंज यह चल जाएगा घर के साथ मणी दे रहे हैं और उसके बदले घर ले रहे हैं तो भी असले जाएगा ने सिंपल सीज़ एक डम बहुत आसान टॉपिक है फिक है इसमें जो कुशन आता है वो डारेक्ट यही आता है कि बहुत दिया हुआ यह कुछ भी नहीं है इसमें क्योंकि एक्सचेंज जैसे में लिखाना सेल तो इसमें सारे रूल्स and regulation सब वाले फॉलो होते हैं जैसे सेल में होता है वैसे ही सब जिए एक्सचेंज में होती हैं आप लोग मुझे यह बताईए मान लीजिए आप के पास सौका कि हम लोग के पास मालो 2000 का नोट है कि छलिए सोगा ही रखते हैं गरीब लोग है अब सब्सक्राइब किसी के पास गये यह लोग 100 रुप है और इसके बदले मुझे चैन्द इसके बदले मुझे 50-50 के नोट देदो तो वह लेकिन अगर इंडियन मनी है थीक है आप उसे रुपए रुपए दे आप उसे डॉलर ले रहे हो क्या कर रहे हो आप ने उसे रुपए दिये है को मैज से इंडियन रुपीर भी हो सकता है को इस में सुन ही है के चलिए तो ठीक है पर चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्त आप लोग सबस्क्राइब नहीं किया है जो लोग अभी देख रहे हैं ठीक है सब्सक्राइब किया करिए भाई आपके लिए दो लेक्चर रिकॉर्ड करता हूं चलिए 118 पर आईए चैप्टर 5 कौन दा लीज था ना तो यह चैप्टर 6 हो गया पूरे 8 चैप्टर है इसके बाद गिफ्ट है अगला गिफ्ट है कहां से कहां तक 122 से 139 उसके बाद इसमें क्या सब्सक्राइब है इसमें किया है 139 से 137 बाद इतना रहा है बाकि सब गया चलिए 108 पे आते हैं चैन्ज क्या है दिखिए अफश्चेंज हो थी जो और यह एक्सवाठारा में किया में दिया हुआ है इसको दो पर भका गया है और पर टू में सबस्क्राइब कैसे होगा चलिए पड़ते हैं 118 एक्सेंज डिफाइन वें टू पर्शन म्यूचली ट्रांसफर दा ओनर सिपाफ वन तिंग फॉर दियान रखिएगा जैसे से ओनर से प्रांफर होती है इसमें भी ओनर सिप्रांसफर होगी अगर एक्सचेंज बिल्कुल सही से हो रहा है सारे रूल संट जैलेशन को फॉलो करते हुए तो फिर और सिप्रांसफर होगी वो उसके पास सारे राइट आजाएंगे ठीक है अब नेदर तिंग और बोत तिंग बिंग मनी ओनली इस पर लाइन कर लीजिए कि नेदर तिंग ना की केबल एक और ना ही दोनों ही चीजें सिर्फ मनी हो जैसे मैंने आपसे कहा सब्सक्राइब करना था कि एक डाप सौका नोट दे रहे हैं उससे पचा-पचास के ले रहे हैं तो क्या वो एक्षेंज होगा तो यह लाइन बोला है नैदर तिंग और बोत तिंग बिंग मनी ओनली सिर्फ दोनों चीजें मनी है या कोई एक चीज सिर्फ मनी है तो फिर व तो यह दो बना जाएगा ठीक है अब यह एक्स्चेंज किया कैसे जाएगा एक्सफर ऑफ प्रॉपर्टी इन कंप्लीशन ऑफ एक्सेंज चैन्य में उनली मैनर प्रॉइड फॉल्दी ट्रांफ प्रॉपर्टी वाई शेल इसमें बोल ला है कि एक्सचेंज बिल्कुल वैस सब्सक्राइब पढ़ा है ना है कि यस 54 कैसे होगा तो पहली बात दो तीन चीज़ें के पॉइंट ध्यान हखिए एक्सचेंज होता है दोनों ही टाइप की प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी प्रॉपलाई होता है चाहें मूवेबल हो है या इम्मूवेबल हो इसमें प्रॉपर्टी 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 पे अप्लाई होता है एक्सटारा एक्सटारा शेंग वैसे ही होगा जैसे 54 में सेल दिया हुआ है क्या दिया हुआ था कि अगर इम्मूवेबल प्रॉपर्टी है जिसकी वैल्यू सौ रॉपई से ज्यादा है तो हमें इसका रेजिस्टेशन कराना पड़ेगा ठीक रेजिस्टेशन कराना पड़ेगा 100 से कम है तो नहीं कराना पड़ेगा बस और तो कुछ है नहीं मूबेबल प्रॉपर्टी है तो उसका पजिशन देगे ना समझ में आए एक बाद सेल देख लीजेगा एक्सचेंज बिल्कुल बैसे ही होगा जैसे सेल होगा मैंने आपको पताया थोड़ा ही अंतर होता है इसमें पैसे दिये जाते हैं पैसे पैसे एक बात 119 जो है वो प्रोटेक्ट करता है पार्टी इसको दोनों को ही कि ऐसा ना हो कि कोई दूसरी आदमी जो है नुकसान पहुंचा दे किसी को अब मान लिजे मैंने जिसके आद एक्सचेंज किया उसके बी के पास इसका ओनर्शिप थी नहीं उसने बदन लिया मुझसे अब जब बी के ओनर्शिप नहीं है मान लिजे सी की है अब जब इसकी ओनर्शिप ही नहीं है सी की है तो सी तो मुझसे बापस ले लेगा तो क्या होगा अगर ऐसा कुछ होता है टाइटल या ओनर्शिप इसके पास नहीं होती है तो इसकी प्रॉपर्टी जो थी वो बाप तुमने उसे गलग चीज दी क्यों जिसने भी गलग चीज दी दूसरे को उसे बिदावर कंसीडेशन वापस करना पड़ेगा एक सोनने से यही कहता है मतलब इनके राइट को पर्टेक करता है कि ऐसी कोई भी चीज एक्षेंज नहीं हो जाएगी तुम्हारी अगर ऑनर सिफ है उस पे तभी आप बदल सकते हैं वरना आप नहीं बदल सकते एक सो बीस पर आईए राइट जैनलियी ओप पार्टी यस राइट सेंव लाइटिए वही हैं जो सेल के पास होती थी सेलर और बायर में की इनकी राइट सेंविटी ने एगा पढ़ लिए क्या लिखा हुआ है जो सेक्षें फिफॉपिफिफीफाय में दियो ही थी सेक्षे गवाइज प्रवाइज प्रवाइज इंदिस चेप्टर एच पार्टीज फटीफ बिजिए पटीफ लिए फिफिफटीफ यहां पर होंगी क्या बोलता है यह एक्सोबीस बोलता है एक्सेंज ओफ मनी के बाड़े हैं तो दोनों पार्टी यह मान के चलेंगे कि वह जन्यून दे रहे हैं ठीक है आप गारंटी ले रहे हैं कि भाई हाँ मैं जो आपको एक्सेंज करके दे रहा हूँ वह मनी ही है बस इतना साहिधा इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे गेफ्ट थोड़ा बड़ा हो जाएगा बड़ा कुछ नहीं आपको पढ़ाया है बाई हर्ट याद अपना है कोई अगर जगा के भी पूंच देना तो पता होना चाहिए कहां दिया वह पूंच दें मौटगेज कहां दिय अच्छा ठीक है ऐसे करना है ठीक है थेंक यो अधियो अधियो दोस्तों कैसे आप लोग चलिए अब लोग गिफ्ट भी देख लेते हैं किस्ट में क्या है देखें जो है सेक्षन 122 से 129 तक गीज दिया हुआ है जैसे आप लोग ज्यानते हैं गिफ्ट याज सिंपल सीजि यह तो रोज मड़ा की लाइफ हम लोग के साथ होते रहती है कोई भी गिफ्ट देता है कैसे बताइए बालएटरिलिए देता है आपनी मर्जी से ठीक है विदाओट कंसीडेशन देता है एक बार उसने गिफ्ट मिलने पिल तो आप ही अवनर हो जाते हैं पर टीप्रों प् कि डेफिनिशन ऑफ गिफ की डेफिनिशन क्या है 123 में गिफ्ट हाव मेड कैसे गिफ्ट किया जाएगा ठीक है चलिए देखते हैं कि गिफ्ट ट्रांफर ऑफ सर्टेन एग्जिस्टिंग एग्जिस्टिंग होनी चाहिए एग्जिस्टिंग पर गोला कर लीजिए फ्यूचर नहीं जब मेरी नौकरी लगेगी या जब मैं जज़ बन जाओंगा तब मैं तुम्हें घर लेके दूँगा ठीक है मतलब तब मैं तुम्हें घर लेके दूँगा ऐसा नहीं होता गिफ्ट में यह सब नहीं चलता गिफ्ट में एग्जिस्टिंग होनी चाहिए अभी है तो आप गिफ्ट दे पावे फ्यूचर विचर का कुछ नहीं एग्जिस्टिंग मूवर और प्रोपर्टी मेंड वॉल नहीं होता यह नहीं कि मैं तुम्हें गिफ्ट में यह दूँगा और तुम मुझे गिफ्ट में यह देना ऐसा थोड़े होता है एक बार दे दिया तो वह बॉलेंटरी था विदावट कंसिडेशन था अगर बदले में अगर कुछ लेने लगे फिर वह तो एक्सचेंज हो जाएगा अब यह भी पड़ा की नहीं पड़ा एक्सेंज हम लोगों ने चलिए बाइवन परसंट काल दी डोनर जो दे रहा है यहां दे लेते हैं शेखे ए बी को अपना शॉट करना चाहता है कर सकता है यह अगर और फीकिल कर सकता है तो होता हो जाएगा वह देने Particularly कड़ी ने acceptance when to be made इसमें एक चीज ध्यान लखने वाली बात है कब होगा बहुत सब्सक्राइब को देगा और भी एक्सेप्ट कर लेगा अरे कोई आपको कोई चीज गिफ देना चाहता है तो अगर आपका लेने का मन नहीं है तो क्या वो जवजस्ती आपको दे देगा जब तक आप खु थोड़े ले लेगा और तक इसका विभाइए εν सब्सक्राइब लेना चाहते कि नहीं लेणा चाहते तुम क्यों देना च fulf मैं लेना चाहते नहीं चाते मुझे तो यह होता कि चैणि आथ के आपको कि दिए तो नहीं है तो कब तक यह दू कर सकता है तब HOW तक कब तक या तो इसके lifetime में जब तक ये जिन्दा है या जब तक ये capable है देने के लिए अब इसने जब कहा था कि भाई मैं तुम्हें गिफ्ट करना चाहता हूं तुम ले लो तब तो तुमने कुछ नहीं कहा उसने ये घर किसी को बेच दिया अब दे चाहती है अब तुम कह रहे हो तुम वह में घिफ्ट कर रहे है घर वह दे दो हमें अब क्या अब क्या नहीं रहा तुम्हें देने के लिए अब तो मैं बेच चुका हूं है कि नहीं तो क्या है या तो उसके lifetime में या वह capable हो उसको देने के उसके पास property वह रही जब थ सबूसें लिए अब क्या कर सकती है इसकंट है इस स्वश्ष मिलने इस पहले घिफ्ट करने से पहले मर जाता है क्या होगा बहुत कश्चन आता है कर लिए बहुत कर दीजिए कि प्टी कर जाती है टो कि उडि tiene गी तो किया होगा भाइड हो जाएगा ऐसा नहीं होगा कि इसकेूं यूई उनके पास राइट पहुंच जाएगा कि तुम morale holiday अगर दोनी एक्षिstudie से पहले इसकी डेथ हो जाती है डोनी की गिफ्ट क्या होगा येस वाइड हो जाएगा आकरी लाइन लेका इस दा डोनी डाइग दिफोर एकस्टेंस जा गिफ्ट इस वाइड लाइन कर लीजेगा बहुत पूंचा जाता है चलिए अब ट्रांसफर हाव एफेक्टेड इसमें यह कोश्चन यह है ट्रांसबर हाव एक चलिए पहले पढ़ते हैं पॉर्पर प्रपॉसस फिर फॉफ और इस फिर में इस फिर्ट फिर में सब्सक्राइड बाइब आप बहुर्ट इस तो इस फ्रॉट प्रॉट्वर प्रॉपर्पर्टी इह प्रण्फर मैं इस सब्सक्राइब तरन फॉट है कैसे होगा ठाल है इस इसमें दो बातें आधे जैसे दोनो प्रोपर्टी के लिए डील करता है मूवेवल और इमोबल तो दोनों प्रोपर्टी के लिए कि लिए अगर इमोब प्रोपर्टी है ध्यान रखिये का चाहें कितनी बी धी हो चाहीं दस रुपय की हो यह खास तुमेंट में और होगा और यहां पर मैंने आपको टेस्टेश्ट होसाय कि कि कमंड कर कि सबस्वे क्या रिक्रवाइट होता है थीक है चलिए इसमें पिसे तो इसमें क्या होगा? अगर इम्मोब प्रोपर्टी है, रेस्टेशन कराना पड़ेगा, दूसरा, अटेश्टेशन, अटेश्टेशन का मतलब होता है, at least two witnesses, अटेश्टेट रई at least two witnesses, ठीक है, अगर मोब प्रोपर्टी, जिनसे से क्म सेल में क्या होता ओफ प्रोपरिटी अगर स्य दधागी तो ही उसका रिस्टेशन कराना पड़ता था गिफ्ट में पीसले यह सीट कि THIS करता है this ऐस होता हुदा द्यान रखना गुक्त में कोई लिय्यू नहीं होती शचचतन कराना ज़रूरी होता है तिक है और अटेस्टेशन भी उता है अटेस्टेशन क मतलब ये टू-टेश्च भीटनेस्स िस फान इस होगग अंट याहिंव फोन फोन गिफ्ट करना चाहते हैं तो क्या रेश्टेशन कराएंगे क्या जाकि उसका क्या करना है आपको थमा देना एलो भाई फोन रख लो आपके पाइसन में दे देना बस हो गया गिफ्ट हो गया और गया चलिए अब इसके 122 सेम लोग देखते हैं इसकी डेफ्रीशन में इस कर दिया बस हो गया प्रॉपार्टी मस्ट भी एक्जिस्टेश एक्जिस्टेड फ्यूचर प्रॉपार्टी अगर फ्यूचर प्रॉपार्टी वारे बोलते हैं तो क्या होगा फ्यूचर प्रॉपार्टी के लिए क्या नहीं होगा मस्ट भी विदावर कंसिड्रेशन विद जो जवस्ति करके नहीं जो जवस्ति करके गिफ्ट नहीं लिये जाते हैं उसकी इच्छा हो तब ही ठीक है अध्यक्त एसमस्ट भी डोनी एक्सेप्ट बाइग डोनी और ऑनेट बिहां ठीक है डोनी एक्सेप्ट अखळ ले इसका अध्यक्ति भी करना जरूरी होता तो 122 133 ह त्यान रखिएगा कोई भी वैल्यू क्या इमोल प्रॉपर्टी हो चाहें एक रुपए की वैल्यू हो रेस्टेशन कराना ज़रूरी है और अटेस्टेशन भी होगा एट लीस्ट बाइट विटनेस चलिए 124 पढ़ते हैं गिफ्ट ऑफ एग्जिस्टिंग फ्यूचर प्रॉ दूँगा मैंने को गिफ्ट दिया मैंने का देखो एक जो मेरे पास दोट मैं अभी दिये दे रहा हूं बाकि का जो दूसरा है वह तुम्हें खरीद के दूआ फ्यूचर में ठीक है तो इसमें क्या होगा भाईया जो अभी वाला है वह वालिड माना जाएगा जो फ्यूच प्रॉपर्टी इस वाइड एस तुदा लेटर जो बाद वाली बात है फ्यूचर प्रॉपर्टी वाली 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 वाइड मानी जाएगी पहले वाला ठीक है अब गिफ्ट तु सेवरल ओफ हों वन डस नॉट एक्सेप्ट अब क्या हुआ पाल लीजे मैंने एक प्रॉपर् तो बी ने एक्सप्ट कर लिया सी ने एक्सप्ट कर लिया डी ने मना कर दिया डीने का मैं नहीं लूँगा तो क्या होगा इस केस में तो मान लिए इसकी वैल्यू दफ लाग की है ना चाल लोग है ना तो बारा लाग मान लिए इसकी वैल्यू अगर बारा लाग की है तो ग जिफ्ट नहीं माना जाएगा कि छोड़िए पड़ते हैसे गिप्टु सब्लब और और उरो डो नीज ऑपनेडी और गोण बंड दॉर नजब some इतना ही दो इस इंहें बीडियो देख रहे हैं इन्टोड करें पूरा पढ़ें कि रहे हैं करते हैं यह 126 27 27 अगले लेक्षर में पढ़ेंगा ठीक है हां 119 तर ठीक ठीक है थैंक यू कि अलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग चलिए तो टीपीम हम लोग कहा दे लास्ट लेक्षर में हम लोग इन में टारो स्काफव करने में ममक्तषी है म कि तो अपनलत घरी पताय। अधोर्य देडिया ऊपड़ा करने क्षा सबस्यार करें ठीक ने शॉब्हूंत्ष में लिए 4 नस्ताइं में it हैं कि एक सो बाइस से एक सो उन्तिस तक दिया हुआ है है कि नहीं एक सो पच्छेस तक हम लोग ने पढ़ लिया था चलिए 126 क्या बोलता है एक सो पच्छेस बोलता कंडीशनल गिफ्ट कोई कर रही है हम उसके सासा क्या लगा दी कंडीशनल लगा दी उब्जेक्टिव में चाहे कहीं पे भी टीपी आता हो किसी भी स्टेट में ठीक है चाहे माचलो चाहे यू पी हो चाहे बियार भी ब्यार का एकड़ाम आप लोग में दिया गा बताईएगा भाई फसाता कि नहीं फसाता इसमें से ठीक है देखिए 126 127 128 यह तीनों ही याद रखिएगा कि 26 में conditional है ठीक है 27 में ओनरस है और 28 में universal है यूनिवर्सल ठीक है बहुत पूछे जाते है कि conditional gift कहां दिया हुआ है आपको पताओना चाहिए 126 में दिया हुआ है 9ंस gift कहां दिया हुआ है आपको पता थालाउना चाहिए 127 में और yun要 Do Uni 128 में ठीक है तो यह तीनों ही आऊको मालूम होने चाहिए उन्ड़स गिफ्ट कहा दीरा हुआ है आपको बतावना चाहिए 127 में और यूनिवर्सल गिफ्ट 128 में यूनिवर्सल डोनी 128 में ठीक है तो यह तीनों ही आपको मालूम होने चाहिए 26,27,28 चलिए और यूनिवर्सल डोनी चलिए सब्सक्राइब। लेकि उसके साथ condition कोई condition लगा रहा हूं ठीक है condition क्या दो चीजीन होनी चाहिए condition में अगर कोई condition लगा रहे हो gift करते समय तो दो ही condition तो उसमें 2 चीज़े follow आपको करनी पढ़ेंगी पहली क्या कि भाइया यह कंडीशन जो है वो डिपेंड नौट डिपेंड अपॉन डोनी सॉरी डोनल ठीक दूसरा स्पैस्पिक होनी चाहिए यह दो चीज़े अगर है तो वह गिफ्ट अगर कोई कंडीशन लगाते हो तो वह गिफ्ट वैलिड होगा चलिए वाजीड मालते हैं फिर कब गिफ्ट जो है हम सस्पेंट कर सकते हैं या रिवोक कर सकते हैं कहने का मतलब है इसको इन सॉट एकसुचपश्च कों कंडिशनल गिफ्ट करते हैं ठीकर दी डोनर एंड ड़ोनी में एग्रीड ओन देट ओन डी हैपनिंग ऑफ एनी स्पेसिफिक इवेंट ऑनी हैपनिं कि डोनर की इच्छा पे नहीं होना चाहिए कि नहीं मेरे कहने पर वो कंडिशन फुल्फिल हो रही है अगर मैं गिफ्ट कर रहा हूं तो मेरे कहने पर कंडिशन फुल्फिल हो रही है और मेरे कंडिशन मेरे कहने पर नहीं हो रही है ऐसा नहीं चलेगा ठीक है अब इस अब इ माइ गिफ्ट में ठीक है तो क्या आप लगा सकते हो वेलिड रहेगा 126 क्या मोलता है कि आप कोई भी कंडीशन अगर गिफ्ट में लगा रहे हो तो आप लगा सकते हो वेलिड आए अगर आपने इन दोरों चीजों को फॉलो किया है किस को कि जो कंडीशन है वो not depend upon the will of डोनर होनी चाहिए और स्पेसिफिक होनी चाहिए और कंडिशन क्या हो जाईए एकल पर चुके उसके बाद थी च्वडिक थोड़े आने चाहिए और happening of certain event, कोई भी ऐसी condition जो depend on the happening of certain event or not depend upon the will of the donor और specific अगर ये चीज़े for condition को आप फुर्फिल कर रहे हो तो इसका मदलब conditional gift आप कर सकते हो जो की valid माना जाएगा लेकिन अगर कोई भी आपने gift किया जो condition will of the donor पे depend है सिर्फ donor की इच्छा पे तो फिर वो वाइड वाइड हो जाएगा कैसे जिए इसी में लेफ्ट एदर आप देखिएगा ए बी को एक लाग रुपर gift करता है वर लैक क्या करता है ए बी को एक लाग रुपर gift करता है उसमें condition लगाता है क्या कि 90,000 तो वो तुम रखो ठीक है वो हमने पूरी तरीके से तुम्हें दे दी है gift में लेकिन 10,000 जो हैं 10,000 नब्बे हजार तो आप रखो टोटली वो क्या करता है ए बी को एक लाग रुपए दे रहा है और बी से क्या कह रहा है कि मैं तुम्हें एक लाग रुपए gift में दे रहा हूँ लेकिन उसमें से 90,000 रुपए तुम्हारे पूरे तरीके से हुए लेकिन 10,000 रुपए मुझे कभी विएका जरूरत पढ़ी तो मैं बापस मांग लूँगा ठीक है क्या उसने कहा कि 90,000 तो पूरे तरीके से तुम्हारे हुए लेकिन 10,000 अगर मुझे कभी जरूरत पढ़ी तो मैं मांग लूँगा तुमसे तो यह क्या हुआ तो इसमें गिस्ट जो है 90,000 तक का ही वैलिड हुआ 10,000 का वाइड हो जाएगा ठीक है क्यों क्योंकि यह 10,000 रुपए और डिपेंड ओन विल ओफ दी डोनर है इसी के विल पे तो है यह 10,000 रुपए इसके पास रहेंगे कि नहीं रहेंगे तो यह थोड़े अलाओड कर रहे है अगर नौट डिपेंड होता तो हम अलाओड कर लेते ठीक अब एक और माल लीजिए यह ने भी को एक घर गिफ्ट किया ठीक भी को यह घर गिफ्ट किया और a gman कि कि अगर तुम या तुमारे यह तुम या मुझे पहले मर जाते हैं और क्टुमारी मौट है यह घर मुझे मिल जाए मेरे पास तो यह प्रता है बंधोड होगी है विल्कुल रूगी क्यों अरे इनका मतौ उसनक पई मर या नवर जाएं जाये एक पड़िये हैं यहां पर कंडिशन वाइड थी पढ़िएगा इसमें दिये हुए दोनों ही इलस्टेशन दिये हुए ठीकर पढ़ लिजाए इलस्टेशन ए और इलस्टेशन भी यही चीज है चलिए अब उन्रस गिफ्ट के देखते हैं उन्रस गिफ्ट क्या बोलता है समझ में आएकि नहीं छे लिए उन्रस गिस्ट क्या बोलता है दोखें, उन्रस गिप्ट क्या होता है माल लिए A ने एक अरे के पास 3-4 चीज़े है, ठीक है तिन-4 आइटम है अभ वो क्या चाहता है, ये सारी चीज़ें जो है, वो गिफ्ट करना चाहता है किसको बी को एक के पास क्या क्या है दो तीन आइटम है एक घर है एक कार है एक कुछ है ठीक है अब वो ये बी को गिफ्ट करना चाहता है तो अब क्या माली ये इसमें एक घर है माली ये एक घर है एक कार है ठीक है और क्या उसके पास और माली एक आची और है एक प्लॉट है ठीक ये तीन चीजे है उसके पास क्या क्या है एक घर है एक कार है और एक प्लॉट है अब क्या होता है अब घर पे माली ये पांच लाग का लोन होता है जो इसे बैंक को देना है चितने का 5 lakhा लोन अब A ये सारी चीजे जबी को गिफ्ट करना चाहता थीक लेकिन तो अगर ये सिंगल ट्रांजक्षन में है वहीं ये तीनों चीजे घर गाड़ी ब्लॉट जब करना है लेकिन इसमें प्रॉब्लम यह थैं कि घर को पर पादि लाध की लैविटेश है। पादि नग का बैंक ल tau है। तो अगर यह single transaction में b ko दे रहा हैं यह तीनों चीजें तो भी जो उसने तीनों यह थे स्चानी पढ़ेएंगी ऐसा नहीं है वो कहें देखो भाई इस पर पादले की लाइटी हम घार नहीं लेंगे कार और प्लॉट हमें दे दो ऐसा नहीं कर पाएगा क्यूं क्यूंकि ये सिंगल ट्रांजेक्शन में सारी चीज़ें गिफ्ट कर रहा है अगर एकसेप्ट करना है तो एजे होल इस ने मना कर दिया नहीं लेंगे क्यूंकि इस फेर पादला की लाइटी है कि अब उसके उपर है अगर संगल ट्रांजेक्शन तो इसके पास राइट उता सिंपल सी वात होता ही नहीं होता अरे भाई अलगे ट्रांजेक्शन में घर दे रहा है मेरी माजी मैं लू ना लू अगले ट्राजेक्शन में मुझे काल दे रहा है मैंने ले लिए अगले ट्राजेक्शन में मुझे प्लॉट दे रहा है मैंने ले लिया क्यों इन पर लाइनिटी नहीं दी वह मैंने नहीं लिया अगर डिफ्रेंट ट्राजेक्शन में है तो मैं को बाइबिटी कोन भरेगा मैं तो भरूंगा बस इतनी सी बात कहता है यह सौन मिया रहा है कि नहीं अरे आही रहोगा यार सौन जो और कुछ बताईए आप लोग अरे बाइब शेयर किया करो यार अपने दोस्तों से आप लोग शेयर करोंगे मुझे और अच्छा लगेगा मैं पूसिस करूंगा कि और ज्यादा टाइम निकानूगा आपके लिए लेक्शर रिकॉर्ड करूं ठीक है अब आप लोग यहां तक करें कर सकते हैं चलिए अब कहां थे अधार लोग यूनिवर्सल डोनी क्या होता है टॉर्च जैसा उसका नाम है ना यूनिवर्सल डोली अगर एपनी इसारी चीजें मान भी अटास जितनी बी चीजे थी न उसमें सब आप बीन करनें सारी चीजें विको किए दे रहा है तो बी क्या हो जाएगा यूनिवर्सल डोनी हो जाएगा क्या हो जाएगा यूनिवर्सल डोनी इसके पास ए ने अपना सारा कुछ बी को दे दिया गिफ्ट कर दिया ठीक है तो यह यूनिवर्सल डोनी हो जाएगा अब चाहे इस पर लाइडिटी हो चाहे ना हो अ इतने का दस लाग रुपएगा तो क्या अब इन फिर बाद में क्या हुआ बैंक ने वी के खिलाफ एक्जिक्यूट कराने की कोशिश की तो पता चला इन वैल्यू की इस तीनों की कीमत आट लाग रुपए थी समझें कोशिश करिएगा एने अपनी सारी चीजें किसे घुट कर दी भी को तो भी क्या हो गया यूदिवर्सल डू नी हो गया हो गया कि नहीं हो गया अब माल लीजे इसके ओपर एक फ़र दस लाग रुपए लाइवलिटी थी अब गो लाइवलिटी इसके ओपर आजाएग दस लाग रुपए तो अब जतना इसके पास आया था गिफ्ट में बहुत तो सब इसने बापस देना पड़ेगा बापस क्या मतलब जिसके ओपर लो जिसका लोन है वो ले लेगा है कि ने बाकी दो लाग रुपए कहां से आएंगे क्या कहने का मतलब है क्या यूनिवर्सल ड नहीं होगी ठीक है चलिए इसमें लिक लिजी एक बार फिर इसको दीड माते है औरे ओंदरस गिफ्ट यह वन लोग ने डिड नहीं मारा इस चीज रहेगे तीचलिए पहले ओंदरस गिफ्ट पह आते है ठीक है ओंदस गिफ्ट क्या बोलता है वे आजिए गिफ्ट इन फर by an obligation that dony can take nothing by the gift unless he accepted it fully अगर single transaction है तो क्या करना पड़ेगा बताइए पूरा ही accept करना पड़ेगा चाहे liability हो चाहे ना हो ठीक वे अरे gift in the form of two or more separate and two or more separate and independent transfer अगर two or more separate and independent transfer है तो क्या हो उसके उपर है वो ले ले या ना ले ठीक लेकिन अगर owner's gift to disqualify person माल लिए मैं owner's gift कर रहा हो किसी minor को कर रहा हो फिर फिर क्या वो liability होगी उसके ओपर चलिए देखते हैं a dony not competent to contract and accepting property abundant by any obligation is not bound by his acceptance अगर मैंने किसी कोई property उस पर liability है ठीक है अब वो मैंने minor को दे दिया gift कर दी तो क्या liability minor को प्राज आएगी नहीं आएगी ठीक है लेकिन अगर वो major हो जाता है फिर भी वो चीज अपने पास रखता है hold करके रखता है तो फिर वो लाइबल हो जाएगा पढ़िए आंगे बाट इफ आफ्टर बिकमिंग कंपटेंट तो कॉंट्रेक्ट एंड बिंग अव्यर अब्लिगेशन ही रिटेन दा प्रापर्टी गिविन ही बिकम सो बाउंड है कि नहीं जब तक वो माइबलड़न है वसे कोई मैरे प्रॉपर्टी घिफ्ट तक कई कासे देंगा वाई नेकिन अब कि बैटहरी लाइविटी एकौन बरेगा है कि ने चलिए यह देख लीजिए एक 182 यूनिवर्सल डोनी हम लोग देख रहे थे subject to the provision of section 127 where a gift consist of donor whole property अगर donor to heaven यह अपनी सारी property भी को दे रहा था ठीक है दा डोनी is personally liable for the depth due by and all liability of the donor at the time of gift to the extent of the property comprise therein कि डोनी लाइवल तो होगा यूनिवर्सल डोनी लेकिन उतना ही जित्ती उसकी property की value है ठीक है उससे ज्यादा वो लाइवल नहीं होगा अगर इसकी value आज लाग रुपे निकलती है यह सारी gift की तो आज लाग रुपे तक के लिए ही लाइबल होगा चलिए लिए लिए अब्जेक्टि में खूप पूछा जाता है लिखिए ए यूनिवर्सल डोनी इस लाइबल ए यूनिवर्सल डोनी इस लाइबल तू दा क्रेटर्स ऑफ दा टोनर तू दा एक्सेंट ऑफ दी वैल्यू आप दा गिफ्टेट प्रॉपर्टी ठीक है चलिए 139 यह बोलता है कि दो कंडिशन दो लोगों पर अप्लाए नहीं होगा किस किस पर एक तो गिफ्ट इन डेथ बैड ठीक है डेथ बैड क्या होता है कि आदमी मलने वाला उस समय मॉर्टिस मॉर्टिस कौसा ठीक है दो चीजों पर ऊपलाए नहीं होता छीक है यह पूरा चैक्टर जो है डिफ्ट वाला चैप्टर सैविन में यह दो चीजों पर अपलाए नहीं होगा तहीक है यह सब detail नाशिब हुआ दूसरा मॉर्टिस कौसा मॉर्टिस कौसा क्या होता है कि गिफ्ट मेडिन डैफ बैड आप इस आप किसी मुवेबल प्रोपर्टी के गिफ्ट तब कर जो जब आपको ऐसा लग रहा है कि भर टपकने वाला हूं ठीक है उस समय किफ्ट अगर आपने किया उस पर अप्ला लौ ठीक है चलिए आखरी चप्टर जाएगा चप्टर एट एक्सनेबल क्लेम कल वह भी मैं अप्लोड कर दूंगा ठीक है चलिए और मुझे बहुत अच्छा लगा आप लोगों इतने सारे कमेंट किये ठीक है ऐसे ही कमेंट करते रहिए ऐसे ही प्यार देते रहिए और आ अगर आप वहां मुझे से जुड़ना चाहिए तो आप जुड़ सकते हैं ठीक है और उसके लाबा वाट्साप आड़ी मिल जाएगी ठीक है वाट्साप नंबर वहीं पर दिया हुआ है ठीक है अगर आपको कोई दिक्कत हो बहुत सारे चीज़े होती हो कमेंट में मैं आप आपको जवाब नहीं देपाता हूं ठीक है तो आप मुझे वहां पर जुड़ सकते हैं चलिए एक्शनेवल क्लेम हम लोग नेक्स देखेंगा ठीक है ठीक है अगर आप यह लेक्शर पहली बाद देख रहे हैं तो आप यह जाल लिए हम लोगोंने टीपीए सेक्शन वन से इंट्रोडक्शन से और यह पूरा कंप्लीट हो गया अगर आपने ना देखा हो तो आप इसी चैनल की प्लेइलिस्ट में जाके पूरा टीपीए देख सकते हैं ठीक है इसके इलाबा भी वहां पर प्लेइलिस्ट में ऐसारे पे भी है ठीक है इस पैसिक जलीफेक्ट उसके सब्सक्राइब नहीं किया है अरे बाइच सब्सक्राइब कीजिए आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं ठीक है और जो लोग यहां देखते हुए आया यहां तक वो तो खर सब्सक्राइब करी चुके होंगे चलिए एस नेवल क्लेम कहां दिया हुआ है चैप्टार एट में Section 130 से 137 यहीं को दिया हुआ है लेकिन स्ब्सक्राइब क्या उसमें ट्रांस्फर ऑफ एच पक्लेम क्लेम दिया हुआ है यहां दिए में पड़ा हुआ है ध्यवे कि नहीं पड़ाई दी मेरे कालता ही लास्ट में पढ़ाऊंगा है कि न इसलिए क्यूंकि एकस्की क्रांसफर कीelles ओसकता है अगर ओसकता है तो कैसे ओसकता है यह आपका चेप्टर डेर्ट में दिया हुआ है तो मेरे दोस्ते हैं और अबसे तो माली मैने अभनव से कई अब अधार ले रखेंगे या मैंने अब उधार दे रखेंगे माल लिए मैंने अवनब को एक हजार रुपए उधार दे रखे हैं ठीक है अब अब से मेरे पास आता है यह कहता है कि विशाल भाई अगर आपके पास हजार रुपए हो तो मुझे दे दीजिए मुझे काम है ठीक है या वो मुझसे अपने ही पैसे मांगता है कि तुमने होगा इसमें यह क्या हुआ और यही तो personal claim है क्या मैंने कहा कि मेरा पैसा कि उससे ले-लो फिकले मैं यही coral claim है निया तो मैं इस्का Steel कोई बी ऐसा क्लेम जिसके लिए मैं कोड के तुरू कोई एक्सन ले सकूं उससे लेने के लिए बस उसमें दो तीन चीजें और ध्यान रखनी पड़ेंगी जब सब्सक्राइब पड़ेंगे ना तो उसमें फ्सक्राइब क्या है कोई ऐसा डैप्थ ठीक है जो अनसिक्योर्ड रोपे या ऐसे दे दी इसे 1,000 रुपह या घ्र क उतना और ऐसे बदल से कुछा ले लिए और सो फिर्न को यह कुछ भी जॉन्य ले लिए है कि Thanksgiving अगर आप सोना लेके जाओगे किसी सुनार के पास की बहाई ये मुझे गिर्मी रखना है तो वह एक लाग के सोने के सतर अजानी रुपए देगा आपको होता ही यह उतना जंगारी पाइब हो यह होगा है कि लाज रुपारी यहन trouve वह संध कर देगा ओप क्यों कि वो जानता है कि अगर आप लेने नहीं आए तो कम से कम जो फाइदी कर रहूँ अपर नहीं यह आजाएगा आएगा कि नहीं आएगा फिर तो वो मॉट्गेज हो जाएगा तो एक्स नेवल क्लेम में क्या होता है सबसे पहली बात अन्सिक्योर डैफ होड़ा चाहिए जिसके लिए आपने कोई सिक्यूर्टी नहीं ली है मैंने इसे एक हजार रुपए दिये बी को तो इससे कुछ सिक्यूर्टी नहीं ली ठीक है यह एक्स नेवल क्लेम है ठीक है अब क्या है अब माल लीजे सी मुझसे पैसे मांगता है ठीक है सी मुझसे पैसे मांगता है एसे सी कहता है कि भाईया मुझे एक हजार रुपए दो देखो तुम एकर सकता है तो अब क्या होगा एक ही जगाह पर कौर आ जाएगा सी आ जाएगा है कि नहीं अब गोई ऑप सक्थफ दिफाल कर सकता हैं थीधा सारे काम breed मिख्लेटी तो से जिबां वह एपर Movas नेवल क्रिता है कि कोई भी वी क्लेम जो Unsecure Depth के ओपर वो या क्लेम तो एनी पेनिफीसियल इंट्रेस्ट इन प्रापरटी नॉट एक्ट इस्ट्रक्टी प्रिशन ओफ दी क्लेमेंट अब माली जिसे कोई मूबल प्रापरटी है ठीक है वह मैंने आपको दे रखी है माली जो मेरा फॉन है मैंने यह ठीक है अब नंद मेरी डॉय प्रप्रपर्टी किसी और के पास है थो उसको बापस लेने का में पास जैख है की नहीं तो नहीं है तो यह नहीं जोmm प्रॉपर्डी जो आपके पैसन में ना हो किसी और के पैसन में हो ठीक है और आपको उससे वह बापस लेने का राइट हो वह भी एक्सनेवल क्लेम होगा तो सेक्शन थी सही बास समझ में आई चलिए आप पहले डेफिशन के लाउस में आई है सेक्शन 3 में एक वाज रीट मा बाए मॉड् ensuring क्लेम करें अब्सक्राइज के लिए टिक है तो अब्लकियों सब्सक्राइब हैएड वह सब्सक्राइब घ्राइब क्लेम करें शैकर 50 народ ख्रॉड घंक है मैं मौक्रइबौई दिकसे मैं पीज़ूफया यह तिक रॉसी चीजि़े जिसके लिए में फ्रॉड त प्रोपर्टी आगर प्लैज ऑफ मुवव प्रोपर्टी तो क्या होगा तो बैग्ड में जाएगा तीदिये क्या करेंगा उसमे और तो एनी बेनिफिछ इंट्रेश्ट इन्ट्रेश्ट इंडि प्रोपर्टी नॉट इन दी प्रेशन खिक यह तो यहीं हो गा ठीक है, the other actual or constructive of the claimant, which the civil court recognized as affording ground for relief, जिसे civil court ने ground for relief recognized किया हो, कहने का मतलब है, court मानती हो कि हाँ भया, तुम्हारे पास right है, वो बापस लेने का, ठीक है, अब क्या है, whether such depth of beneficial interest exists, acquiring conditional or contingent, अब चाहे वो depth जो है, conditional हो, contingent हो, existing हो, future हो, उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है, चलिए, यह तो हो गए actionable claim की definition, समझ में आए, क्या है, actionable claim यह दो चीज़े होती है, a claim to unsecure depth, और a claim to any beneficial interest in a mover property, not actual or constructive position of the claimant, क्या नहीं होती, अरे, अगर आपने depth on mortgage of immoral property है, नहीं होगा, pledge है, नहीं होगा, hypothecation है, नहीं होगा, ठीक है, चलिए, अब आजाई एक सो तीस पे, चप्टर एट, आज यह तभी है थोड़ी ठीक नहीं लग रही, चलिए, आते हैं, चप्टर एट, section 137, 137, यह बताता है, transfer of actionable claim, इसकी heading ही यही बोलती है, भाई, कि actionable claim तो आप जान गए क्या है, जान गए कि नहीं, अब इसका transfer कर सकते हो कि नहीं, हाँ भाईया, वो सारी चीजें जो आपकी asset होती है, यह asset हो गई न, आज मैं अगर जोड़ू कि मेरे पास कितना रुपया है, तो मैं साथ में यह भी तो जोड़ता हूं, कि मैंने कितना किसको दे रखा है, जोड़ते हो कि नहीं जोड़ते हो, यार मेरे पास 5000 रुपय है, तो आपका कोई एसेट हैं तो आपका तो आपको ट्रांसफर भी कर सकते हैं कर सकते कर सकते हैं मेरे पास एक मापन हेां एक लाग रुपर है और एक मारा यह दोनों का मैं त्रांसफर कर सकता हूं थे इसको भी यह सकते हैं कि दू आगर कोई किने लुक्त शेल कर सकते हैं अभी इसने च्ञाहीं कर दी B के पास था इसने C को transfer कर दिया तुम ले लेना है कि नहीं अब क्या है चलिए C क्या है Section 30 transfer of actionable claim कैसे होगा पहली बात writing में होगा और sign by transfer रोगा writing में करना पड़ेगा आपको ठीक है ऐसे मुझे बोलने नहीं होगा in writing और स्पिंग और साइण बाई त्रैंफर है रोड सरस Л इसंटेस्ट की जरूरत नहीं है एक कि एक्षेस्टेशन की जरूरत रही है सिर्सानर इस प। और एस तर सटेस्ट करेंट कोई प्झाल में ऐसेwn यह क्या होता है सेल में क्या होता है कंसिडेशन होता है कि नहीं होता है विल्कुल होता है गिफ्ट में कंसिडेशन होता है नहीं होता है एक्सनेवल क्लेम में दोनों ही चीजे होती है कंसिडेशन हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है मैं अपने दोस्को मैंने उससे कह दिया तो दोनों चीजे होगा इंक नहीं विदावर कंसीडेशन से भी हो सकता है चलिए अब कहां कौन सी डेट से अफेक्टिम माने जाएगा जिस डेट से डेट ऑफ एग्जीवुशन ऑफ ट्रांसफर डिडिड फ्रॉम जिस दिन से ट्रांसफर किया है उसी एक एन लाइल टीज जो एक एक थी जो एक के पास थी आजिए अगर कोई लाइलिटी है तो वह फी आल जाएगी आगला सेक्षन आएगा तब हम आपको सामझाएगे ठीकर और notice to debtor of the transfer of actionable claim need not be given to make a transfer valid इसको समझना पड़ेगा क्या है बाई यह यह कह रहा है क्या यह transfer करने actionable claim A को A, C को transfer करने से पहले क्या B को notice देना जरूरी है क्या जो debtor है उसको notice देना जरूरी है कि नहीं है तो general rule यह है कि जरूरी नहीं है क्या है general rule कि B को जिससे पैसे अरे भाई B को तो पैसे देने है चाहे वो A को दे चाहे C को दे उसे क्या मतलब है अब इसको notice अगर नहीं दिया जरूरी है notice ना देने से कोई यह transfer void नहीं हो जाएगा transfer validity रहेगा चाहे B को जानकारी हो चाहे ना हो लेकिन अगर notice नहीं दिया तो क्या होगा तो भाई यह चीज होगी अगर B की जानकारी में नहीं है ठीक है अगर B की जानकारी में नहीं है और इसने एक हजार रुपए इसे लौटा दिये A को ठीक है बी की जानकारी नहीं था कि इन्हों A ने C को ट्रांसर कर दिया अपना सारा क्लेम ठीक अब B को जानकारी नहीं तर तो उसमें 1000 रुपर A को दे दिया तो इस कंडिशन में C जो है इसके ओपर केस फाइल नहीं कर सकता B के ओपर कि हमें पैसे दो क्योंकि सारा राइट मेरे पास आ गया तर ना अरे तुमने नोटिस क्यों नहीं दिया उसे तो नोटिस देना कंपलसर ही नहीं है लेकिन C को अगर अपना फाइदा करना है ठीक है तो नोटिस दे सौझ में आगे इतनी बाद नोटिस देने न देने जी ट्रंकफर वाइड नहीं होगा ठीक है ट्रंकट वैलिड इन रहेंगा शंग में आईंगी रहें वा does लेकिन अगर यह नोटिस नहीं देता ए तो क्या होगा तो अगर यह B इसा एक लौटा देता है तो UK li नहीं कर पाएगा फिर ठीक है फिर सी ये से ले जाके लेकिन अगर इसने लोटिस दे रही अभी को फिर अगर भी इसको एक को पैसा दे देता है तो सी के पास राइट होगा कि इसको पर केस पाइल कर सके है इतना समझ में आई चलिए यह हो कि आपका सेक्शन बन थार्टी होसका है कि भाइया कि एक्सनेवल ट्रांस्पर जो है आप क्या इसको फिर एक्टेज-टीम कमपलसरि नहीं है एक्सेप्शन यह Phariseea में आप्लाइ नहीं होता तो लास्ट में एक्सेप्शन दिया हुआ है रीड मारिये नथिंग इन दिस सेक्शन अप्लाइट तो ट्रांसफर ऑफ मैरीन और फायर पॉलिशी ऑफ इन्सारेंस इन दोनों पर यह अप्लाइट नहीं होता और फॉलिश अप्लाइट और फॉलिश ऑफ इन्सारेंस एक्ट तो एसे तीन चीजें हो गई है मेरीन फायर ऑफ इन्सारेंस और सेक्शन थार्टी अविन्सारेंस ठीक है इस पर लाइन कर दिजिएगा यह एंपी और चथिस गड़ में खूप पूंचा जाता था ठीक यह बताता है कि अगर आपने नोटिस देना है ठीक है अब यहाँ पर कमपल सरी तो नहीं है लेकिन अगर सी को अपने अगर नुकसान नहीं करना इस नोटिस दे दें लेकिन नोटिस देगा कौन एही देगा नोटिस अगर भेज रहे बी को तो उसमें A के साइन होंगे ठीक है अगर A या इसका एजेंट साइन करने से मना कर देता है मना कर देता है या छोड़ो या नोटिस की क्या जरूबत है एक उलगता है साइड याद B मुझे ही पैसे दे जाए ठीक है तो इसलिए वह कहता है बैजने से किसका फाइदा हो सकता है तो साइड इसलिए अगर ये साइन ना करे या इसका एजेंट साइन ना करे तो साइन करके नोटिस भेज दे ठीक है फंड लेना यहीं दिया हुआ है अब वारेंटी और सॉल्वेंशी ऑफ ट्रेप्टर 133 133 क्या कहता है कि देखो जो ए जो है जब अपना यह क्लेम सी को ट्रांसफर करे ना तो एक टाइप की वारेंटी भी देगा कि तुम जिससे पैसे लेने की बोल ले हो वो कहीं सॉल्वेंट तो नहीं हो गया है बैंकरप तो नहीं हो गया है कि तुम इसलिए मुझे ट्रांसफर कर जाओ कि उसके पास तो कुछ राही नहीं हो सकता है ना तुम ने का यार सी से ले लेना तुम एक तुम बी से ले लेना तुम पता है भी के प प्रवेंट नहीं तो एक लिम्टेड होगी यह लिम्टेड वारंटी होगी लेकिन एक वारंटी होगी ठीक पाल तुम आ बड़तर बावन तो पता उसके पास आई हो देहां से कहां से 모ड ये और कभी गवाज सेक्शन औब्जेक्टिव में यह कभी कवा सेक्षन पूल दिया जाता है कि मॉट्गेज डिया हुआ है आप्मी ढूंडता रहता है कि अर्मॉट्गेज में ही कहीं दिया होगा 58 से लेके 100 के बीच में कहीं दिया होगा ना भाई या 134 पहली बात तो मॉट्गेज ड्रेप्ट एक्सनेवल क्लेम नहीं होता जाता है कि मॉट्गेज ड्रेप उसको कैसे बाटा जाएगा यह च्छों सब्सक्रण कर पढ़िए परेस्ट पास्ट पश्ट पढ़िए प्रूटव अव्या जितना भी है ट्रांसफरर को ठीक है जिताब इन दोनों का पेमेंट करने कवाद जितना बचा सब ट्रांसफरर का हो गया है अब बन थेटी फाइव इंपॉर्टेंट नहीं है बेकार है कुछ नहीं लेना देना उससे ठीक है 136, incapacity of officers connected with the court of justice डारेक भी objective में पूछा जाता है वैसे भी important है यह यह बोलता है कि भाईया, who cannot become transferee, who cannot be a transferee, ठीक है, कौन transferee, कौन सी नहीं बन सकता, ठीक है अब वो कोई भी ऐसा जो court of justice से related है, चाहे वो judge हो, चाहे legal practitioner हो, चाहे कोई भी officer of the court हो, ठीक है, वो transferee नहीं बन सकता, कि वो कह दे, ऐसा है यह से, कि तुम मुझे यह transfer कर दो, फिलेम, मैं सब बसूल कर लूँगा, ठीक है, बीसे, ऐसा नहीं, आप इसमें किसी भी time में interested नह बाइसनेस आजाएगी भाई, बाइसनेस आजाएगी नहीं आजाएगी, इसी लिए, आप, transferee नहीं बन सकते, क्या बोलता है भाई, 136 याद रखिये का बहुत important है, no judge, legal practitioner or officers connected with any court of justice, sell by or traffic in or stipulated for or agree to receive any share of or interested in any actionable claim and no court of justice sell in force at the instance or at the instance of any person claiming by or throw him any actionable claim, so deal with him as they are for safe, टिक, चलिए, 137 नहीं बताता है कि यह जो पूरा chapter actionable claim बाला है, भाई साब actionable claim अपने आप में movable property हो गई, है कि नहीं, यह actionable claim chapter 8 मैंने आप को introduction पढ़ा है था, तो उसमें मैंने यह बताया था, कौन-कौन से chapter, कौन-कौन से property पर अबलाई होते हैं, ठीक, अगर आपने starting से नहीं देखा हो, तो जरूर देखें starting से, ठीक है, कमेंटमेंट करते रहा करें, ऐसे ही प्याद देते रहें, और भाई, अगर आपको लगता है कि इससे, TPSA, पूरे से, आपको कोई फायदा हुआ है, तो प्लीज इसको share भी करें अपने दोस्तों से, ठीक है, दिल बड़ा करके share करो, यार मैंने पढ़ लिया है, तुम भी पढ़ो, है कि नहीं, ठीक है दोस्त, चलिए एक चीज और लिख लीजिए, objective में आता है, कि कौन कौन चीज़े actionable claim है, कौन कौन सी नहीं है, ठीक है, क्या आता है, कि बताईए इसमें से actionable claim कौन सा है, चार option दे दिये, पहचानना होगा, आपको पताईए इसमें से actionable claim कौन सा नहीं है, एक कोई नहीं होगा, आपको पहचानना होगा, तो एक चार टाइप का बना लिए, लिखिए कौन कौन चीज़े actionable claim होती है, नोट करिए, सबसे पहले तो unsecure depth, दूसरा, claim for areas of rent, ये सब in partnership, चौथा, right to proceed of business, पाचमा, provident fund, चटा, एक claim for return of earnest money, अभी ये चत्यत गड़ में आया था, ठीक है, चत्यत गड़ के exam मैंने देखा था, उसमें आया था, एक claim for return of earnest money, और Muslim women's claim for unpaid dollar, ये सारी चीज़े जो है, वो actionable claim है, ठीक है, अब क्या क्या actionable claim नहीं है, not actionable claim में कौन कौन से चीज़ आती है, mortgage depth, decree, ठीक है, decree अगर कोई specific amount की है, तो हो सकती है, general rule ये है, decree, actionable claim नहीं है, master profit, नहीं है, right to get damages for breach of contract, एक चीज़ और होती है, अब इससे मुझे दियान आया, कि क्या होता भई, अगर actionable claim है, तो उसमें एक चीज़ और की amount specific होना चाहिए, ठीक है, specific कैसे, कि भईया, हजार रुपए मुझे लेने हैं, तो हजार रुपए मुझे मालू होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं हो सकता कि unspecific हो, जैसे कि a right to get damages for breach of contract, actionable claim नहीं है, a right to, a right to get damages for breach of contract, actionable claim नहीं है, क्यों, क्योंकि भई, breach of contract में पता नहीं है, मुझे कितना amount मिले, unliquidated होता है, कोड कितना देगी, तो इसलिए यह actionable claim नहीं है, specific नहीं है, ठीक, चलिए, a right to claim benefit of a contract, coupled with liability, ठीक है, a right to claim benefit of contract, coupled with liability, अगर liability आ जाती है, और क्याते चाहिए नहीं होती है, अगर breach of trust है, sorry, breach of tort है, breach of tort में, यह जो, माले, a ने, b के साथ breach of tort किया, तो b के पास हो गया, यह right कि इसको पर case file कर सके, तो क्या यह transfer कर सकता है, नहीं कर सकता, क्योंकि, इसमें breach of trust में, unspecific होता है, कितना amount मिलेगा, ठीक है, ठीक, और यह right to sue है, जो की transfer वैसे भी नहीं हो सक होता है, section 6 बोलता है, ठीक, इसलिए, चलिए, और copyright of ebook, यह सब चीज़ें क्या होती है, एक्स निवल के लिए, ठीक है, अच्छा, अब आप लोग मुझे बताएगा, क्या objective type question भी इसके लिए आपको पराने पड़ेंगे, ठीक, अगर आप चाहते हैं, कि objective type question मैं सोच रहा सब्सक्राइब, कि 50-50 question का 2 video record कर लूँ, 50 ऐसे question जो बहुत ज्यादा exam में आते हैं, 50 ऐसे, जो बहुत कम आते हैं, लेकिन tough हैं, ठीक, tough हैं मतलब कम ही आते हैं, मतलब 10 question कहीं आते हैं, तो उसमें 8 तो ऐसे आजाएंगे, जो random ही दो पूछे ही जाते हैं, दो थोड़े tough आ ठीक है, तो मैं सोच रहा हूं, ऐसे 50-50, मतलब 2 set तयार कर दूँ, ठीक, और उनके video बनाके upload कर दूँ, आप लोग मुझे comment करके बताएगा, कि ऐसा करना जरूरी है, कि नहीं है, ठीक, जैसा आप लोग कहेंगे, उसी इसाब से आंगे काम किया जाएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, प्रकिल बनाके द किया जरूरी है, कि जो Bellओार काम कि दूँए है, झाओा भाग उनके यायार क काम काम कि बनाई लोग इसाए़ तनाके, पू़ पहा हैloo है?